चला हम लोग स्टार्ट करते हैं हमारा CA इंटर्ड जो न्यूस से लिवस आया है उसका जो पूर्शन मारा पूर्शन है 50 मार्स उसके मैराफॉन के साथ तो जहाँ तक मेरे को लगता है यह जो वीडियो है हम लोगा शेयर एक पार्ट में नहीं हो पाएगा यह दो पार्ट में बनेगा पार्ट में हम लोग कुछ चैप्टर्स कवर करेंगे पार्ट में कुछ और चैप्टर्स कवर करेंगे हम लोग सब से पहले स्टार्ट करते हैं हमारा leverage chapter के साथ अब जो chapter leverage है यह हम लोग पढ़ते पर हमारा पहला chapter खा सबसे पहले इसके अंदर में leverage का मतलब होता क्या है leverage का मतलब होता है measurement of risk मेरा अगला question उठता है कंपनी के अंदर में risk कौन लेता है हमेशा equity shareholder जो एक कंपनी का owner है वो जैसी कंपनी में invest करता है वो थोड़ा risk ले लिया अब उसके risk को measure करना है कि भाई वो जब एक कंपनी में पैसा invest किया equity shares के द्वारा वो कितना risk ले रहा है उस चीज को measure करने वाला है हमारा leverage इसमें क्या था हम लोग सब से पहले बनाएंगे EBIT, minus करेंगे interest क्या मिलने वाला है EBIT minus करेंगे tax क्या मिलेगा EAT minus करेंगे preference dividend क्या मिलने वाला है आफेश आफेश क्या होता है earnings available for equity shareholder अब देखो sale value either question में दिया रहेगा अब बैचास हमारे question में sale value ना दे तो यह आराम से निकाल सकते हैं जैसे selling price per unit minus करना है variable cost अब मेरा variable cost को calculate करना है के लिए दो approach रहेगा अब कभी कभी question में variable cost दिया रहेगा as a percentage और बैचास हमारे question में variable cost as a percentage दिया रहे यह implied बात है क्या कि इसका percentage रहेगा sale का मालो हमारा variable cost है 60% of sale तो ध्यान देना भले sale ज्यादा हो या sale कम जो variable cost का percentage रहता है यह हमेशा same रहता है जैर अगर पहले sale value 10 लाग था तो 10 लाग का 60% और बैचान sale value 20 लाग होता है तो 20 लाग का 60% अगर sale value 40 लाग होता है तो 40 लाग का 60% यह जो percentage है ना यह हमेशा क्या रहेगा same या हो सकता है एक्जाम में हमारे variable cost per unit दिया रहे तो धान देना हम लोग को पता है variable cost per unit हमेशा सेम रहता है तो जितना unit बनाए into variable cost per unit तो मेरा sale minus variable cost contribution तक हम लोग पहुंच गए जो मेरा fixed cost है नाम खुल indicate कर रहा है नाम है fixed cost ये total में हमेशा क्या रहेगा same अब आएगा EBIT minus करना है interest interest इसको देंगे जिसके हम लोग loan लेते हैं या जो debenture है या जो bond है तो जितना loan या debenture या bond का value है into interest ते मेरे को मिलगा interest अब हो क्या मेरे को मिलने वाला है EBIT अब EBIT में minus करेंगे tax अब tax का हमेशा question में percentage देगा अब जो भी हमारे question में tax का percentage रहेगा ये percentage हम लोग चाच इस पर apply करते हैं भूल से sale पर apply मत कर देना या करना income tax tax को जो last में मेरा profit कमाया है tax उसके लगता है तो tax के just पहलो जो profit कमाया है इससे कहते है taxable income इस पे मेरे को tax देना है तो ये मेरा taxable income है इस पे जो percentage आया multiply करेंगे मेरे को क्या मिलेगा tax का amount सीदा मिलेगा EAT माइनस करने वाले है preference dividend अब preference dividend किसको देंगे preference share capital को तो जो मेरा preference share capital का value या मुझे पता है dividend का rate पता है multiply करते है preference share dividend आया क्या मिलने वाला है आफेच अब एक छोटा सा बात और बाइचास हम लोग यहाँ पर मानें कि मालो मेरा शुरू में sale value था 10 लाख मालो मेरा variable cost है 6 लाख तो मेरा contribution आया वह है 4 लाख मालो मेरा fixed cost है 3 लाख तो मेरा EBIT आया वह है 1 लाख मालो interest amount है 60,000 जोने मेरा EBIT आया वह है जो इसको मालो interest है 40,000 मेरा EBIT आया वह है 60,000 tax मालो है 50% तो यह बन जाएगा 30,000 मेरा EAT आया वह है 30,000 मालो preference जोने कुछ नहीं है आफेश है 30,000 ठिक अगर बैचास हम बोले कि हमारा जो sale है वो 20% बढ़ने वाला है तो ज्यान दिना अगर sale 20% बढ़ेगा तो 10,000 की जगा 12,000 अगर sale 20% बढ़ता है तो मेरा variable cost भी 20% बढ़ेगा 6,000,000 में 20% बढ़ा के होगा 720 तो मेरा variable cost भी बढ़ गया है 20% 480 तो ज्यान देना यह बढ़ा 20% variable भी बढ़ा 20 contribution भी बढ़ा 20 और जो मेरा fixed cost है वो total में रहेगा same यानि इसमें मेरा कोई बढ़ाव नहीं आया तो since इसमें कोई बढ़ाव नहीं आया तो जो मेरा EVIT का value आ रहा है 1,80,000 ज्यान देना यह 20% नहीं 20 से ज़्यादा बढ़ेगा कितना बढ़ेगा? 1,00,000 की जगा 1,80,000 हुआ यानि कितना percent बढ़ने वाला है? 80% 80,000 रुपीस बढ़ा divided by पहले था 1,00,000 इन्टू 100 यह मेरा बढ़ा है 80% अब आपसे मेरा interest का खर्चा सेम रह गया या है मेरा 1,40,000 अब देखता है यह मेरा amount बढ़ रहा है 80,000 रुपीस divided by 60,000 करेंगे तो देखता है यह मेरा percent भी जाता है 133.33% अब मेरा वो tax देना पड़ेगा 50% तो एक लाग 40,000 का 50% होता है 70,000 EATI 70,000 लाश्क में बचा 70% अगर यह देखेगा यह भी मेरा बढ़ रहा है 40,000 by 32,000 इन्टू 100 133.33% और मेरा EAT भी बढ़ रहा है तो एक बात को समझना sale बढ़ा है 20, मेरा variable cost बढ़ा है 20, contribution बढ़ा है 20 पर सिंस मेरा fixed cost सेम रह गया था इसलिए EATI 20 से ज़्यादा हुआ अगला मेरा सिंस मेरा interest का खर्चा सेम रह गया था इसलिए देखो आगे सब 31 से ज़्यादा बढ़ा जैने हम लोग हमेशा बोलते हैं अगर बाईशाँ sale बढ़ता है 10% profit बढ़ेगा 10 से ज़्यादा अगर ये चीज़ बढ़ने के लिए अप्लाई होता है ये same चीज़ गिरने के लिए भी अप्लाई होता है जैने अगर sale गिरता है जैसे मालोग एक जगा के लिए मेरे को रेंट सीए तो day to day operation के लिए मेरे को एक fixed cost देना पड़ेगा तो ये मेरा operating nature का है आज जो मेरा interest का खर्चा है ये मेरा financial nature का रहेगा तुम लोग का दिखो cash to escape में पढ़ावा होगा और अगर नहीं भी पढ़ावे तो भी common sense का बाग है भाई interest किसको दिए जिससे पैसा लिए तो अगर पैसा finance करने के लिए मेरे को ए fix cost देना पड़ रहा है इसका nature क्या रहेगा financial nature का जैने बताए equity shareholder look के लिए दोनों चीज़ गजब का चीज़ है अगर sale 20% बढ़ता है तो thanks to fixed cost and interest profit 20 से ज़्यादा बढ़ता है पर equity shareholder look के लिए यही दो सेम चीज़ बड़ा खराब चीज़ है कारण कि अगर बाइचा sale 20% गिरेगा मेरा variable cost 20 गिरेगा contribution 20 गिरेगा पर भाईया fixed cost तो उत्रहीं मांगेगा याने EBIT बिससे ज़्यादा गिरेगा कितना गिरेगा 80% similarly मेरा interest रह गया same since मेरा interest रह गया मतलब EBIT उससे ज़्यादा गिरेगा कितना गिरने वाला है 133.33% और आगे exactly same चलेगा यानि परना ये जो दो चीज़ है अच्छे वक्त में अच्छा है बुरे वक्त में उतना ही मुरा है पर ध्यान देना हम लोग कमर्श वाले लोग है हम लोग के जीवन में प्रूरेटर्स आता है यानि हम लोग पॉजिटिव आउट्लुक वाला नहीं देखते हैं यानि पता है ये जो दो इंसान है एक्विटी वालों के लिए रिस्क लेके आए और ये रिस्क क्यों लेके आए सेल भले गिर रहा है वेरिबल कॉल क्यों बिचारा कम हुआ पर ये दोनों बोलते हम तो उत्रा ही लेंगे और अगर ये दोनों बोलते हम उत्रा ही लेंगे ऐसे risk को measure करने के लिए हम लोग word use लेके आते है leverage तो operating risk को measure करता है operating leverage financial risk को measure करता है financial leverage मेरा अगला question होता है operating leverage का formula क्या बनेगा अब देखो वो इस वज़े से आया था इसके पहले क्या होता है contribution पर ये fixed cost आके profit को कम करके EDIT बनाया तो doll का formula बनेगा contribution divided by EDIT similarity क्यों मेरा interest है ये मेरा financial nature का है और अगर ये financial nature का है इसको measure करता है financial leverage इसका formula क्या बनेगा इसके उपर में EBIT है पर इसने इसे EBIT बनाया तो DSL है EBIT by EBIT done अगर हम लोग number यहाँ पर मालो calculate करते हैं मेरा पहला साल का तो वाई contribution है 4 लाग divided by EBIT है 1 लाग 4 लाग वाई 1 लाग करो यह बन जाता है 4 times similarly अगर हम लोग DFL calculate करें EBIT है 1 लाग EBIT है 6,000 तो अगर 1 लाग divided by 60,000 calculate करते हैं यह number बन जाता है 1.67 times तो मेरा पहला है doll अगला है DFL पर equity वालोंने खाली ना operating लिया था ना financialist उसने दोनों risk लिया इसलिए हम लोग एक concept आता है DCL मेरा DCL क्या होता है doll into DFL यह इसको एक और तरीका से बोल सकते हैं doll है contribution by EBIT DFL है EBIT by EBIT जानि जैसी multiply करेंगे दोनों को यह formula बनेगा contribution divided by EBIT तो अगर हम लोग calculate करें contribution by EBIT तो यह को contribution है 4 lakh divided by EBIT है 60,000 तो 4 lakh divided by 60,000 यह नंबर आने वाला है 6.67 times done तो हम लोग पहले income statement का discussion किये अगला बात किये अगर sale बढ़ता है 10% profit 10 से जादा बढ़ेगा sale गरता है 10% profit 10 से जादा गिरेगा current 2 था है fixed cost एक interest fixed cost एक operating nature का interest एक financial nature का दोनों risk लेकर आता है major करता है leverage DOL का formula क्या बनाता fixed cost के पहले contribution by EBIT DFL का formula interest के उपर EBIT by EBIT अग तो लोग बोलेगा यह जो number आ गया यह जो 3 चीज आ गया यह indicate क्या करता है दो गो यह indicate क्या करता है बड़ा काम का बात है DOL अगर 4 times है यह इस बात को दर्शाता है कि अगर बैचान sale बढ़ता है 1% तो variable भी बढ़ेगा 1 यानि contribution भी बढ़ेगा 1 पर why sense मेरा fixed cost say में यानि EBIT 1 से ज़्यादा बढ़ने वाला है अब question उठता है 1 से ज़्यादा कितना बढ़ने वाला है exact यही बताता है DOL यह DOL क्यों बताता है क्योंकि जो 1 से ज़्यादा हो रहा है उस्ता कारण यह था और यह operating nature का था और अगर यह operating nature का था तो operating leverage ही तो बता ही है कितना होने वाला है तो since मेरा DOL है 4 तो भाई 1 के change होने पिए change होने वाला है 4% तो यह को 1 के against में 4 बढ़ा तो 20 के against में कितना बढ़ेगा 20 into 4,1 एकदम लॉजिकली बन गया था अब यह मेरा change हुआ है 4% अब तुरंद बाद में आता है interest जो से रह गया जाने EBT पका 4 से ज़्यादा बढ़ेगा अब यह कितना बढ़ेगा यह बताता है DFL क्यों DFL क्यों DFL क्योंकि यह interest की वज़े से आया जो financial nature का था अब देखो DFL है 1.67 ताई जानि एक के change होने पे यह होता है 1.67 तो 4 के change होने पे कितना आएगा 4 into 1.67 जो आने वाला है 6.67 यह 6.68 अब एक और यह मेरा इतना change हुआ अब आगे तो देखो सारा का सारा उती proportion में change हो जाएगा तो रह गया sale तो अब सोच के देखो sale 1 बदलता है variable cost 1, contribution 1 fixed cost से में इसलिए EVIT 1 से ज़दा fixed cost की वज़े से 1 से ज़दा हुआ तो यह डॉल बता रहा है कि sale के कितने percent change होने पे EVIT कितना percent change होता है percent change पे ठीक अब सिंस मेरा EVIT के बाद interest financial nature का है वो मेरा same रह गया जानि पका EVT उस्ते ज़दा होगा जानि EVIT से आख्री line तक कौन बताता है BFL current का इस बीच में खाली interest का impact आया जो financial nature का था पर वो ही अगर सुचे कि sale के change होने पे आख्री कितना change होता है तो पता है ये कौन बताने वाला है DCL जानि sale से EVIT तक का सफ़र डॉल ने टैक कराया EVIT से आख्री line तक DFL बताता है sale से आख्री line तक DCL बताता है done तो अगर हम लोग इसको formula में convert करें तो देखो मेरा formula क्या बनता है DOL का पहला formula तुम लोग जाने थे देखो DOL का पहला formula तुम लोग जाने थे contribution था EVIT DFL का जाने थे EVIT वा EBT ये तो था ही अब DOL के लिए एक और तरीका क्या है कि भाई कितना percent EVIT बदला due to percentage change in से तो एक और formula बनता है DOL का contribution भाई EVIT जो था वो तो था एक और है कितना percent change होता है in EVIT due to percentage change in sales यानि मेरा EVIT कितना percent बदलता है due to percentage change in sales ये बताता है DOL प्लीज इसको याद मत करना अपने अज़ पोछना sale 1% बदलेगा variable cost 1 contribution 1 perfect cost जो operating ने चलगा same है तभी तो EVIT बन से ज़्यादा हो रहा है तो तो डॉली बताएगा कि EVIT कितना percent change होता है due to percentage change in sales same logic लगाते हैं अगर हम लोग DFL का formula बनाए तो normal formula तो मेरे को पता है EVIT by EBT ये तो मेरे को पहले से पता है EVIT by EBT अब EVIT के change होने से मेरा आखरी में जाके कितना percent change होगा ये बताएगा DFL और आखरी में तुम चाहो तो EBT बोलनो या EAT बोलनो या कुछ भी बोलनो या last time लोग ETS निकालते हैं और question उठते ETS कैसे आता है आफेश divided by number of share वो भी उतना percent change होगा जानि EVIT के change होने पे आखरी में ETS कितना change होगा ये भी बताते है DFL तो मेरा formula percentage change in ETS due to percentage change in EVIT अब जितना ज़्यादा DOL या DFL रहेगा उतना ज़्यादा risk रहेगा हमारे company के लिए इसलिए बोलते है higher the DFL, higher the financial risk higher the DOL higher the operating risk done तो सरव धाशा में देखा जाए तो हमारा DOL का बनोदी formula था contribution by EVIT या फिर कितना percent change होने वाला है EVIT में due to percentage change in sale और obvious सबाता है ये हमेशा more than one लेना चाहिए higher sale एक बदलता है EVIT हमेशा एक से ज़्यादा बदलेगा अगला DFL का एक formula था EVIT by EVT ये अगर percentage में बात करे तो EVIT के change होने पे आखरी line आखरी line हम लोग last में क्या निकालते है EPS मेरा कितना percent change आएगा EPS में due to percentage change in EVIT हमेशा more than one और वह अगर डॉल into DFL करते मेरे को मिलेगा DCL तो एक तो formula इधर से आता है contribution by EVT या फिर बोल सकते है sale के change होने पे मेरा आखरी line कितना percent change होगा आखरी line मतलब क्या percentage change in EPS क्या होगा due to percentage change in sales जानि सीधा multiply किये ये खटा सीधा multiply किये ये खटा तो percentage change in EPS by percentage change in sales done तो ये था हमारा basic बात हमारे leverage के बारे में अब एक छोटा सा बात हो रहाता है DCM जो हम लोग just अभी discuss की है ये वाला things अब दो चार छोटा छोटा बात जो हम लोगो ध्यान रखता है एक word PV ratio होता है जो हमारे marginal costing बहुत लिस्तार में पढ़ते थे हमारे PV ratio का formula था contribution by sale in 200 ये क्यों काम आएगा काफी और हमारे question में sale देदेगा और PV ratio देदेगा तो उसे में लोग contribution मिल जाएगा जिसे balancing figure variable cost आएगा पहला बात हमारा second बात एक रिष्टा था रिष्टा number one जो हम लोग marginal costing बोते हैं रिष्टा number one मेरा PV ratio और variable cost का percentage मिला के हमेशा होता है 100 यारे एगर PV ratio रहता है 40% implied बात है variable cost रहेगा 60% of sale और एक और मेरा variable cost का percentage आएवा है ये percentage हमेशा क्या रहता है same मेरा तीसरा एक ratio है earnings per share मेरा earnings per share हो या return on equity ये दुरों लोग हमेशा calculate करते हैं equity shareholder के भी point से और equity shareholder को क्या मिलेगा जो last में बच गया अब इनका statement के last में क्या बसता है सारा खाथ, सारा खर्चा पे करने के बाद आफेश तो अगर earnings per share निकाले तो last में जो बचा आफेश निकालना है per share divide करेंगे number of equity shares next जो मेरा return on equity है यान equity वाला कितना percent return कमाया तो equity वाला क्या कमाता है आफेश formula में आफेश आगया और divided by कितना रूपिया लगा के और equity वालों ने कितना रूपिया लगाया है ये ratio analysis कम लोग पढ़ते थे याद होगा तुम लोग को हम example देते थे अंच काकिया अंच के पास दो-दो है जारे equity वालों के पास दो-दो चीज़ रहता है एक equity share capital एक रहता है reserve and surplus जार equity वालों के तना रूपिया लगाया है equity share capital and reserve and surplus इतना लगाया उप्पिक्या कमाया आफेश percentage लेंटी 100 डल अगला बात exam में कभी-कभी question में हम लोग के एक ratio कमाएगा turnover ratio इसके एक simple सा बात दुनिया में कोई भी turnover ratio आजाए दुनिया में दुनिया में कोई भी turnover ratio आजाए सारे के सारे turnover ratio का formula होता है turnover divided by what question उठता है what is what जैसे अगर मालो asset turnover है तो turnover by asset और मालो ये fixed asset turnover ratio रहता turnover by fixed asset और ये current asset turnover रहता turnover by current asset तो ये मेरा काफी वार exam में asset turnover ratio देदेगा asset का वाली देदेगा sale निकालने में काम आएगा इस जब statement का पहला लो तो ये हम लोग कुछ-कुछ basic बात की है और एक बड़ा अच्छा relationship जो हम लोगो याद रखना है exam में कभी-कभी doll देगा नहीं margin of safety देदेगा अब margin of safety जो word था अब ये formula कैसे आया उसका derivation हम बता रहे है अगर हम उपर निशे दोनों जगा PV ratio से multiply और divide करें तो देखो कोई फरक नहीं पड़ा जो चल रहा है वही है अब ये काम करते हैं इसको अंदर ड़ देखें तो पहले sale into PV ratio मेरा PV ratio क्या होता है contribution by sale minus मेरा break-win point का formula होता था fixed cost by PV ratio और ये अंदर में पहुँचके बना है PV ratio divided by sale PV ratio क्या है contribution by sale अब जैसी इसको लोग देखते हैं ये मेरा क्या चल रहा है margin of safety as a percentage of sale अब जैसी इसको देखते हैं देखो कुछ कटेगा देखो कुछ कटेगा देखो कुछ कटेगा तो यहाँ पे बचा contribution minus 6 cost और मेरा question उखता है contribution minus 6 cost क्या होता है देखता है इंकर चेटमेंट को contribution minus 6 cost क्या होता है EBIT तो ये मेरा क्या बनने वाला है EBIT divided by contribution अगर हम लोग इस EBIT को नीचे ले जाए तो ये बनेगा contribution by EBIT और याद एक contribution by EBIT क्या चिसका formula हुआ करता था डॉल का तो मेरा margin of safety क्या बना है 1 divided by doll तो डॉल अगर जाता है इधर ही आता है इधर तो मेरा डॉल के लिए एक formula होता है 1 by margin of safety तो exam के अदर में अगर बैचनस margin of safety दे उसका एक मत्र और दिश ये पूरे के पूरे chapter में क्या है doll निकला margin of safety दिया रहेगा percentage में तो बस जैसे मालो 20% है तो 1 divided by 20% मने 20 by 100 यानि 0.2 तो doll मिनेगा 1 by 0.2 यानि 5.2 बस इसका यही तक काम है तो ये जो 4-5 चीज़ है तो ये जो 4-5 चीज़ है कुछ चीज़ नहीं दिया तो अगर by chance एक simple सा बात दिया अगर by chance question में interest दिया है न तो ये financial nature का है पका DFL को यूज़ कर दा अगर by chance fixed cost के value दिया ये operating nature का है पका doll को यूज़ कर दा तो ये था हमारा leverage के बारे में पूरा ज्यान एक छोटा सा बात है जो हम बता देते है अभी तक देखो हम अपने पहले वाले में खाली fixed cost को लेकर आये थे operating nature अगला interest को लेकर आये थे financial nature जीवन में हम लोग कभी-कभी पैसा लेते हैं preference shareholder से और अगर preference shareholder से पैसा लेते हैं उसको दिना पढ़ता है preference dividend और preference dividend का भी rate होता है fixed nature का तो अगर यह fixed cost risk लाया यह भी fixed cost था risk लाया यह भी fixed cost है risk लाएगा अब question उपता है यह operating nature का रहे गए financial तो dimension वालों से पैसा लिए interest लिए preference वालों से पैसा लिए dividend लिए यह भी रहेगा financial nature का यह अगर भाइचास हमारे question के अंदर में कभी preference dividend आ जाए तो इससे मेरे DFL के formula में एक छोटा सा बदलाव आएगा क्या बदलाव आएगा normally formula था EVIT by EBT अगर भाइचास preference share आता है तो formula EVIT by EBT ही चल गहा है बस खाली मेरे को एक चीज़ दोर माइनस करना पड़ जाएगा EVT में से preference dividend ऐसा क्यों सोचे जब हम लोग डॉल निकाले थे formula था contribution by EVIT जो क्या होता है contribution minus fixed cost यानि contribution था यह fixed cost इसको कितना कम सी अब DFL में क्या था EVIT था अब EVIT को दो-दो fixed cost इस तोर कम करने वाला है एक तो interest एक preference dividend तो EVIT minus interest तो EBIT हो गया पर अगला minus करना पड़ेगा preference dividend पर एक बाद तो धान देना यह pre-tax है EBIT भी pre-tax है पर preference dividend होता है post tax और अगर यह post tax होता है तो इतना pay करने के लिए मेरे को इससे ज़्यादा कमाना पड़ता है क्योंकि मेरे को पहले tax देना है इसी वज़े से मुझे पहले divide करना पड़ेगा 1 minus 3 से यारे अगर कोई भी post tax चीज रहे उसे अगर मेरे को बनाना है pre-tax हम लोग divide किसे करने वाले है 1 minus 3 से तो anyways हम लोग को लगा 24 minute पर हम लोग ने पूरे के पूरे leverage का हर एक concept को बड़ा विस्कार में discuss किया to summarize हम लोग question करना start करेंगे उसके पहले हम बस एक और फड़ा फट summarize करते हैं मैंने क्या क्या बूला पहले मैंने interest statement का format बता है इस तील minus variable cost contribution minus 6 पर EBIT minus interest EBIT minus tax EBIT minus tax EBIT minus preference dividend आपेश by 1 minus 3 DCL doll into DFL generally हमारे ये exam में ये formula काम आएगा पर exam में कभी-कभी percentage वाल अभी काम आजाता है तो doll क्या बताता है sale 1 बतला variable cost 1 contribution 1 percent fix को सेंथा यान EBIT 1 से ज़दा तो percentage in EBIT कितना है due to percentage in sale अब एक और EBIT आ गया फिर interest मेरा same रह गया इसलिए अगला line उस्ते ज़दा बढ़ने वाला है तो EBIT के change होने पर last dollar line यानि EPS कितना change होगा ये बताता है DFL यानि sales से EBIT तक doll ने बताया है EBIT से EPS तक DFL ने बताया sales से आखरी line तक कौन बताता है DCL तो percentage change in EPS due to percentage change in sales बताता है DCL done बस इतना हमारा था हमारे question में और कुछ-कुछ बात variable cost percentage सेम रहेगा PB ratio variable cost बिलाके 100 कोई भी turnover ratio है turnover divided by वो question में marginal safety rate dollar आएगा 1 by marginal safety बस इतना हम लोग बिसकुस किये start करते हैं हमारा marathon का questions चलो चलो पहले एक वार हम लोग फड़ा-फड़ दिखते है 1 अब इस marathon में हम अपने speed में चलेगा since मेरे सामने के बैठा नहीं है किसी को time तो दे नहीं सकता कि भाई तुम लोग घर में बैठके कर रहे है मेरा request है question पढ़ो video को तुरन पॉस करो try कर एक वार अपने आप करने का फिर बाद में answer match करना वो तुम लोग के लिए जबा fruitful रहेगा पर हमको एक वार flow में चलना पड़ेगा चलो क्या लिख है the following data relate to strong limited मेरा EVIT दियावा है मेरा fixed cost दियावा है EBT दियावा है मुझे calculate करना है percentage of change in EPS अगर sale increase करता है 5% तो last line पढ़के मेरे को पहले समझना पड़ेगा यहाँ पर कौन सा leverage का काम है मेरे EPS में कितना बदलाव होगा due to change in sale तो sale के change होने पर आखिर line कितना change होता है यह कौन बताता है DCL ज़र अगर मेरे को DCL मिल गया है मेरा question आराम के हो जाएगा अब DCL को calculate करने के लिए formula क्या है contribution by EBT EBT हमारे question में clearly दियावा है आज जो मेरा contribution है यह मुझे calculate करना पड़ेगा यह कैसे मिलेगा ज़रा देखो EBIT पता है fixed cost पता है अगर income statement को याद करे तो sale minus VC होता है contribution minus fixed cost होता है EBIT EBIT पता है fixed cost पता है तो back calculation करेंगे यह आएगा 1820 तो contribution है 1820 EBIT है 320 और calculate करेंगा यह आएगा 5.6875 तुम लोगो लेगा आपका mental math marathon में भी SI है एक जब्दम ऐसा है यहाँ लिखते है 5.69 times मेरा DC लाए 5.69 times यह क्या indicate करता है कि sale अगर 1% change होता है आखरी line 5.69% change होगा तो यह sale 5% अगर change हुआ तो आखरी line कितना change होने वाला है 5 into 5.69 जो शायद आएगा 28.45% done चलो यह था हमारा पहला question अब अगला question तो फड़ाफ़ देखते है company had the following balance sheet as on 31st March 2016 अब balance sheet देके घवराना मत ही है मस तो चलो अगला question आगया FM कही है पर balance sheet के अंदर में maximum चीज़ देखे के irrelevant होता है equity share capital 1 crore share है add rate 10, 10 crore मेरा reserve and surplus दियावा है 15% debenture थी थोड़ा ओपर नीचे हुआ 20 है मेरा 15% debenture है 20 काम का बात है क्योंगी debenture वाले को मेरे को देना है interest current library दिया और asset side में तो दियावा है fixed cost परिनम excluding interest interest के अलावा वाला fixed cost interest financial nature का था उसके अलावा जो fixed cost है मतलब यो operating fixed cost का बत कर रहा है 8 crore मेरा variable cost दियावा है 65% जब variable cost percentage में बोले ये ना पता है क्या चीज़ का है implied बात है क्या चीज़ का है sale का मेरा total asset turnover दुनिया में कोई भी turnover ratio है formula होता है turnover divided by वाउ turnover मतलब sale divided by वो क्या है total asset I have a 2.5 और income tax credit है 40% मुझे निकालना है ETS, dollar, DFL, BCS तो इसके लिए मेरे को पहले बनाना पड़ेगा minus fixed cost EVIT minus interest EBT minus tax EAT तो अगर हम दो फड़ा पड़ निकाले sale by total asset है 2.5 asset का total है 40 तो जैसे 40 यहां put करेंगे sale कितना आएगा 40 into 2.5 यह आने वाला है 100 minus करेंगे variable cost कितना है 65% of sale 100 का 65% 65 contribution 35 मेरा fixed cost का value दियावा है 8 EBIT 27 minus करना है interest interest किसको देंगे जिससे लोन लिये थे loan किसे लिए है डिमेंचेर वाले से कितना रुपया था 20 करोड 20 का 15% कितना आता है 3 मेरा EBT आने वाला है 24 अब minus करना है tax tax का रेट है 40% tax किसे पे देने वाले है जो taxable profit है वो 24 था उसका 40% 9.6 यानि हमारा EBT आने वाला है 14.4 preference dividend होता जरूर minus करते नहीं है मतलब यही मेरा आफिश बन लिया अब पहले मेरे को calculate करना है EPS EPS क्या होता है जो last में बचा यह बचा divided by number of share तो भाई 14.4 crores बचा divided by number of equity shares मेरा number of equity shares कितना है एक करोड़े तो 14.4 CR divided by 1 CR आये गर उपीज 14.4 per share डॉल DFL discount निकालना है इंटर स्केटमेंट से आरां से नजर आ रहा है डॉल आया है इसकी वज़े से fixed cost formula contribution by EVID 25 by 27 1.296 यह नि 1.30 निक्स अगला है मेरा DFL हुआता है इंटरस्ट की वज़े से formula EBIT by EVT 27 divided by 24 1.125 मेरा अगला है DCL formula है contribution divided by EVT 35 by 24 यह आने वाला है 1.458 1.46 यह कुछ भी आया होगा तो अगले बूला है calculate करो calculate कर लिए फिर आगे बूलता है comment करो comment में क्या करना है dole 1.3 ताइम है तो comment क्या होगा dole 1.3 ताइम इंडिकेट that for every 1% change in sale dole for every 1% change in sale variable भी वन contribution भी वन fix cost same EBIT 1 से ज़्यादा 1.3% तो यह पहला comment होगा for every 1% change in sale EBIT will change by 1.3% अग मेरा DFL 1.125 ताइम है यह इंडिकेट करता है for every 1% change in EBIT आखरी लाइन EPS will change by 1.125% और जो मेरा DFL 1.45 वे टाइम के इंडिकेट करता है पहला ले से लेके आखरी लाइन for every 1% change in sale EPS पहले से ज़्यादा 1.45 वे परसेंड तो तीन लाइन का comment आया question खाता done चल अब एक काम करें हम लोग फड़ा फड़ा आते हैं हमारा question number 3 अच्छा question number 3 हम लोग कुछ दिर बात करते हैं इसमें concept है ROI का जो मैंने बताया नहीं है और यह काम करते हैं फड़ा फड़ देखते हैं question number 4 फड़ा फड़ देखते है question 4 एक बार question 3 हम लोग skip की है वो एक trading on equity का concept है हम बताएगा फिर हम वो करवाते है question क्या है betatronics limited has the following balance sheet and income statement information देखता हमारे balance sheet के अंदर में equity share capital दिएवा है rupees 10 per share कुल मिला के 8 lakh रुपया है यानि number of liquid shares पक्का 80,000 रहोगा कभी आट रहे 10-8 lakh बना number of equity shares मेरे लिए काम का होता है क्योंकि यह ETS निकालने में काम आता है 10% debt मने debenture यानि एक तरह का loan इंसेस निकालने में काम आएगा retain on its current liability और asset यह सब दियावाए कुछ खास काम का लिए देखता है मेरे income statement दियावाए is sale minus कियावाए operating expenses including 60,000 रुपया depreciation मेरे को सीधा EBIT मिल गया अब sales है अगर सीधा EBIT मिल गया यानि इस line के अंदर में variable cost भी है fixed cost भी है अब मेरे को इसको अलग करना है अब आगे interest है EBIT माइनस tax EAT अब मेरे को calculate करना है DOL, BFL, DCL at the current sale level अगर all operating expenses other than depreciation are variable all operating expenses other than depreciation are variable यान इकुल मिला के operating expense एक लाग दीस हजार other than depreciation variable है depreciation 60,000 था तो भाई एक लाग दीस में से depreciation हटा बाकी variable है तो एक दीस में से 60 हटा और variable कितना है या 60,000 तो 120 में 60 अगर variable है तो remaining 60 भी क्या बन जाएगा fixed cost और second part पर बूला है कि अगर माल लो total asset fame है पर sale अगर 20% increase करे या sale अगर 20% decrease करे बोलो EPS क्याएगा तो एक काम करते है पहले इसके हिसाफ से doll DFL DCL निकालना है फिर बोता है sale 20% बढ़े या sale 20% गिरे उससे में APS क्या होगा तो एक income statement में इसकी column बनाते है और calculation करते है चुले एक काम करें फड़ा फट इसका calculation हम दो करते है पहले current में क्या इंक्रीज होने में क्या डिक्रीज होने में क्या पहले current वाला पूरा करते हैं sale वाली कितना है 3,40,000 माइनस करेंगे variable cost मिलेगा contribution अब देख तब लोग revise भी करो ना contribution time pass खाली सी या आएगा EVIT माइनस करेंगे interest EBIT माइनस करेंगे tax EAT यह 3,40,000 तरे को मेरा operating cost है 1,20,000 जिसमें depreciation के लाबा बाकी variable है तो depreciation को हटा तो बाकी variable है तो 1,20,000 ने देख शाटाओ variable आ गया और बाकी 7,000 fixed cost रहे गया यह बना 280 यह बना 220 और मेरा interest का वाले देखो 60,000 दिया वे वैसे वो आया कैसे था यह जो debenture था 6,00,000 रुपे का इसका interest rate था 10% पक्का वहीं से 60,000 आया वा है EBIT आए 1,70,000 अब यह पहले वाले कॉलम को देखते हैं हम लोग आराम से DOL, DFL, DCL calculate कर पाएंगे अब DOL आता है इसके वज़े से formula contribution by EBIT हम pass में लिज़े रहें DOL कितना आएगा 280 by 220 1.27 times मेरा अगला है DFL आए DFL आने वाला है इस interest की वज़े से formula के आएगा EBIT by EBIT 220 by 160 जाएगा 1.375 और अगला है हमारा DCL आप आएदर DOL into DFL कर दो या contribution by EBIT कर दो यह आजाएगा मेरा 1.75 तो पहला पार्ट डन second पार्ट में मेरा काल्कुलेट करना है sale अगर 20% बढ़े या गिरे बोलो ETS क्या होने वाला है तो sale अगर 20% बढ़े और गिरे तो मेरा ETS क्या होने वाला है तो sale को अगर 20% बढ़ाएगे तो 3,4,4,000 प्लस 20% करो यह बनेगा 4,8,000 sale अगर 20% बढ़ा variable cost बढ़ेगा 72,000 जारी contribution आएगा 3,36,000 पर ध्यान देना मेरा fix cost रह जाएगा same EBIT मिलेगा 276 interest रह जाएगा same EBIT आएगा 2,16,000 अब एक पीश को ध्यान देगा और EBIT हुआ है 2,16,000 तो tax के amount को same मत कर देना अगर EBIT बढ़ा है पक्का tax भी जाएगा देना पड़ेगा तो उसके लिए मेरे को tax का rate से ही है और tax का rate हम लोग हमेशा इस पे depend करता है तो पता है tax का rate कितना आने वाला है 56,000 divided by 1,60,000 इन्टू 100 देखना 35% यानि जितना 2,16,000 कमाए है 35% tax देंगे 75,600 यानि यह आने वाला है 1,4,400 इंक्रीस किये तो अब मिरको calculate करने बोला था EPS को कैसे आएगा जितना लाक्स ने कमाए है divided by number of shares number of shares कितना था 80,000 तो भाई इसको divide करेंगे 80,000 से यह आजाएगा 1.76 per share 1.755 बारा share आज यह मेरा बाजुवाला कॉलब है उसमें सेल अगर 20% decrease होता है तो आपस income statement बनाएंगे तो 3,4,000 माइनस करेंगे 20% यह बनेगा 272 मेरा variable cost भी 60,000 था माइनस करेंगे 20% यह बनेगा 48,000 यह आएगा 224 मेरा fixed cost रह जाएगा same 164 मेरा interest रह जाएगा same 1,4,000 अब 1,4,000 का मेरे को 35% tax जिना पड़ेगा यह आएगा 36,400 अब जैसे माइनस करेंगे यह बनेगा 67,600 अब अगर बेगो calculate करना APS just by number of shares जो कितना था 80,000 calculate करके रेखना यह आएगा 0.845 done तो यह था हमारा question before अब आते हैं थोड़ा बुद्धी वाला question में जहां थोड़ा missing figure का तड़का लगेगा अब फटा-फट देखते है question number 5 अब यहाँ पे हमको कुछ-कुछ leverage दियावा है और मेरे को उल्टा चलके income statement बनाना है question तो लोगे सामने है फटा-फट पहले एक बार pause करो और tie कर अपने आप कड़ने का क्या लिखावें question में सबसे पहले जहको मेरा company यह company भी में margin of safety दियावा है और हम बताये ते margin of safety word होता है marginal costing का पर leverage में इसके एक मातर काम आता है doll निकलने में मेरा doll क्या होता है 1 by margin of safety तो अगर doll दिखे तो यहाएगा 1 divided by margin of safety 1 by 0.25 और यहाँ पर आएगा 1 divided by 0.25 मतलब 4 times मेरा interest का value दियावा है मेरा PV ratio दियावा है financial leverage दिया है tax rate दिया है कभी भी अगर ऐसा question आए पहले income statement का format बना दे जो value दिया है value लिख दो फिर बात में सुच्चो क्या करना है तो चले काम करें पहले income statement का format बनाते है sale minus variable cost contribution minus fixed cost EBIT minus interest EBIT minus tax अगरे अगरे क्वेश्चन में पहला दियावाय है doll उसके income statement के अंदर में काम नहीं है मेरा अगला इंट्रेस्ट तीन हजार और दो हजार अगरे PV ratio दियावाय है आगला DFL दियावाय है tax का rate दियावाय है 45% अब देखो एक बात में नंबर हमारे question में दियावाय है interest अब जो हमारा interest है यह financial nature का है यह हम बनाया था अगर interest दिया रहा है financial nature का है पहला यूज़ करना DFL तो देखो वह यहाँ पहले खाली company A पे focus करते है in fact हम लोग खाली company A का ही बनाते है A का बन गया B का अपनिया बन जाएगा A में देखो मेरा DFL है 4 formula होता है EVIT by EVT तो अगर लोग सूछे EVIT by EVT दियावाय है 4 मेरा EVIT by EVT दियावाय है 4 पर लोग चाहिए कि नEVIT का ठिकाना नEVIT का तो G1 में अटके और भाई जैसी G1 में अटकेंगे घवराने का नहीं है आंग बन करना X तो याद करना तो यह काम करना एक वार EVIT को मानना X तो EVT के आएगा X-3000 तो अगर EVIT को मानते हैं X EVT के आएगा X-3000 is equal to 4 solve करेगा मेरे को क्या मिल जाएगा X का वाल्यू तो अगर हम लोग solve करें तो देखता X का वाल्यू आजाएगा 4000 रुपया solve करके देखता मेरा X का वाल्यू आजाएगा 4000 तो भाई EVIT आयाएगा है 4000 उसमें इंट्रेस्ट गया 3000 EVT बना 1000 का 45% ट्रेस्ट दिये 4500 PIT आयाएगा 500 नीचे तक का डन अब मेरा EVIT आयवा है हम लोगों ने DFL उस कर लिया टैक्स उस हो गया इंट्रेस्ट उस हो गया अब अगला मेरा बसता है डॉल जो है 5 ताइंज अब हमारे डॉल का फार्मूला क्या होता था contribution by EVIT EVIT पता है तो contribution मिल गया तो भाई contribution by EVIT है 5 5 ना EVIT दिया वाय है 4000 तो जैसी 4000 पुट करेंगे contribution हैगा 5 इंट्रेस्ट इंट्रेस्ट यह कितना मिलने वाला है 20,000 तो एक काम करते हैं contribution आगया 20,000 fixed cost हैगा 20 और 4 का difference 16,000 बैनसें फिगर अब अगला मेरा दिया वाय है PV रेशयो हमारा PV रेशयो कितना दिया वाय है 25% हमारा PV रेशयो क्या होता है contribution by sale in 200 तो भाई contribution by sale in 200 दिया वाय है 25 contribution पता है 20,000 जैसी value 20,000 पुट करेंगे मेरे गुट्या मेरे जाएगा sale इधर गया 25 इधर गया 20,000 into 122 जो आने वाला है 80,000 यानि variable cost 7,000 दान जिस तरीका से हम लोगों ने company A का किया exact same logic लगाते हुए हम लोग company B का भी calculation तरफ रखेंगे हैं हम चाहेगा company B का calculation तुम लोग साफियाप करो इसने हम time pass नहीं कर रहा है still हम बता देते हैं इसका answer क्या आएगा financial level 3 है तो ये बनेगा पक्का 3000 बाए 1000 450, 550 ये बन जाएगा 12,000 ये मिल जाएगा 9,000 पीवे लेश्टो 33 points सीची है ये बन जाएगा 36,000 ये बन जाएगा प्रेश्ट इसने के साथ हमारा ये वाला question 12 खरां अब हम लोग करते हैं हमारा अगला question अब देखो marathon में न हम लोग लॉलीपोग question कुछ नहीं करेंगे जो धंका question है न जहाँ पर आदमी अटकते हैं हम लोग खली वही cover करेंगे और इतना करने से तुम लोगा सारा का सारा concept device हो जाता है तो exam के एक दिन पहले जब time का shortage रहेगा इस marathon को देखना कुमारा 100% सथ प्रतिशत concept और technical question device हो जाएगा अगला देखने question अबर 6 एक और fantastic question okay the sale revenue of TM Excellence Limited at the rate 20 रुपया per unit is 20 lakh जाने मालों मेरा कामे calculator बना के बेचने का मेरा sale value है 20 lakh हम 20 की rate में बेचते थे एक कितना में बेचते थे honestly I don't care sale value कितना है 20 lakh तो में काम तरे income statement बनाते भी चले sale value है 20 lakh मेरा contribution दिया है 10 lakh तो वही sale में variable cost minus करते हैं तो आता है contribution contribution दिया है 10 lakh तो obvious सबात है मेरा variable cost दिते है होगा 10 lakh very easy at the present level of output doll of companies 2.5 अब contribution में minus करते है fix cost तो आता है EBIT minus करते है interest तो आता है EBIT minus करते है tax तो आता है EAT अगर preference dividend दिया तो minus करेंगे भी तो minus नहीं करेंगे अब doll दिया है 2.5 doll का formula क्या contribution by EBIT doll दियावा है contribution दियावा है तो मेरे को EBIT आरामते में जाएगा contribution by EBIT 2.5 contribution पर आहे 10 लाख तो अब तो लोग सॉल्ट करेगा EBIT का वाली आजाएगा 10 लाख by 2.5 या नहीं आएगा 4 लाख तो आए मैंने EBIT में 4 लाख लिखा मेरा fixed cost balancing figure बन जाएगा 6 लाख तो मेरे वेरी इजी बहुत इजी लागरे question आओ आगे अब आगे लिखा है that the company does not have any preference share बहुत इजी अच्छा बात preference due to exist नहीं करता मतलब EAT के आगे में वो question नहीं बनाता the number of equity shares are 1 लाख मेरा कुल मेरा की number of equity share दिया है 1 लाख ये पक्ता दिया होगा EPS निकलने के लिए otherwise number of equity share का क्या का मेरा income tax का rate दियावा है 50% तो भीया tax का rate दियावा है 50% अब आगे मूलता है मेरा interest rate on debenture है 16% debenture पर interest rate दिया है 16% अगर debenture का value मिल जाए मेरा question खाता calculate क्या करना है EPS जब sale value 20 लाख है ठीक है जब sale value 20 लाख EPS निकलना है एक निकलना EPS है अगला debenture का amount है निकलना है तो भाई जब तक debenture का amount है नहीं पता तो आगे तो यह income statement बनने का सवाल है निकलना है मेरको debenture का amount निकलना है अगर a 25% decline in sale will wipe out EPS जयाने अगर बैचान sale 25% गिरे मेरा EPS wipe out हो जाएगा wipe out का मतलब खतब हो जाएगा और जो चीज़ खतब हो जाएगा उसका वाल्य क्या हो जाता है 0 जैने अगर sale 25% गिरता है तो EPS का वाल्य जीरो हो जाता है यह बाद तो पता है अगर sale 25% गिरता है EPS 0 हो जाता है और एक बास सोचो EPS क्या होता है EAT by number of shares अगर EPS 0 है तो EAT 0 हो जाएगा पक्ता तो भाईया EAT 0 है EAT 0 कब होगा जब tax भी 0 रहे EBIT भी 0 रहे तो EBIT में अगर एक भी रुपया आ गया तो उसके 50% टैक जाएगा पुस्तो बचेगा तो EAT को 0 होने के लिए EBIT को भी 0 होना ज़रूरी है तक बनाते हैं इंट्रेस्ट बैंसिंग बिलेगा सेल 25% कम हुआ 20 लाग में 25% कम कर कितना आने वाला है 15 लाग जैने मेरा वेरिबल कॉस्ट भी 25% गिरेगा ये कितना आने वाला है 7 लाग पचास जैने कंटिबिशन आएगा 7 लाग पचास फिक्स कोस्ट रहे जाएगा 6 लाग EBIT येगा 1 लाग पचास अब ये एक पचास आया पर EBIT 0 है यानि इंट्रेस्ट पका कितना आने वाला है एक पचास और ध्यान देना इंट्रेस्ट मेरा हमेशा क्या होता है फिक्स कोस्ट जैनि पहले वो क्या रहा होगा डिवाइड पाइद बंबर ओफिक्टी श्यर्ज अटा बनबर ृटिक्टटी है इंट्रेस्ट एक पचास देना है और इंट्रेस्ट के पहलेबर है सूला परसेंट सब्छाने ओं कितना आन वाला है सब् Upper announced 50,000, 16% के बराबर है, तो देवेंचर का वाली आएगा 9,37,500, नाइस क्वेश्टिन, बस दो और क्वेश्टिन, फिर टेड़ी और एक्वेटी करके चाप्र खड़ा, अब क्वेश्टिन 7 देखे एक वार प्लूट दर जाएगा, और एक्वेश्टिन क्वेश्टिन कई वार आया वाह है, बहुत इजी क्वेश्टिन है, क्या है, अब आगे देखे मेरे एक टेबल बना कर दिया है, बैलेश्टिन का लाइब डिटी साइड, एक विटी शेर एक लाख है, हाट दरेटें, 10 लाज, काम का बाद, रिज़ावें से अप्लस कोई काम का नहीं, 7% देबेंचर तूपर काम का बाद, इंट्रेस्ट में काम आएगा, तो आज तक का सिनारियो दियावा है, जब मेरे को अराम से EBT तक मिल गया, और टैक्स पता यानि EAT तक मिल गया, अब आगे बोलता है, नाविया लिमिटेट है, अज़ देसाइड तो अंडर्टेक अन एक्सपैंशन प्रोजेक्ट तो यूज़ देस लाज, भाई, नाविया के लालच का सीमा नहीं है, इसको 10 लाज रुपया को और प्रोजेक्ट सेटप करना है, और 10 लाज रुपया मेरा फेक्स को पहले 10 लाज यह 5 लाज बढ़के हो जायेगा 15 लाज, मेरा बेरीबल कोश्पर उनित वाज डेक्रीज बाई 10 परसेंट, जीस की जेघा हो जायेगा 18, अध्यमि अधिशे लाजब का स्वल्ट टंपर ही सेलिंग प्राइगा मतलब चलिए अब ये 10 लाख रुपे को लाने के लिए मेरे पास को मिलाकर option आता है पहला option है पूरा पूरा equity share से लेकर आए add rate 10 यानि 1 लाख equity share और issue क्या जाएग add rate 10 चै अगला option है 5 लाख रुपे लेकर आए equity share से add rate 10 यानि 50,000 equity share और बाकी balance जो 5 लाख बच गया वो लेकर आएंगे 6% debenture से तीसरो option है पूरा पूरा 10 लाख रुपे या 6% debenture से लेकर आए मेरे को calculate करना है ये तीनों option के अंदर में risk and return क्या रहेगा assuming a tax rate of 40% risk यानि leverage निकालना है return बने equity share निकालना है प्रपोस्ट के अंदर में तीन option में क्या क्या होने वाला है हम चाहेगा एक वाट लूँ वीडियो पॉस्ट करके टाई कर आप करने का पर हम अभी इसी फ्रोमें कर रहे है existing प्रपोस्ट में तीन alternative है option 1 option 2 option 2 पहला sale value प्रपोस्ट ओले में एक लाग पचास तर बेचेंगा अड़ रेट चालिस कितना आ जाएगा 60 लाग कहीं से भी रूपया लेकर आओ sale value तो 60 लाग ही आ रहा है अंगला मेरे को minus करना है variable cost मेरा variable cost कितना नहीं वाला है एक उनिट का 20 तो एक लाग के लिए एक लाग इंटू 20 लाग मेरा उधर में कितना हैगा एक लाग पचास तर इंटू 18 कितना आने वाला है 27 लाग कुछ लोग calculator के गुलाम होते हैं मैंने sale minus variable cost मेरे को क्या मिलने वाला है contribution ये मिलेगा 20 लाग ये मिलेगा 33 लाग 33 लाग 33 लाग मेरा fix cost existing में 10 लाग है प्रपूस्ट में 15 लाग आने वाला है तो ये existing में है 10 लाग प्रपूस्ट में आने वाला है 15 लाग क्या मिलेगा EBIT माइनस करते हैं interest मेरा question उठते है interest का value क्या देखता है existing के अंदर में interest का value क्या होगा debenture था 10 लाग का इसका 7% कितना होता है 70,000 अब ये तीनों वाले में option 1 में देखो पूरा का पूरा equity share से आया यानि मेरा interest कुछ नहीं आएगा अब कुछ लोगे हाँ पर क्या करेंगे interest का value लिख देंगे 0 पर एक super important line पूर एफम में याद रखा किसी नए के आजाने से पुराने वाले को भूला न देना जानि जो पुराना debenture 70,000 जिसको interest दे रहे थे भाई वो तो अभी भी चल रहा है अगर नए आएगा तो पुराने वाले को भूला खोड़ी देंगे तो नए वाले में यहाँ पे अभी भी 70,000 रहेगा option 2 में 70,000 तो रहेगा plus 5 लाग का debenture पे 6% और देंगे 5 लाग का 6% क्या होता है 30,000 70 था 30 और मिलाकर 1 लाग option 3 में 70,000 चलेगा माइनस करेंगे tax कितना rate था भाई tax का 40% क्या मिल जाएगा तो यह easy question था इसने बस गरबर होने का एक जगा चांस था किसी नए के आने पे पुराने वाले को भूला ना दे 40% tax बढ़के अराम से घर में निकालते रहे ना हम EAT में सीरा पहुँच रहे हैं जाएगा 558 जाएगा 10,38,000 जाएगा 10,20,000 जाएगा 10,20,000 पर वेरे को question में पुछा है risk and return return क्या रहेगा EPS तो वही हम लोग EPS निकालेंगे हर option में कितना है इसके लिए डिवाइट करना है number equity share से पहले वाले में number equity share कितना चल रहे है एक लाक यहां लिखेंगे एक लाक अब तीनों option में देखना कितना हैगा वापस से पुराने में एक लाक चल रहा है उसे भुला ना देना एक लाक तो हर option में रहेगा पहले plan के अंदर में एक लाक और आया तो एक प्रस एक मिला कर दू लाक एक लाक चल रहा है अगले वाले 50,000 और आया मिला कर एक लाक पचास तीसरे वाले में एक लाक चल रहा है और कुछ नया नहीं आया मतलब एक लाक डिवाइट करते ही मिलेगा EPS जो अराम से बैटके निकाल लेना हम फल्टू टाइम पास नहीं कर रहा है और रिस्क क्या होने वाला है अगर डॉल निकालेंगे तो अपरेटिंग रिस्क रहेगा DFL निकालेंगे financial risk रहेगा DCL निकालेंगे combined risk रहेगा तो EPS और DCL तो आराम से निकाल ला है EPS कैसे आएगा EAT by number of shares DCL कैसे आएगा contribution divided by E.D.C. तुम लोग देखे जिसमें EPS maximum आया DCL भी उसमें maximum आया यानि जिसमें highest return है उसमें risk भी highest है जिसमें सबसे कम EPS आएगा उसमें DCL भी सबसे कम आएगा minimum risk minimum return और बीच वाला क्या बन जाएगा water perfect करते हैं आफ़ी question फिर हमको trading equity बताना है और क्या पर खरम करना है अरे वाह कितना बढ़िया है पूरा पूरा income statement बना कर दिया है sale minus variable cost contribution minus fixed cost EBIT minus interest EBIT तक दिया वाह है शरू ठीक using the concept of leverage calculate करना है मेरको 3 number percentage change in taxable income क्या होगा taxable income EBIT का नाम है जिस पे tax लगता है यानि EBIT में कितना percent change आएगा अगर EBIT 10% बढ़े EBIT के 10% बढ़ने पे EBIT कितना बढ़ेगा जातकरो EBIT से यहात तक का सफर बताता है itself अग्ला बूलता है कितना percent EBIT change होगा अगर sale 10% बढ़े sale के change होने पे EBIT कितना चेंच होता है ये बताता है dob और एक पुश कितना percent change होगा taxable income अगर sale 10% बढ़े ये कितना change होगा sale के change होने पे ये बताता है dca यह आराम से मिलेगा provided DOL, DFL, DC लेकवार का निकालने मेरा अगला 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 DFL, EBIT by EVT एक लाग बाई 75,000 जाएगा 1.33 ताइमस मेरा अगला है DCL, Contribution by EVT यह आजाएगा 4 times सही है ना पहला पार्ट आंसर दो अपने आप और EBIT 10% बढ़ा तो EVT कितना चेंज होगा EBIT 10% बढ़ा तो EVT कितना चेंज होगा यह बताता है DFL एक के चेंज होने पर यह बदलेगा 1.33 तो 10 के चेंज होने पर यह चेंज होगा 10 इंटू 1.33 13.33 पहला पार्ट दन मेरा सेगेंड पार्ट EBIT कितना चेंज होगा और सेल 10% बढ़ेगा सेल अगर 10 बढ़ेगा EBIT कितना बढ़ेगा यह बताता है DOL वो है 3 times यह निकर यह 1% चेंज होगा तो यह 3% तो भाई 10 के चेंज होने पर यह कितना चेंज होने वाला है 30% तो पहले का 13 points चेंज ही आए दुसके का 30 तीसा वाला सेल अगर 10% बढ़ेगा taxable income बने यह कितना चेंज होगा यह बताता है DCL जो है 4 अगर यह चेंज होगा यह चेंज होगा 4 तो 10 के चेंज में क्या आएगा चारेश लास्ट में लिखा है और अगर 10% चेंज होगा taxable कितना चेंज होगा तो सेल 10% बढ़ा तो 5 की जगा सारे 5 लाट variable cost भी 10% बढ़ेगा contribution भी 10% बढ़ेगा fixed cost सेम रह जाएगा EDIT यह गए 130 interest सेम रह जाएगा यह बने गए 1,5,000 तो देखना मेरा EBT कितना चेंज होगा 30,000 divided by पहले कितना था 75,000 और एगर percentage निकाले गए कितना आने वाला है 40% तो देखना 40% आया ऐसे मिलोग verify करके लिखाए तो तीनों पार्ट के लिए छोटा-छोटा interest statement बना के verify करना पड़ेगा हाँ अब sale अगर 10% बढ़ा है EBIT कितना चेंज होगा sale 10% बढ़ा है EBIT कितना चेंज होगा देखो 30,000 चेंज हुआ divided by पहले कितना था एक लाख परचेंज होगा इसके लिए अलग बनाना पड़ेगा यहां पर EBIT 10% बढ़ा है तो EBIT 10% बढ़ा है मदाब एक लाख की जगा एक दस यह 25,000 रह गया यानि 85,000 हुआ तो 10,000 बढ़ा बढ़ा बाई 75,000 इस और 35,000 फीड़ेगा दन यह बहुत ही जबरदस पाला comprehensive revision हुआ chapter leverage का एक छोटा सा बात है trading on equity जो हम बताकर इसको पूरा पूरी खतम करते हैं देखो जनरली DFL को हम लोग बोलते है double S squad कोई भी अगर एक तलवार को देखेगा एक तरह धार रहता है double S squad ना मतलब क्या यह ऐसा गजब का चीज है मालो सामने दुश्मन है तलवार चलाए गला कर जाएगा पर मालो जोग गया फटा-फट वापस में से चलाए वापस से कर जाएगा पर अगर बाइचांस मुझे वापस next time जोग गया ख़ड़ा तेज चला तो मेरा गला कर जाएगा तो DFL को बोलते है double S squad कारण क्या अच्छा वक्त हुआ ना तो भई financial risk सबसे अच्छा टीज है बुरा वक्त हुआ ना financial risk उतना ही बरबात करने वाला चीज है अब मेरा question उठता है what is ROI? ROI होता है return on investment जैनि business में जितना रुपया invest किया गया उस्ते कितना return कमा है business से क्या कमाते है operating income वो होता है EDIG divided by business पे कुल मिलाके कितना रुपया लगाया गया कुल मिलाके जो लगाता है वो तीनों लोगों ने लगाया equity ने भी लगाया, preference ने भी लगाया, debenture ने भी लगाया equity वालो ने चल लगाया, equity share company preference ने लगाया, preferential company debenture ने लगाया, debenture वाला value percentage ने इंटी 100 so मालो business से return आने का capacity है 12% मालो business से return आता है 12% और debenture वालो का interest rate खाली 8% है तो वही पका business का dimension से रुपया लेकर है जो यह रुपया आ जाएगा उसके 12% कमाएगे उसको देना खाली 8% है तो जो 20 का 4% हो तो मेरा हो गया तो यह favorable बात है पर वही अगर business interest rate 15% है भूर से मकले लेना उसके रुपय पे कमाएगे खाली 12 देना पढ़ गया 15% तो जो कमाएगे वो तो दिये एक्स्टा और घर से देना पढ़ जाएगा यह unfavorable है 12 कमाएग 12 देना है neutral है ना पाइदा हुआ न रुपता है तो exam में कर गएगे बोलता है calculate ROI ROI क्या उतर बिस्मस पे इंवेच्ट कर गे क्या कमाएग ओपनेटिं इंकम EVIT by total capital in P4 favorable कब रहता है जब ROI is more than interest rate unfavorable कब रहता है जब ROI is less than interest rate करते हमारा इस topic आखी question question number 3 मेरे कमती में ते को sale value दियावाए है variable cost दियावाए मने contribution मिल गया fix plus दियावाए मने झाल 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 स्वारी बीच में माइक का बैटरी डाउन हो गया था तो इस ते वॉइस नहीं आया आम जस्ट एक इंकम स्टेट्मेंट बनाया आरोई क्या होता है अब अगला क्वेशन उठता है क्या फेवरेबल है फेवरेबल के रहे मेरेको दो नमबर को कंपेर करना है तीसरा पार्ट है कि माल में मेरा कंपनी त्स इंडस्ट्री को भिलॉग करता है जहाँ पे असे टर्नोर थी है आप पुशे बताँ इस कंपनी का असेट टर्नोर ज्यादा है आट कम दुनिया में कोई भी टर्णोवर रेश्यो है फॉर्मुला क्या है टर्णोवर मनद सेल डिवाइड़ बाइ टोटल असेट सेल वाल्यू इसमें है 75 टोटल में असेट कैसे मिलेगा एक्विटी 55 लाग डिवेंचर 45 लाग फुल मिलाकर एक करोड अब लाइबरिटी साइट अगर एक करोड है तो मानेंगे असेट साइट भी एक करोड है तो यह आएगा रुपीज 100 लाग यह आएगा 0.75 जाने मेरे कंपनी में 0.75 है जबकि इंडस्ट्री में 3 था इसका असेट लेवरेज कम है अब आगे निकालना है अब आगे बुलता है अगर बैचास हमारा सेल 50 लाग इदस सेल ज्रॉप टू 50 लाग बताओ नया ABIT क्या आएगा यानि सेल वाल्यू अगर जो 75 था वो 50 लाग हो जाए अगर सेल कम होगा तो ध्यान देना मेरा वेरेबल कॉस्ट भी कम होगा सेल था पहले 75 यह हो गया 50 मेरा वेरेबल कॉस्ट 42 है अब यह भी कम होगा क्वेश्चन उपता है कैसे मिलेगा दो तिन तरीका पहले ना वेरेबल कॉस्ट देखो कितना परसेंट है सेल का मेरा वेरेबल कॉस्ट का परसेंट हमेशा सेम रहता है तो मेरा वेरेबल कॉस्ट था 42 अगर देखेगा यह आने वाला है 56% of sale यानि इधर में भी sale का 56% आएगा 50 का 56% हुदा एट पेडियेगा यानि contribution मन जाएगा 20 पर ध्यान देना जो मेरा fixed cost था वो जो पहले 6 था वो अभी भी 6 रहेगा यानि EBIT कितना मिल जाएगा सुला नया EBIT सुला लागा मेरा अगला है पार्ट 6 अट वाट लेवल ऑफ EBIT और फ़र्म EBIT विल बी इकोल टू 0 जानि वो कौन सा EBIT का वैल्यू होना चाहिए जब EBIT का वैल्यू 0 हो जाए EBIT 0 है पर ज्यान देना है इंटरस्ट जो लग रहा है वो तो वही रहेगेगा तो और back calculation करें यह 0 है यह minus 4.05 था तो उल्टा चलेंगे प्लस हो जाएगा तो answer क्याएगा 4.05 चलो डन इसी के साथ जो हमारा chapter leverage है उसका quick revision होता है खाता है चलो लोग start करते है हमारे अगले chapter का quick revision यह marathon के साथ आज यह chapter का नाम क्या है management of receivables अब देखो यहाले chapter में बोगों पढ़ना क्या है सबसे पहला बात जब भी मेरा company कभी sale करेगा इसके माई में हमेशा यह doubt रहेगा यह sponges में रहेगा कि जब यह अपने customer को बेचेगा कितने days का credit में हम उसको बेचेगा reason क्या customer को credit में क्यों बेचना चाहेगा कि जैसी credit में बेचेगा वो उसको एक extra facility दिया और जैसी extra facility देगा उब्यसादस का sale बढ़ेगा यानिक अपनी हमेशा credit period देना चाहेगा अपने customer को कारण कि उसको अपना sale बढ़ाना है पर लोचा यह ना कि जैसी customer को हम लोग credit में बेचेंगे तो sale बढ़ेगा जिसने variable cost बढ़ेगा contribution बढ़ेगा पर एक बहुत बढ़ा चाह पाएगा customer को अगर credit में बेच दिये तो हो सकता हो पैसा देने ही नहीं है यारी होता कि credit में जब बेचते हैं फाइदा है एक sale बढ़ेगा पर नुक्सान है तीन-चार मेरा पहला नुक्सान budget का रिस्काता है मेरा अगला जिस दिन credit period खतम होगा दुनिया में एक भी ऐसा customer नहीं है जो चला कर आकर में को पैसा देगा मेरको उसके पास जाना पड़ेगा पैसा कलेक्टरने के लिए उसके लिए मेरा collection cost लगेगा और अगला अगर बैसा पैसा मेरको आज मिल जाता ज्धमेला खताम पर अगर बैसा मेरको पैसा मिलता है credit period के बाद तो जो पैसा मेरको मिलेगा बाद में उसको में invest करेंगे बाद में तो जो interest आज की दिन कमाने का मौका था वो हम खो देगा उसे मेरको क्या कहते हैं opportunity cost या नहीं शर्ट मेरको करना कि इस particular chapter में एक income statement बनाना है यहाँ पे अलग-अलग option के अदर में मेरा company calculate करके देखेगा कि किस option में मेरा कितना profitability आने वाला है और जिस option में profit maximum रहेगा वो उस option को आप्ट करना चाहेगा question रुपता है इसका income statement कैसा देखेगा जैसा तुम लोगों देख रहा है present policy या जो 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 option उसके पास है सब तपहले में लोग शुरुआत करेंगे हर option में sale value क्या रहेगा जैसे जैसे credit period बढ़ेगा पक का sale value बढ़ना चाहिए minus करेंगे variable cost क्या में लेगा contribution minus करेंगे fixed cost हम लोग EBIT नाम नहीं देंगे हम लोग क्या नाम देने वाले है growth profit और मेरे को GP के बाद minus करना है चार गंदा गंदा cost मेरा पहला cost कौन सा है bad debt मेरा अंगला कौन सा है collection cost मेरा तीसरा कौन सा है opportunity cost और काफी होगा अगर customer को good sell कर दी on credit पर मेरे को जल्दी पैसा उन्दूस से लेना हुआ तो म काफी होग उनको cash discount देगा उनसे जल्दी पैसा पान यहर एक number कैसे calculate करेंगे इसको थोड़ा detail में जानते हैं मेरा पहला बाद sale कैसे आएगा either question में दिया रहेगा अगर by chance नहीं दिया वाए है तो जितना unit बेचे इंटू selling price per unit very easy मेरा variable cost कैसे मिलेगा either question में variable cost per unit दिया वाए है जान देना मेरा variable cost per unit हमेशा constant रहता है तो जितना जितना unit आया into variable cost per unit से multiply करेंगे variable cost आ गया या फिर variable cost का percentage उनसे दिया रहेगा मेरा variable cost का percentage हमेशा रहता है constant और अगर by chance question में variable cost ना दे तो चाप मत लेना शायद PV ratio दे देगा तो याद करना एक रिष्टा बन था जो leverage chapter भी पड़े थे मेरा PV ratio प्रस variable cost का percentage मिला कर होता है 100 और PV ratio दिया वाए 70% इसका automating के मत्तबर variable cost देगा है 30% तो sale variable cost तक आया मिला contribution और fixed cost हमेशा total में रहता है same पर काफी अरू question में fixed cost per unit देगा और वाइचास हमारे question में fixed cost per unit दे तूरंग करें number of unit से multiply करगे total fixed cost दे निकलना तो ये एक और ये total आ गया total में हमेशा क्या रहेगा same तो मेरा fixed cost कैसे आएगा इन total हमेशा रहेगा same आज के दिन तो मिलेगा आज के दिन का fixed cost जो हमेशा रहेगा sale तो ये गोग जीपी तक मिल गया अब माइनस करना है bad date bad date का हमेशा percentage दिया रहेगा और bad date का जब भी percentage दिया रहेगा ये implied बात है क्या चीज़ का रहने वाला है sale का मेरा collection cost में नोच आप जितना amount रहेगा exact देगा collection cost में जेनर लिखता होता है वो आदमी लोग वस्तुली भाई लोग का salary इंगा का में जाके वस्तुली कर रहा है तो वो चला जाएगा opportunity cost अब मेरे को ये दो का interest होया इतना मेरे को लेना पड़ेगा और interest को calculate करने का बच्पन में एक formula पड़ावा था P into R into T आप बताईए P into R into T क्या होता है P होता है principal घर में बैटके जोर-जोर से बोलो P क्या होता है principal R क्या होता है interest rate T क्या होता है time period तो रहेगना मेरा opportunity cost का formula है P into R into T ऐसे भी लिख सकते है ठिक अब मेरा P क्या होता है principal अब principal के अंदर में क्या आता है हम लोग interest किस चीज़ पे खो रहे है अब जो principal है इसके अंदर में दो approach है आइधर हम लोग ले सकते है sale value या ले सकते है total cost अब दोनों approach absolutely correct है पर ध्यान देना ये इंडिया है इंडिया में हमीशा कौन्स ता लेते है total cost approach ज्यानि पहला तरीका क्या है हम लोग यहाँ पर ले ये अगर वह sale मिरको पहले मिल जाता तो हम पहले इंडिया के नदर में maximum business करते है लोन लेके तो इंडिया को देगा जितना रुपे का लोन लिए और भाई एक इंसान लोन कितने रुपे का लेगा जितना उसका खर्चा लगने वाला है तो खर्चा क्या लग देवाला है total cost तो principle में हम लोग क्या लेते है total cost total cost में क्या आता है उसको बनाने का cost जिसने fix cost लेबल cost दोनों आएगा मेरे को अगला लेना है time period अब मालो मेरा 30 days के लिए था ये divide by 360 में 365 देना चाहिए मालो 30 दिन बाद मेरे को पैसा मिल रहा है तो हम interest हो रहे हैं 30 दिन के लिए तो भाई ये 30 days है मेरे को divide करना पड़ेगा 355 अगर ये week मेरे रहता divide करते है 52 अगर ये month मेरे रहता divide करते है तो ये आगया time अगला है R, R क्या होता है interest ता देग अब interest का rate को क्या-क्या नाम से बुलाए जाएगा either interest rate बोल देगा यासर बुलेगा R, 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 R का मतलब क्या return on investment और बाइचास ही मेरा company कहीं पर invest करता कितना percent कमाता वो खो दिया ये रहेगा R, R, अपसिल से जो मेरा interest है वो tax के पहले आता है तो ये होना चाहिए pre-tax वो होना चाहिए pre-tax और बाइचास मेरा interest rate pre-tax दे, fantastic बात और बाइचास मेरा interest rate post tax दियावा है तो घबराना मत ऐसे post tax interest rate को pre-tax बनाना पड़ेगा और दुनिया में कोई भी अगर post tax season इसको pre-tax बनाना है इसको मेरे को divide क्या चिसे करना पड़ता है तो यह था मेरा पहला बात, total cost देना, into credit period लेना, into interest rate अब total cost में आता है fix to variable, अगर बाइचास कभी question में fix cost ना दे, only variable cost देना एक और question था, जब ना fixed cost था, ना variable cost, तो cost निकालना possible ही नहीं था और अगर बाइचास कभी cost का information ना दे, निकालना possible ही नहीं है, पर अगर बाइचास बोले, opportunity cost calculate कर तो में पास option नहीं है, वह किसके निकालना पड़ेगा, sale लाली था यह वाला पड़ लिए, अब जो मेरा credit period है, यह days में रहा तो divide by 365, week में रहा 52, month में रहा तो 12, कभी-कभी exam के अंदर में ऐसा बोलेगा, कि 30 days में मेरे को पैसा मिला है 50%, 60 दिन में मिला है 30% पैसा, 90 दिन में मिला है 20% पैसा, तब question उठता है, यहापे day में हम क्या ले, कुछ पैसा 30 दिन में कुछ आया, 60 दिन कुछ आया, 90 दिन, तो मिलको एक average ही निकालना पड़ेगा, और जब भी average निकालते है, average को calculate करने का दो तरीका होता है, एक होता है simple average, एक होता है weighted average, जीवन में simple average, सबसे 3rd class में 6 होता है, कभी कि अगर average निकालना है, मिलको हमेशा क्या नि जोड़ें, क्या मिल जाएगा weighted average, तो 30 का 50% 15, 60 का 30% 18, 90 का 20% 18, यह देखना आने वाला है, 51 days, जाने credit period में क्या लेंगे 51 days, अब interest rate विरा होना चाहिए pre-tax, और बैचास हमारे question में post tax दिया रहे, तो जो भी post tax निकालना है, दिवाइट कर देंगे, मन माइनस tax दिखें, एक्जामने question में जितना लुचा होने वाला है, उस सारा होता है, opportunity cost calculate करने के लिए, हम मैं वापस से दोह रहाता हूँ, opportunity cost को calculate करनेगा तरीका P into R into P, P में क्याएगा fixed cost, variable cost मिला केगा, fixed cost ना दे only variable cost, दोनों ना दे तो save के, मेरा interest rate होता है pre-tax, pre-tax दिया, fantastic, अगर by chance मेरा दिया वाए 15% post tax, तो इसको divide कर देना 1 minus tax rate, वालो tax rate 3% है, ये जो interest rate आया, वो बनेगा ये R, ये क्या होता है, time period days में दिया रहा है, divide by 365, week में दिया रहा है, 52, month में दिया रहा है, 12, जासे time, कभी-कभी बोलेगा payment installment में हो रहा है, तो मेरे को waited आ days वो देता ही नहीं, वो क्या दे देता है, sale value दे देता है, और debtor दे देता है, अगर sale value और debtor दे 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 तो याद करना class 11-12 को, 11-12 में हम लोग debtor जब calculate करते रहे, वो depend करता था credit sale के तरह, और divide करेंगे 12 से तो मेरे को मिलेगा 1 मेने का credit sale, और मालो debtor का period है 2 मेहना, तो जैस ही 2 मेना से multiply करेंगे debtor का amount मिलेगा, exam में कभी-कभी debtor credit sale दे देगा, यह दोनों put करके credit period निकालना पड़ेगा, और यह जो credit period आया, exact इसी credit period को हम लोग यूज़ करने वाले हैं, इधर दे, जैनि credit period में दो complication हो सकता है, आइधर installment wise दे दे, जैनि credit period का information नहीं नहीं दे, पर अगर वो debtor और sale दे दिया, तो जो debtor turnover ratio का formula पहले पड़ावा है, उसको use करते वे मेरे को credit period निकालना पड़ेगा, तो काफी आर हम लोग क्या करेंगे, debtor क्या होता है, credit sale, by 12 एक मैने का मिला, into credit period, debtor sale पता है, क्या मिले जाएगा credit period, तो यह था मेरा दूसरा complication, इसके इस तरीका से यूज़ करते है, payment terms, 2 by 10 net 30, example है, इसका मतलब क्या हुआ, कि अगर by chance customer को मैने goods बेचा, उसको credit period at 30 days, पर हम उसको option दिया, कि भाई, अगर तुम 10 दिनों में पैसा दे दिया, तुम तिरको cash discount दे दे देंगे 2%, तब उस case में, हम लोग cash discount का माउंट निका देंगे कैसे, मालो example, credit sale है 100 लाग दा, payment terms है, 2 by 10 net 30, अब obvious आवात है, हर एक इंसान तो आगे discount माँगेगा नहीं, अब मालो question में लिखा है कि 60% of customers, availed cash discount, और भैच्छास हमारे question में लिखा है, 60% of customers, availed cash discount, तू पता है, मेरे company का cash discount का खर्चा कितना लगा, कुल मिलाके sale किये से 100 लाग का, पर discount मांगने के लिए आया है, खाली 60% लोग, यानि 100 लाग का 60% लोग इं डिस्काउंट मांगने आया, यानि 100 लाग का 60% क्या होता है, 60 लाग रुपीस के customer discount मांगने आया, idealistically उनको मेरे को पैसा देना चाहिए था, 60 लाग, पर भाई, वो मेरे से discount मांगने के लिए आगया, और जब discount मांगने आया, तो मेरे को discount देना पड़ेगा, कौन से rate में देंगे 2% में, जैनि जो 60 लाग मिलने वाला था, उसका 2% मेरे को discount देना पड़ेगा, तो 60 लाग का 2% कितना आता है, 1.2 लाग, जैनि cash discount को निकालने के formula कुम लोग ए इस च्रिडूट बदाता है, पर भाईया, formula गया भढ़ दे, इन्टू करेंगे cash discount का पर देना है, इन्टू कितने percent आदमी लोग cash discount अवेल कर रहे हैं, तो पता से लेगा कितने लोग discount मगने हैं, इन्टू करेंगे cash discount का percentage, इससे मेरे को सीदा क्या मिल जाएगा, cash discount का amount, अब ऐसा है कि cash discount तो मिल गया, पर अब सोचा जाए एक company के भी point से, तो कुछ पैसा उसको मिल गया है 10 दिन के अंदर, कुछ पैसा मिलेगा 30 दिन के अंदर, जैनि जब वो opportunity cost calculate करेगा, तो उसको पैसा कुछ मिला है 30-10 दिन में, interest को है 10 दिन का, कुछ मिला है 30 दिन में, interest को है 30 दिन का, तब ना 10 लेना ना 30 मिरको तो average लेना है तो काफी और exam में question में खुदी average बना कर दे देगा जब average दे दे तो वही ले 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 ला पर अगर बैचास average ना दे तो मुझे निकालना पड़ेगा कैसे निकालेंगे? 60% लोग 10 दिन में पैसा दिया तो 10 दिन में 60% मिला बाकी 40% लोग 10 दिन में ने दे के 30 दिन में दिया तो मिरको क्या निकालना पड़ेगा वेटर आपड़ेट की लेगा काफी और question में वेटर आपड़ेट करके देता है जब ना calculate करके दे हम लोग ऐसे निकालेगे बस इसके अलाबा receivables में कुछ नहीं एक factoring वाला topic आएगा वो हम लोग करते हैं बाद में पर factoring के पहले जितना question आया उसके इक पर solve करते हैं जाने शॉट देखा जाए sale minus variable cost contribution minus 6 cost GP GP के बाद मेरे को minus करना है 4 गंदा खर्चा मेरा पहला है bad debt collection cost opportunity cost तो सब्सक्राइट फार cash discount EBT मिल गया tax दिया रहे है यह जी मिल गया चुल यह काम करें पड़ाफट हम लोग करते हैं इसके basis पे 4-5 question yes पड़ाफट आते है question 1 ला जवाब question चालिखा है question 1 पड़ाफट देखे companies presently having credit sale of rupees 12 lakh मेरा आज के दिन sale value दिया वाए है 12 lakh present value को हम yellow color कर रहे है proposed वाले को कौन सा color करें pink color कर देंगे आज का favorite आज हमारा credit sale दिया वाए है 12 lakh present में sale value है 12 lakh the existing credit terms existing आज के दिन credit term क्या है 1 by 10 net 45 जरी cash discount है 1 percent 10 दिन में दिये दिन तो 45 दिन average है अब कुछ लोग देंगे 10 दिन में कुछ लोग देंगे 45 दिन में तो average निकालना चाहिए पर question में average निकालकर दिया आवा है 30 तो opportunity cost आएगा 30 दिन दिन the current bad rate loss is 1.5 percent bad rate का percent is दिया है 1.5 percent क्या चीज़ पे रहेगा sale पे in order to accelerate the collection process and also to increase the sale अब मेरा company contemplate कर रहा है भाई या थोड़ा liberalize करते है आजादी देते है अब जैसी आजादी देंगे अब जो 1 by 10 net 45 था उसको बनाया 2 by 10 net 45 तो cash discount 2 percent proposed में अब इससे मेरा sale will increase by one third of existing sale existing sale था 12,00,000 उसका एक तीही बढ़ जाएगा 12,00,000 का one third होता है चार 12 प्रस चार मिलाकर हो जाएगा 16,00,000 bad rate जो पहले 1 percent चल दा था भी हो जाएगा 2 percent of sale कुछ लोग पैसा देंगे 10 दिन में कुछ लोग देंगे 45 दिन में average निकाल कर दिया है कितना average collection period हुआ 20,000 विख्या निकालने में काम आएगा opportunity cost मेरा contribution to sale ratio है 22 percent sale value पता है contribution उसका 20 percent निकाल देंगे opportunity cost of investment दिया है 15 percent जानि मेरा interest rate दिया है 15 percent pre-tax कोई होना चाहिए और last line 50 percent and 80 percent customers are expected to avail cash discount जैने present में 50 percent discount लिया प्रपोस्ट में 80 percent discount लिया tax rate दियावा है साथ में 306 दिन income statement बनाना है दो column के start आहा हम शाहेंगे कर आप लोग फड़ा फट्वेम बनाए आपके पास समय रहेगा pause करने के बाद 5 पास करो पर हम एक प्रूम में करते चलेए फड़ा फट मेरा दू कॉलम बनेगा एक बनेगा existing एक बनेगा प्रपोस्ट जैसा में चाहे वर्ड यूज करदा देखना seal value मेरा present में है 12 लाग प्रपोस्ट में one third बढ़ जाएगा existing में है 12 लाग प्रपोस्ट में one third बढ़ जाएगा मनदब तोड़ा लाग माइनस करना है variable cost क्या मिलेगा contribution देखना हमारी question में शायद variable cost नहीं दियावा है पर contribution to sale देशो दियावा है 22% यानि मेरा जितना भी sale value आयावा है contribution आने वाला है उसका 22% तो बारा लाग का 22% अगर calculate करेगा जाएगा 264 जाएगा 352 तो जाएगा मेरा variable cost बनेगा balancing figure जो आएगा शायद 936 and 248 सही रहा बाइचास हमारे question दे fixed cost होता हूँ जरूर माइनस करते है पर भाई fixed cost नामो निशान नहीं है यानि यही बन जाएगा GP अब इसके आद मेरे को माइनस करना है चार गंदा खर्चा मेरा पहला कौन सा है bad debt अब देखो मेरा bad debt current में bad debt दियावा है 1.5% proposed में bad debt है 2% और यह bad debt हमेशा रहता है sale का तो 12,000,000 का 1.5% 18,000 12,000,000 का 2% होता है 32,000 मेरे को अगला माइनस करना है collection cost देखता हमारे question में collection cost के बारे में कुछ नहीं है तो मेरे को अगला माइनस करना है opportunity cost इन्टू करने वाले है टाइम पिरेड मेरा टाइम पिरेड क्या एगा कुछ पैसा 10 दिन में मिला कुछ 45 ओन एन आवरेज पैसा मिलावाए है 30 दिन यह आवरेज दे दिया अगर आवरेज नहीं देता हम लोगो काल्कुलेट करना पड़ता तो इन्टू करने वाले है 30 डिवाइड वाइड वाइड प्री सिस्टी सही है यहां तक दूसरे वाले में आएगा 20 एक्जिस्टिंग वाले में 30 डिवाइड और मेरा आगले वाले में आएगा मेरा कॉस्ट बाराला करतारेश हजार का 15 परसेंट और कपोज में है 20 डिवाइड बाइड पी सिस्टी यह आएगा 11,700 यह मेरा एगा 23,400 मैं सारी यह आएगा 10,000 चार्सको मेरे को लास्ट माइनस करना है कैश डिस्काउंट मेरा कैश डिस्काउंट कैसे मिलेगा अब यह कुल मिलाकर सेल वाल्यू है 12,000 पर वह यह हर एक इंसाना के डिस्काउंट नहीं मांगता और डिस्काउंट कितने परसेंट कैस्टमर्स मांगेंगे खली मातरब 50% एक्जिस्टिंग में तो बारा लाग का पचास परसेंट होता है 6 लाग यानि जिनका सेल वाली 6 लाग था खाली वो लोग डिस्काउंट मांगेगा और वो भी कौन से पर्सेंट में मांगने वाला है existing में देखो cash discount का percentage है 1% तो यह आएगा 6,000 मेरा प्रपूस्ट के अंदर में सेल वाल्यू है 16 लाग कितने लोग आके discount मांगने वाले है 80% तो 60,000,000,000 के 80% होगा 12,80,000 अब मेरा question रुकता है यह लोग कितना discount मांगेगा देखो propose में है 2% इनकी 2% और calculate करेगा वाली कितना आएगा 25,600 रहे हैं तक जैसी माइनस किया मेरे को क्या मिलने वाला है EBT so let's say अगर आप लोग calculate करो यह EBT आएगा 228,300 और यह आएगा 284,000 अब EBT के बाद मेरे को माइनस करना है tax अब देखो मेरा question में tax का rate कितना दी आएगा है 30% जाएगा 68,490 जाएगा 85,200 में गुछ सीरा मिल जाएगा EBT या अफिर net profit done since हमारे profit proposed policy में ज्यादा आया है यानि हम लोग recommend करेंगे हमारे company को कि उसको liberalization scheme करना है चुले यह था हमारा पहला question अब फड़ा फट देखते हैं हमारा अगला question number two अब यह question number two में दो पार्ट है एक यहां तक फिर अगला यहां तक तो पहले part one देखते हैं यहां से यहां तक कभी कभी कोई question ऐसा आएगा जिसके इंदर में में पास दो तिन option नहीं रहेगा बस एक option रहेगा जहां पर मेरा एक customer आता है है दस परसेंट दिस ग्रूप वोट रेक्वाइर वन पॉइंट फाइब मन्स क्रेडिट इनका क्रेडिट प्रियर दी आव है वन पॉइंट फाइब मन्स तो जब opportunity cost निकालेंगे वन पॉइंट फाइब मन्स है डिवाइड बारा यानि नौर्मली जितना सेल आता है इनको बेचने पे सेल एक लाख रुपया बढ़ जाएगा पर लोचा ही है कि पहले का सेल कितना हूँ तो पता ही नहीं तो अगर पहले का sale रहता लेट से 9 लाग, दो कॉलम मतना 9 लाग और 10 लाग का, पर यहाँ पहले का sale दियावाई ने, तो मेरे को खली इसके लिए बनाना पड़ेगा, कि इसके लिए sale वाली इतना आने वाला है, 1 लाग मेरा production और selling expenses है 80% of sale अब यह as a percentage हो से लिए मतलब पक्का variable cost है और मिला income tax के rate दियावाई है 50% the minimum rate of return expected to be earned by companies 25%, return on investment, 25% कमाना है ज्यान देना interest rate दियावाई है after tax और यह after tax से मिलको बनाना है, before tax कैसे बनाएंगे divide करेंगे 1 minus tax rate यह 50% हमाने 0.5 25 divided by 0.5 होता है 50% इसके बिस्के बनाता है पहरा income statement फिर लास्ट पहरा में क्या हो दिखते हैं बाद में बड़ा easy question है sale value 1,00,000 minus करेंगे variable cost जो मेरा production selling expenses है जो है 80% of sale जो आजाएगा 80,000 मिलेगा contribution 25 और fixed cost होता ज़रूर minus करते हैं पर अगर fixed cost नहीं दिया है मतलब यह बन जाएगा GP अब इसके अद मेरे को minus करना है 4 गंदे गंदे खरकें पहला है bad date risk of non-payment money bad date कितना दियावाया है 10% और obvious हमाते है जो मेरा bad date आएगा 10% देख्या चीज़का रहता है sale का तो एक लाग का 10% माइनस करना है collection cost मेरा collection cost के बारे में एक शब्द नहीं बोला एक दोर करो minus करना है opportunity cost जो सबसे important calculation होता है इस particular chapter का यह कैसे हैगा P into R into T P मतलब क्या total cost तो variable cost fixed cost मिला के 80,000 ही रह जाएगा into करेंगे interest rate मेरा interest rate दिया था 25% after tax तो मेरा before tax बना दिये 50% into करना है time period इसका credit period देखो कितना दियावा है credit period दिया है 1.5 month और छिंस यह month में है तो divide करना है 12 तो अगर तुम दोग यह calculate करेंगा यह value आने वाला है 5000 मिल गया ebt 5000 minus करेंगे tax tax करीट कितना है भाई 50% तो 5000 का 50% कितना होता है 2500 यानि मेरा ebt कितना आने वाला है 500 अब सिंस ही मेरा profit positive आया तो accept करने लाइक है और loss आप अपर accept नहीं करते तो पहला पार ने पूछा है सेकेंड पार्ट एक अच्छा पार्ट है क्या है सेकेंड पार्ट बूलता है find out the degree of risk of non-payment बूलता है बता degree of risk of non-payment क्या होना चीए बतलब bad rate calculate करने बूला है यह तो जीवन ने कभी नहीं बूला गया था बतलब बतलब यह कितना bad rate tolerate कर सकता है should be willing to assume कितना bad rate tolerate कर सकता है अगर उतका required rate of return आइधर 30 रहे या 40 रहे या 60% रहे after tax पहला बात तो interest rate मेरा दिया वह का tax इसको बनाना चाहिए before tax और इसके लिए मेरे को divide करना पड़ेगा 1 minus tax rate से और calculate करके देखेगा इतना खतरना का interest rate आएगा कि देखके पगला जाएगा 30 divided by 0.5 60% 40 divided by 0.5 80% 60 divided by 0.5 120% अब यह आए मेरा opportunity cost के लिए rate अब बोलता है बता हूँ यह company कितरा bad date tolerate करने को तयार रहेगा अब मेरे एक बात सुरा sale value तो वही है variable cost वही है जानि GP तक तो तीनों ही option में same है आँ निकालने क्या बोला है कितरा bad date यह tolerate करने को तयार रहेगा अब एक company में देखो GP के बाद दोई खर्चा है bad date and opportunity cost opportunity cost के लिए सारे information है variable cost है, trade period है, 50 की जगा 7,8,120 है अब GP के बाद opportunity cost minus करेंगे तब भी कुछ तो profit बचा रहेगा और मेरा company में जितना profit बचावा है, उत्रा तक bad date आया तो tolerate करेगा और बैचान जितना profit बचा वे उससे ज़्यादा bad date आया तो है इसके loss हो जाएगा, उत्रा ये tolerate नहीं करेगा जैनि company maximum कितना bad date tolerate करेगा जब तक इसका BEP आये BEP क्या आता है, no profit, no loss आये यानि जब profit zero हो जाए और profit zero कब रहेगा जब जितना मेरा GP में opportunity cost minus करने के बाद भी profit बचा है उत्रा तक bad date हुआ, tolerate करेगा तो इस question में निकालने क्या बुला है, find out the degree of risk of non-payment that the company should be willing to assume, मेरे कंपनी कितना तक bad date tolerate करेगा ये तीनो सिनारियो में जब तक जितना profit बचा बचा है उत्रा ही bad date हो, उत्रा tolerate करेगा तो इक काम करते हैं, GP के बाद minus करते है, opportunity cost कितना हैगा, 80,000 ये भी सेम रह जाएगा, 1.5 by 12 interest rate टीनों में अलग रहेगा 7, 81, 21 calculate करके दिखना, ये पहले वाले में आएगा 6,000 8,000 and 12,000 तो देखना, अभी भी मेरा profit बचावा है 14,000 12,000 and 8,000 जितना मेरा profit बचावा है, अगर इतना तक bad date हो मेरा company tolerate करेगा इससे ज़्यादा bad date हो और tolerate नहीं करेगा तो ये amount क्या है maximum tolerable bad date तो ये company के अंदर, sorry question में दो पार्ट था, पहला पार्ट तो बड़ा easy था second part में थोड़ा मेरे को extra दिमाज लगाना पड़ा दन यहां तक अब देखते हैं हमारा तीसरा question चलो तीसरा question very easy question, खले एक चीज़ तुम लों को पूचना पड़े जा देखते क्या मेरा PQR limited is considering relaxing its credit policy और ये evaluate कर रहा है दो proposed policies currently यानि आज कर दिन annual sale दियावाय है 50 लाग तो present मेरे को sale value दियावाय है 50 लाग मेरा, excuse me, accounts receivable का मतलब क्या debtor मेरा debtor का value दियावाय है 12 लाग current level of loss due to bad debt एक लाग पचास अजार, bad debt दियावाय है 1 लाग पचास मेरा दो फॉर्म इस तो गिवा return of 20% on investment return on investment 20% ये मेरा है interest rate चुच्चा निकालने में कामायेगा opportunity cost मेरा कपनी का variable cost दियावाय है 70% of sale ये table बना के दिया है मुझे decide करना है cost option बेस है very easy sell value present में ही पता है option 1, option 2 में पता है variable cost दिया है मिलगा contribution fixed cost है नहीं मिलगा GP minus करना bad debt clear cut दियावाय है minus करना opportunity minus करना collection cost थाही नहीं cash discount थाही नहीं opportunity cost कैसे आएगा cost into interest rate into credit period ये question में credit period missing है और यादोग हम बताया थे credit period में दोच मिला होता है अगर installment वाला रहा तो वेटर आविज ले अगर ना रहे debtor और sales तो इससे credit period मिलने वाला है तो ये काम करें पहले एगर थोड़ा सोचे credit period कैसे मिलेगा तो debtor या एक option है debtor turnover ratio निकाल दो ये भी एक और option है मेरा दुनिया में कोई भी turnover ratio है formula क्या है turnover divided by debtor turnover मतलब sale divided by debtor पचास लाग बाइसाड़े बारा लाग पूर पाइस मेरा दुसरे वाले बे 60 लाग divided by 20 लाग 3 ती ताइम्स 67,50,000 divided by 28 बारा 500 ये आएगा 2.4 ताइम्स यानि साल में बारा मैना है उसमें चार बार पैसा मिला यानि credit period मिल जाएगा बारा मैना में चार बार मिला यानि तीना मैने का credit period आया बाराइसा या बाराइस पी तीन चार मैना या बाराइस झार मैना अब ये खाली चार लाइन का question 15 आप अपाट पास बभर करके खतन करका तो यह different different variety of questions उसको अबुग्धा Policy 1, Policy 2. मेरा sale value 50,60,60,67,50. आयावा है sale? Minus करेंगे variable cost. देखना मेरा variable cost कितना दियावा है? 70% of sale. तो वै जितना sale value आया, उसका 70% निकालनो. 35,00, 42,00, 47,25,000. क्या मिलने वाला है? Contribution. और भैचास हमारे question में fix cost हो, जरूर माइनस करना है. पर अगर भैचास हमारे question में fix cost ना रहे, घबराना मत, यही क्या बन जाएगा? GDP. अब माइनस करना है चार गंदा खर्चा मेरा पहला है bad debt. Question में clear cut दियावा है. कितना है bad debt? एक पचास तीन लाख चार पार्चास. मेरा अगरा माइनस करना है collection cost होता तो exact word to word copy कर देता है, पर वो नहीं है. अगरा माइनस करना opportunity cost हो कैसे मिलने वाला है? P into R into T. मेरा P क्या है principle? जिसमें आएगा total cost. उसमें variable fix cost मिला के आता है, और यह question में only variable cost देता है. Multiply करना है interest rate. देखना मेरा interest rate दिया है 20%. अगरा multiply करना है time period. मेरा time period निकाले है 3 मेना, 4 मेना, 5 मेना. यह question का अच्छा part खाली है, दो लाइट. 3, 4 और 5 महिना. ध्यान देना महिना. तो divide करना पड़ेगा. तो पहले वाले में क्या हैगा 35,000,000. का 20% into 3 divided by 12, जाएगा 175. यहाँ प्याइगा 42,000,000. का 20% into 4 divided by 12, जाएगा 2,80,000. जाएगा 47,25,000. का 20% into 5 divided by 12, जाएगा 393, 750. यह मिल गया EBT. calculate करना यह शाएगा 11,25, जाएगा 12,20, जाएगा 11,81,250. अब बैचास हमारे question में tax होता, ज़रूर माइनस करते पर नहीं दियावा है, तो यहीं मिल गया MET profit. तो इवेंचिरी जाके में लोकिस option को आप करेंगे, जिस option में मेरा profit आने वाला है, maximum. पहले वाले गा total, sorry, 11,75,000 आएगा, 13,50, minus 1,75, 11,75, correct. दन, चुल यह था हमारा तीसरा question, अब लोग करते हैं हमारा question number 4, वापस है यह एक, बड़ा अच्छा question. यह exam में बड़ा काम आता है, देखेंगे. चुल यह हमारा question 4, slow payers are regular customers of Good Dealers Limited, Calcutta, and have approached the sellers for extension of a credit facility, for enabling them to purchase goods from Good Dealers Limited. On an analysis of past performance and on the basis of information supplied, the following pattern of payment schedule emerges in regard to slow payers. अध्यकोष सिधा यहां से काम का बाद शुरू होता है. बुलता है, मेरे customer ना, 30 दिन में पैसा देने वाला है 15%, साथ दिन में देने वाला है 34%, 90 देज में 30%, 100 देज में 20%, non-decovery 1%, non-decovery मने, बागी जो पैसा मिलने वाला है और मिलने वाला है installment में, अब जब भी installment में मिलेगा, जो credit period है, वो 30, 60, 90 तो है मेरे को average निकालना है, average निकालने के लिए कौन सा यूज़ करेंगे, weighted average. तो जितना पैसा मिलेगा, जितना जितना percent, multiply करके जोड़ दे, मेरा credit period बढ़ जाएगा. तो 30 का 15%, 60 का 34%, 20.4, 90 का 30%, 27, 100 का 20%, 20, अगर यह सब को लोग add करें, यह आ जाएगा, 71.9 days, यह 71.9 days क्या निकालने में काम आने वाला है, opportunity cost, तो credit period, और यह bad rate है, opportunity cost, अब अगला बोलता है, slow payers want to enter into a firm commitment, for purchase of goods of rupees 15,000,000,000 in 2013, जानि customer मेरे से 15,000,000 रुपे का good खरीदेगा, तो अगर वो खरीदेगा, जानि हम भीछेगा, तो मेरा sale value कितना है 15 लाट हम delivery देने वाले equal quantity on first day of each quarter जयानि हर quarter में equal delivery देगा delivery कैसे देते हैं वो relevant नहीं है delivery देने गा पैसे कितने दुनों में आता है वो relevant जा और पैसा आएगा 71.9 देश दा मेरा price per unit दियावा है 150 जिसमें profit कमाते हैं 5 रुपिया पर unit बेशते 150 में जिसमें कमाते हैं 5 रुपिया पर unit जयानि खर्चा क्या लगा है 145 रुपिया पर unit 150 में बेचे जिसमें 5 रुपिया पर unit कमाएं जयानि मेरा खर्चा कितना लगए एक को बनाने का 145 मेरा variable cost है 145 पर unit अब आगे बोलता है हम लोग anticipate कर रहे हैं कि good dealers limited जैसी है contract लेगा अब मेरा extra recurring expenditure 5000 रुपिया साल का बढ़ जाएगा अब मेरा ऐसे customer पे 5000 रुपिया और बढ़ने वाला है अब दिखो ये तो मेरा per unit था तो variable nature था ये मेरा total में 5000 रुपिया बढ़ेगा ये नहीं unit पे depend नहीं करता तो unit पे depend नहीं करता है मतभी मेरा क्या बन जाएगा fixed cost मेरा opportunity cost of funds in the hands of good dealers is 24% पर रिनम interest rate as a finance manager मुझे decide करना है मैं ऐसे customer को बेचू या फिर ना बेचू साल में 300 सार्ट है जब यह वापस यहां पे दो तिन option नहीं एक ही customer के एक option है मिरको profit निकालना है plus में आया बेचेंगे loss में आया नहीं बेचेंगे अब देखो जब भी कभी यह सब पर unit पर unit आये ना बेटर होता हमेशा पहले units निकालने ना तो अगर units निकाले तो कैसे मिलेगा units units कैसे मिलेगा sale value 15 लाग और मेरा selling price पर unit दियावा है 150 रुपे का rate sale value है 15 लाग और हम लोग बेचने 150 के rate में जयानि कितना unit बेचेंगे 15 लाग divided by 150 15 लाग divided by 150 करेंगे यह कितना units आने वाला है 10 जार अब आगे मेरा कोई cost per unit दिया रहे हमीशा पहले unit निकालो फिर आगे question बड़ा आसाम हो जाता है चुलिए काम करें sale value 10 लाग यूनिट बेचे add rate 150 को 15 लाग किया जाएगा पीज सब कोई pause करके अपने अप्ताई करना करने का उसके बाद answer मैच करना sale value है 15 लाग minus करेंगे variable cost देखो मेरा variable cost कितना है एक unit का 145 अगर एक unit का 145 है तो भाई 10 लाग यूनिट का क्या आएगा 10 लाग इंटू 145 जो मिलने वाला है 14 लाग जाने contribution कितना आ जाएगा 50,000 अब ऐसे customer के आने के जैसे मेरा extra recurring expenditure 5,000 रुपया flat बढ़ रहा है अब ये मेरा unit पर तो डिपेंड करने इंट फ्लाट 5,000 बढ़ रहा है तो ये पक्का fix nature का है मिल जाएगा जीपी 45,000 अब जीपी के बाद मेरे को minus करना है 4 गंदा खर्चा पहला कौन सा है bad debt देखेंगे मेरा bad debt कितना दिया वाए है non recovery money bad debt कितना है 1% हमेशा sale का sale value है 15,000 15,000,000 का 1% अगर निकालेंगे या जाएगा 15,000 अगला minus करने वाले opportunity cost collection cost नहीं है अगला minus करेंगे opportunity cost गुक्ट आएगा p into r into t p में क्या आता है total cost, variable cost, 6 cost मिलाके 14,50 प्रस 5 मिलाके 14,55 इंटू करना है r interest rate मेरा interest rate दिया वाए है 24% परेनम इंटू करना है time जो हम दोग निकाले है average करके 71.9 days since ये days में है तो divide करना 365 पर question में साल में 360 दे नजीन करने बूरा है जाएगा 69,743 तो देखना भाई याँ profit नहीं है loss आ गया है 39,743 और since हमारे यहाँ पर loss आ है तो अब बिस्ता बात है ऐसे customer को हम लोग sell नहीं करेंगे यानि दो तरह question है एक single customer के लिए profit नहीं देखो या multiple option में जहाँ पर profit maximum होँआ है और वो देखो चलो अब एक काम करते हैं बोग करते हैं हमारा आखरी question फिर अगला जो question आएगा वो आएगा factoring का करते हैं last question is topic का चलो फटाफट देखें क्या है देखना हमारे question 5 में लिखावा है मोजेक लिमिटेड has current sale of 15 lakh per year यानि present में sale value दियावा है 15 lakh मेरा cost of sale दियावा है 75% of sale तो जितना sale हुआ उसका 75% total खर्चा है मेरा bad rate दिया है 1% of sale अब जितना भी cost of sale आया उसका 80% variable है 20% fixed तो यह बड़ा आसान एक distribute करना 15 lakh का 75% cost था तो भई 15 lakh का 75% आता है 11.5 पर जो 11.5 आए इसमें variable fixed दोनों है अब इसका 80% variable है जो हम लो calculate कर लेंगे जो आएगा 9 lakh रुपया शायद और 20% fixed है जो हम लोग शायद calculate कर लेंगे वो आ जाएगा 2.25 तो बजिन कोरो present वाला column मेरा पूरा हो गया sale पता है variable cost पता है contribution आया fixed cost पता है GP आया GP का पहला गंदा खर्चा budget दिया वही था अब आगे मूलता है while the company's required rate of return is 12% interest rate दिया वहीं 12% Mosaic limited currently allow customer 30 days credit आज कि इनका credit credit 30 days opportunity cost में काम आएगा अब यह सूच रहा है किसे increase करके 60 days कर दे तो यह मेरा है proposed in order to increase sale अब it has been estimated that this change in policy will increase sale by 15% यानि जितना पहले sale value था 15% बढ़ जाएगा जो मेरा variable cost था वह भी 15% बढ़ जाएगा पर fixed cost रह जाएगा same तो नया GP तक पहुंच गए while bad date will increase from 1% to 4% पहले जो bad date 1% था उसके जगा 4% होगी it is not expected that the policy change will result in increase in fixed cost and creator and stock will remain unchanged बाकि सब सेम should the company introduce the proposed policy assume 360 days in a year तो बड़ा easy question है पहले present वाला सल्टा देना फिर sale 15% बढ़ा है उसके इंजी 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 माइनस करेंगे variable cost अब मेरा cost है 75% of sale तो पंद्रा लाट कास 75% आया वह है total cost अब जितना total cost आया उसका 80% variable है बाकि fixed है बाकि fixed है fixed हम लोग कितना निकाले थे ग्यारा परचेस में जुना लग गया बाकि बाकि बचा दो लाग परचेस अब जीपी के अब बाद मेरे को माइनस करना है चार गंदा खर्चा मेरा पहला कौन सा है bad debt मेरा bad debt कितना है 1% of sale तो पहे जो भी sale value आया उसका 1% कितना आता है माइनस करना है collection cost नहीं है माइनस करना है opportunity cost ज़रूर माइनस करेंगे वो क्या आएगा P fixed cost variable cost विला के ग्यारा पचेस इन्टू आर rate of return है 12% इन्टू time period मेरा time period पहले था तीज़न प्रपोज में है start विल ये शायर आएगा ग्यारा दो सो पचेस cash discount को आएपर बात हुआ नहीं जाने मेरे को सीधा क्या मिल जाएगा net profit ebt tax है नहीं वो ही बन गया net profit ये बनेगा 348.75 clear यहां तक अब आगे बूलता है भाई मेरा अगले साथ sale 15% बढ़ेगा तो ये जो sale value है इसको 15 लाग percent बढ़ाते है ये बनेगा 17.25 और sale 15% बढ़ता है मेरा variable cost जी 15% बढ़ेगा तो 9,15,15 बढ़ा है कितना हैगा 10.35 ये बन जाएगा 6.90 पर ध्यान देना जो मेरा fixed cost ये क्या रहेगा same मेरा fixed cost रहेगा 225 ये बनेगा 4.65 मेरा अगला है bad debt मेरा bad debt देको पहले था 1% पर बाद में बोलते हैं इंथीज करके 4% हो गया क्या चीज का seal का तो 17,25,000 का 4% जाएगा 69,000 मेरा opportunity cost calculate करना है total cost पे variable cost fix cost मिलाके है 12,7,000 का 12% और अब मेरा credit period क्या हो गया है 30 की जगा 60 days ये शायद बनेगा 25,200 ये बनेगा 370,800 ये ये मेरा proposed policy के इंदर में profit जदा आया तो अव्विस सावाथ है मेरे company को proposed policy को आप करना है चुले एक काम करें हम लोग स्टार्ट करते हैं हमारे इस chapter का एक आफ्टी टॉपिक जिसका नाम क्या है factoring तो पहले एक और हम factoring समझाते हैं ये क्या है फिर उसके basis पर करते हैं question दिखाओ जनरली factoring का मतलब क्या मालो मेरे company है किसको जिसने क्या कि आपने एक goods को sell के on credit to a new customer तो ये क्या किया है customer को goods को sell के on credit मालो credit period है 90 days अब भाईया किसको को पैसा मिलने वाला है 90 days बाद पर वोई अगर बैचास किसको को अचानक से पैसे का requirement हो जाए तब ये जाकर customer को request करेगा भाई तेर वो cash discount देंगे पैसा तूरन दे दे वो दे दिया तो अच्छा बात नहीं दिया तो फिर हम क्या करे तब हम जाएंगे एक independent आदमी के पास जिसका नाम है factor और जाकर factor को बुलेंगे भाईया factor सुनो मैंने customer के goods बेचा था 90 days के लिए और sale value है एक करो तो मैं मिरको पैसा मिलने वाले 90 दिन बात पर मिरको पैसा तूरन चाहिए एक काम करो कि आप मिरको कुछ रुपिया तूरन दे दोगे तो factor बुलेगा जरूर दे देंगे तो तिसको क्या करेगा अपने इस customer को जो आज तक तिसको का था अब ये बेचे देगा factor को अब जैसी factor को बेचेगा अब factor को पैसा देना पड़ेगा अब मिरा अगला question रुपिया देगा ये calculation हम लोगों समझना है कितना रुपिया देगा देखो ये debtor था एक करोड का पहले अपने सोचों अगर एक करोड का debtor है तो क्या factor एक करोड रुपिया निकाल करते देगा जी उन मनी देगा तो ये जितना debtor का balance था एक करोड सबसे पहले वो जो अपना service दे रहा है उसके लिए फीच लिए कमिशन काटेगा मालो कितना है 2% तो एक करोड का 2% ये काटने वाला है कमिशन तो एक करोड का 2% क्या होता है 2 लाक कमिशन काट लिया अब अगला ये deduct करने वाला है reserve, reserve का मतलब क्या भई आज के दिन अगर ये पूरा रुपया दे दे और 90 दिन बाद जब customer को रुपया देना था वो अगर देने से इंकार कर दे तो भई factor का bad date हो जाएगा तो ये पूरा पूरा bad date का risk क्यों ले इसलिए क्या करता है reserve के form में फोड़ा पैसा डिड़क करता है आज के दिन माइनस कर दिया कि अगर बैचास 90 देज बाद पूरा पैसा मिल गया तो ये वापस से लोटा देगा पर एक वर का to be on a safe side बहुत बड़ा loss ना हो ये माल लो reserve माइनस करता है example देते है 15% एक करूर का 15% आया 15 लाग जारी पता है ये इसको तुरंट कितना उर्पया देने वाला है एक करूर माइनस 2 लाग माइनस 15 लाग कितना बन जाएगा 83 लाग अब अगला एक और चीज माइनस करना चाहिए तो अगला ये क्या माइनस करने वाला है पर धान देना ये जो इंसर्ट माइनस करेगा वो एक करोड पर माइनस नहीं होगा रुपया कितना दे रहा है 83 लाग तो कल्कुलेशन दे किस्वे करेगा 83 लाग तो ये देखो इसलिए इसलिए रिखावा है बीपे काल्कुलेक्शन होगा इसलिए इन्टु जो भी इंसर्ट रेट आया इन्टु 90 देज डिवाइज इर्वाइज इसलिए अब जो बैलेंस बचना खाली वह उसको देगा अब अब आड़ क्याना मैं इसलिए जब 90 देज खतब हो गया जैसे कस्टमर से पूरा रुपया मिलेगा तो जो रिजर्व का पैसा वो काटा था रहा एक वार का ये वापस लटा देगा जिए इसलिए टिसको की वीपॉइंट से सोचा जाए तो टिसको की वीपॉइंट से सोचा जाए मत्र फीस या कमिशन और इंटर्ष्ट है तो एक्जाम में कहेंगे बूलता है बताओ फ्रेक्टरिंग करने के लिए टिसको का खर्चा क्या लगा फीस कमिशन और इंटर्ष्ट लगा अब इतना खर्चा ये कर रहा है क्योँ? तो कि आज के दिन कुछ रुपे पाने के लिए परसेंटेश करेंट इंट सो अब अगला क्वेशन रुपता है क्या चिसको ये हमिशा करना चाहेगा इसके लिए न ये चीज़ को जरूर एवैलूएट करेगा कि कस्टमर को इधर बेज के क्या फाइदा क्या रुपता है कस्टमर को अगर इधर बेज दिया इसके चार फाइदा है वो एक्जाट वो चार फाइदा है जो मिला जीपी के बाद चार गंदा-गंदा खर्चा बनके आता था पहला था बैडडट पहला था bad rate और वाइचास कस्टेमर इसी का रहता तो bad rate का risk इसका था अगला collection cost ये भीजेगा collection करा ले अगला opportunity cost इसका opportunity cost लगेगा अगला cash discount इसको चाहिए cash discount देगा तो अब जैसी इसको बेचा ये चारों खर्चा बचा लेगा तो देखता है इसका savings होने वाला है exact वो 4-3 पर इस 4-3 बचाने के चकर में factor को 2 रुपिया दिना पढ़ गया एक दिना पढ़ गया fees commission अल्गा दिना पढ़ गया exact तो खर्चा क्या दिना पढ़ गया? fees commission या सब गया अगर मालो savings ज्यादा हो रहा है पर factor में खर्चा कम लग रहा है तो काम कर लो पर वही savings अगर कम है पर factor को खर्चा ज्यादा लग गया तो एक simple सा बात ये table बड़ा simple है debtor जितने रुपए का था वो 3 चीज माइनस करेगा पहला अपना fees या commission अगला माइनस करें गया एक वार का रिजर्व जी दूनों calculation करेंगे समाउंट से जो balance बज गया उसके इस माइनस करके निकालेगा कितना पैसा दे रहा है और कभी-कभी आएगा cost benefit analysis करने चार चीज बचाया है जो खर्चा करके compare कर लो स्टेविंग जाता है या cost जाता है very easy उसके वेसे पर एक ही question करेंगे पर एक ऐसा question होगा जो इस chapter का प्रम मास्क्रा है चोले काम करें हम लोग स्टार्ट करते हैं हमारा factoring का पहला question question number 6 वाह क्या question है यह question को दो पार्ट में तोड़ते हैं एक यहां तक पढ़ते हैं वो income statement वाला part और एक यह पढ़ते हैं जा factoring वाला part आएगा ठीक चोले बेकाम करते हैं संग में करते ही चली क्या पहला बेश्ट the turnover of PQR limited is 120 lakh out of which 75% is on credit अब जो cash पे बेच दिया उससमें तो debtor आया है नहीं जो cash sales वो उससे debtor आया है नहीं तो इचैप्टर का relevance ही नहीं है relevance खाली credit till में आता है तो sale value आयेगा credit till का 120 का 75% 90 lakh तो भई मेरा sale value आया है 90 lakh मेरा variable cost क्या लगने वाला है 80% क्या चीज़ का sale का तो अगर सूचे उनको बनाते चले जाले sale value है 90 lakh और मेरा variable cost है 80% sale का तो 90 lakh 80% क्या होता है 72 lakh contribution आया वाय है 80 lakh चलो डन अब आगे मेरा credit terms दिया वाय है 2 by 10 net 30 trade period 30 दिन 10 दिन में पैसा दिये 2% discount मिलेगा on the current level of sale bad debt दिया है 1% company spend करता है 1,20,000 रुपया साल भर का on administering the credit sale इस cost में क्या आता है salary of staff who handle credit checking collection यानि ये उस staff का salary जो collection करता है यानि एक तरह का collection cost bad debt दिया है ये cash discount के लिए दिया है these are avoidable costs ये रूठीक मेरा past experience कहता है 60% of customers avail करता है cash discount और remaining customer pay करता है 6 दिन बाद तो भाई 60% तो 10 दिन में पैसा दे देगा बाकी 40% को देना किये था 30 दिन में और ये इंडिया है इंडिया में कोई एक और में देता नहीं है बाकी 40% लोग से मिलेगा 60 दिन बाद यानि कुछ पैसा मिलता है 10 दिन में कुछ मिलता है 60 दिन में मेरे को एक average चाहिए पर ये question का best part है average नहीं दिया तो मुझे आप average निकालना पड़ेगा question का last point अब debtor में मेरा जितना भी खर्चा लग रहा है उसके लिए मेरा में interest खोई गए अब उत्ता है मेरा debtor में जितना भी पैसा लगा इसको हम finance करते हैं in the ratio of 1 to 1 by a mix of bank borrowing and owned funds जैने मेरा जितना रुपया यहाँ पे block हो रहा है उसका आधा हम लेकर रहे हैं bank से बाकी आधा खुद का रुपया था जो bank से लेकर आए उस पे 15% दे रहा है जो खुद का रुपया था उस पे 14% खो रहे है जितना मेरा opportunity cost के लिए हम लोग total cost लेते थे आधा पे 15% जाएगा आधा पे 14% इसके basis में मुझे income statement बनाना है तो एक काम करें पहले contribution तक आयावा था minus करते हैं fix cost जो है या नहीं शॉट मेरा जीटी यहां तक आयावा है अब इसके बाद मेरे को minus करना है 4 गंदा गंदा खर्चा मेरा पहला कौन सा है bad debt कितना है bad debt मेरा bad debt दिया है 1% तो भई 90 लाग का sale इसका 1% होता है 95 मेरा अगला है collection cost प्लियर दिया वा था collection cost जो staff जो collection कर रहे है उनका salary एक लाग 20,000 तो collection cost है वे एक लाग 20,000 एक काम करें पहले minus cash discount कर लेके हैं वो easy होगा मेरा cash discount कितने percent आदमे लोग लिए 60% of customers avail करते हैं cash discount तो भई sale value था 90 लाग हर एक जना के discount नहीं मागा 90 लाग का 60% जानि अगर calculate करें 90 लाग का 60% वो आता है 54 लाग 54 लाग रुपीज पे discount देना है किस percent पे देना है दो percent तो 54 लाग का 2% निकालना है किता आने वाला है एक लाग आता है लाग आता है लाग माइनस करेंगे opportunity cost formula P into R into P P क्या है P में आएगा मेरा total cost variable cost is cost मिला कि जो 72 लाग रुपीज था पर भ्यान देना है जो 72 लाग रुपीज है यह आधा आधा है बैंक और खुद के पैसा से 72 लाग का 1 to 1 बैंक और खुद के पैसा से 72 लाग का आधा 36 लाग बैंक से लिए बाकि 36 लाग खुद का रुपया था बैंक वाले पे इंस्टेट है 15 खुद के रुपय पे है 14 परसेंट बैंक वाले पर 15 खुएंगे इसके रुपय पर 14 फुएंगे multiply करना है time period अब मिरा question उठता है time period क्या है time period दिया निए निकालना पड़ेगा भूता है 60 परसेंट आद्म लोग cash discount लिया मानने 10 दिन में दिया तो 10 दिन में 60% मिल गया और बाकि जितना भी remaining customer है वो लोग 7 दिन बाद दिया तो 60 दिन में remaining मानने बाकि 40% मिल गया average दे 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 ता बहुत अच्छा रहे ता average नहीं दिया हुआ है average निकालेंगे 60 का 10% 6 40 का 60% 24 progress मिला कराएगा 30 30 आ रहे ना तो देखना मेरा 30 देस के लिए interest होए 360 देस इन ए यर 30 बाइ 360 30 बाइ 360 तो अगर हम लोग calculate करें ये value आने वाला है AD 7000 आएगा दोनों मिलाके शायद आ जैसे माइनस करेंगे मिल जाएगा net profit आराम से बेट बेट की निकालते हैं और यानि अगर मेरे पास customers आज के दिन रहते हैं तो ये scenario था अब मेरा second parameter में क्या लिखावा है कि एक factoring form आया और आके बूलता हम आपके debtor को खरीद लेंगे अब वो agreement के अंदर में देखो structure क्या है वो reserve deduct करेगा 12% commission लेगा 4% interest minus करेगा 15% और guaranteed payment 25 दिन इसका मतलब क्या कि भाई इसे सोचो debtor अगर मेरे को पैसा देगा न वो कुछ दे रहा है 10 दिन में कुछ दे रहा है 60 दिन में पर factor के साथ वो कभी जोन नहीं करेगा factor एक independent institution है जो credit rating भी करता है तो उसको impress करने के लिए ताकि future में उसको अच्छा credit rating मिले वो हमेशे जल्दी से जल्दी पैसा देना चाहेगा तो factor को guarantee दियावा है कि भाई अगर factor को बेज दिये ना हम 25 दिनों में सर्टा देगे ज़िए factor को पैसा 25 दिन में मिल जाएगा तो interest भी खोएगा 25 दिन के लिए तो एक काम करें आप calculate करते factor कितना रुपिया देगा कैसे मिलेगा वो debtor ले रहा है 90 लाग का और उसमें कीज़ माइनस होने वाला है पहला हमेशा माइनस करता है PCI commission देखताँ PCI commission कितना है 4% तो 90 लाग का 4% निकालो कितना मरेगा तो पैसे साथ है आगला यह माइनस करता है reserve देखते हैं reserve कितना माइनस करने वाला है 12% तो 90 लाग का 12% calculate करना ही आएगा 10 लाग 80 लाग जानि लॉजिकली इसे पैसा देना चाहिए इतना इसे निकाल जाएँ इसे निकाल जाएँ 2 1 झाल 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 यह value calculate अगर हम दो करके देखेंगे यह आने वाला है 75,60,000 अब ध्यान देना जैसी 75,60,000 इसको देना है भाई यह तो देदेगा तुरंट पर इसको पैसा मिलेगा 25 दिन बाद तो यह क्या दूस करेगा इंटेस्ट यह आने वाला है 75,60,000 इंटू करेंगे इंट्रेस्ट यह वो है 15% कितने डिस्के रेट 25 तो और यह कैल्कुलेट करें यह शायद आएगा 78,750 अब अगर हमारे क्वेश्चन में देखें देखो क्या लिखावा है मिलेको डिसाइड करना है क्या इन हाउस मैनेजमेंट कंटिन्यू करना चाहिए यह फैक्टर को देदेना चाहिए अब इमाजिन कर अगर यह बाइचास इन हाउस करता तो यह चारो गंदा खर्चा उसका खुद का लगता पर अगर फैक्टर को देदेगा तो यह चारो बच जाएगा ना तो और चारों को मिलाकर देखे, तो मेरा कुल मिलाकर सेविंग्स कितना हुआ, मेरे को मिलेगा 90 प्लस 120 दो दस, प्लस 1,08,000 प्लस 87,000 जो आने वाला है 4,05,000 पर ये 4,05,000 बचाने के चकर में, इसका एक्स्टा कॉस्ट क्या लग जाएगा, एक फीस कमिशन, एक इंचेंस, य याने खर्चा लगेगा, ज्यादा पर सेविंग्स हुआ काम, तो अब्विस सवाथ है, फ्रैक्टर को बेचने का फायदा लहीं है, चुल यह था हमारे क्वेशन, हम लोग करते हमारा आगरी क्वेशन, जो क्वेशन नुबर 7 है, और क्वेशन नुबर 7 में एक फ्रैक्टर सेक्टर कंपनी, had just invested huge amount in its new expansion project, due to huge capital investment, the company is in need of additional rupees 1,50,000 in working capital immediately, the finance manager has determined the following three feasible sources of working capital funds, ज्याने ये कंपनी को चाहिए huge पैसा, उसके लिए, पैसा कहां से लेका रहा है, तीन option है, पहला bank loan लेले, या trade credit लेले, या factoring, last में जाके मिलको calculate करना है, on the basis of annual percentage cost, advice करो, कौन सा option इस company के लिए best है, साल में मालों तीन से start दें, तो रिखा किया है, companies bank will lend rupees 2,00,000 at 15%, ज्याने बैंक से जाकर लोन लेंगे 2,00,000 रुपे का, उसके interest rate है 15%, तो अई मेरा हर साल का खर्चा कितना लगेगा, 2,00,000 पर बैंक के खासियत है, अगर bank से लोन लेते है 2,00, तो sanction हो जाएगा 2,00,000 का, 2,00,000 पे interest लगने लगेगा, पर हम पूरा 2,00,000 रुपे यूज नहीं कर पाएगा, question में रिखा है 2,00,000 में से, 10% compensating balance रखना पड़ेगा, जो otherwise मेरे को रखना नहीं पड़ता, तो वह 2,00,000 का 10% मेरे को balance वहीं छोड़ना पड़ेगा, 2,00, का 10% क्या होता है, 20,000, तो 2,00,000 का sanction हुआ, 20,000 हम यूज करी नहीं सकता, जैने हम यूज कर कितना पाएंगे, 1,80,000, percentage के लिए इंटू 100 या आने वाला है, 16.67%, यह हम दो क्यों निकाले क्यों कि मेरे को annual percentage पाउस पे निकालना था, अब मेरा अगला है trade credit, अब ये थोड़ा सा समझने का है, the company has been offered credit terms from its major supplier of 3 by 30, net 90, इसका मतलब, 90 days है normal credit period, अगर 30 बिए पैसा दे, 3% discount मिलेगा, for purchasing raw material worth rupees 1 lakh per month, अगर हम raw material purchase करे, तो भाई हम चाहे तो 90 days मेरे को पैसा देना है, पर हम 30 बिए 3% का पाइदा है, तब ये को मेरे को निकालना है कि इस option में मेरा annual cost क्या एक और example को simple लखने के लिए ये मानते हैं cost है 100 रुपया, 100 रुपया का cost, 100 रुपया देना था, अगर भाईचास हम 30 days के अंदर में पैसा दे दे, तो मेरे को 3% discount मिलता है, तो 3% अगर discount मिलता है, तो भाई 3 रुपय का discount, तूरंथ हमको पैसा कितना देना पढ़ेगा, 100-390, जानि पना 3 रुपया का खर्चा है, supply review point ते सूचो, 3 रुपया का उसके लिए lost हो जाएगा, कितने को पाने के लिए 97 को पाने के लिए, उसको 3 रुपया discount देना पढ़ेगा, पर उसको पूरंथ रुपया मिलने वाला है 97, तो 3 रुपय का खर्चा है 97 को पाने के लिए, तो पैसा मिलना है, अगर हम 90 days में देते, तो उसको discount नहीं देना पढ़ता, तो supplier के point ते सूच के लिए 90 दिन में तो उसको anyway पैसा मिलना था, अगर 30 दिन में दे दिये, यानि 60 दिन अगर वो जल्दी पैसा पाया, तो उसका खर्चा इतना लग जाएगा, यानि ये जो खर्चा लग रहा है, वो कितने days के लिए लग रहा है, 60 days के लिए, 90 days में तो नॉर्मली मिलना ही था, अगर हम 30 दिन में दे दे, यानि अगर वो 60 दिन बचाने के चक्कर में भीया कई इतना खर्चा लग गया, तो ये जो cost लगा है, वो लगा है, 60 days बचाने के चकर में, मेरे को निक 0.56%. तीसरा पार्ट factoring है, factoring का जैसा हम लोग table बनाते हैं, हम लोग बना लेंगे, और निकालना कितना percent cost लगा, वो कैसे आएगा, factor में खर्चा क्या लगता है, TCI commission, less interest, divided by कितना amount पाने के लिए, पर्सेंट इस पार्ट में कुछ नया है नहीं, और इसी के साथ, हमारा ये वाला चैप्टर का दी कुछ रिविजन मेरा साथ होता है, आता है, चलो हम लोग साट करने वाले हमारा आज एक चैप्टर, working capital management के कुछ रिविजन के साथ, सबते मेले working capital management में देखा हम लोगों पार, इस पूरे पूरे चैप्टर का पढ़ने का मेरा objective क्या है, कि लेजसे हमारे company को, अपना normal day-to-day operation या working capital को manage करने के लिए, कुछ पैसा चाहिए, तब ये पैसा कितना चाहिए, ये साल के beginning में estimate करेगा, इसके लिए क्या करने वाला है, एक estimated balance sheet बनाएगा, कि वह अगले साल के day, अगले साल के end में, fix asset कितना लगेगा, अब सिंस मेरा fix is long term nature कहें, तो इसका पैसा आना चाहिए, long term liability से, equity share, preferential, capital, debenture, low, आगया पैसा, अब अगला ही estimate करेगा, अगले साल में current asset में कितना कितना पै PFG, मेरा अगला एगा cash and bank, मेरा अगला एगा prepaid, तो यह मेरा सारा का current asset अगले साल के आना चाहिए, इसको यह estimate करेगा, साल के beginning में, मालो यह आए वाए है 50, अब जो मेरा short term asset है, इसको finance करने वाला है, फोड़ा short term liability, जिसे हम दो क्या कहते है, current liability, मालो जो हमारा credit है, वो है 10 तो मेरा short term asset को कुछ पैसा finance किया short term liability, जो बाकी balance बच गया, उसको loan लाना पड़ेगा, यह chapter को पढ़ने का एक मातरो देश्य क्या है, ऐसे working capital को finance करने के लिए, कितनी रुपे का loan का जरत पड़ेगा, यानि यह क्या calculate करेगा current asset क्या होना चाहिए, minus करेगा current liability क्या होना चाहि कि मेरा next working capital requirement क्या है, उसने रुपे का loan लेकर आने वाला है, यानि chapter मेरे को क्या estimate करना है, हर एक line item of current asset and current liability, debtor क्या, raw material, WIP, SD का stock क्या, cash and bank क्या, prepaid expense क्या, creator क्या, outstanding wages क्या, outstanding overhead क्या, यह सब, चलब एक काम करते हैं, जानते हैं, मेरा working capital होता कितना तरीका क्या, देखते हैं, एक value, यानि सारे के सारे current asset को add कर दो, aggregate of current asset को हम लोग बोलते हैं, gross working capital, जो मेरा networking capital यह से क्या कहते हैं, current asset minus current liability, यानि the value of current asset over and above current liability, इसे मेरे क्या कहते हैं, net working capital, very easy, और जो मेरा working capital को calculate करने के लिए दो अप्रोच होता है, एक को बोलते हैं, total approach, tutorial approach के हम लोग क्या करते हैं, हम पहले एक लार बताते हैं, हम लोग क्या करते हैं, cause sheet बनाते हैं, यह cause sheet जो बना रहे हैं, estimated basis पे तो मिरा cost rate का पहले line के आता है raw material का एंजूम, second line के आता है direct wages, पीफ़र आता है direct equals, तीनों मिला के prime cost फिर add करते हैं factory overhead दिर को क्या मिलता है, factory and work cost फिर add करते हैं office admin overhead general nature या marketing nature का मानते है, अगला selling and distribution overhead क्या मिलता है, total cost add करते है profit क्या मिलता है, sale है कि इसको मिलोग बनाए cash cost approach के अब मेरा total approach और cash cost approach किया होता है, अब एक ही करके धीर धीर जानते है अब तब ते पहले हर एक line item को calculate करना सीखते है, मालू मालू मेरा raw material consumed है 60, मेरा direct wages है 10, prime cost आया 70 मालू मेरा factory overhead है 30, मिला कर आया 100 मेरा office overhead general nature का है 20, और यह 30 मिला कर आया 150, profit जोड़े 50, sale value आया 200 अब अगला मेरको calculate करना है हर एक line item current asset current liability का, तो मेरा current asset का पहले line item होता है raw material stock अब मेरा raw material stock का calculation करने के लिए मेरे को question में क्या देगा raw material का holding period आपके रिए कितना है यह question बताएगा बालो मेरा raw material का holding period है 1.5 months यारी मेरे को calculate करना है raw material stock अब तुम लोग मेरे को एक वाद सोचो और अपने हाँ सोच के बताओ अब जो मेरा raw material stock है मेरे को साथ भर on and average कितना maintain करना है यह cost share के किस line item पर depend करेगा कि मेरे को साथ भर में कितना raw material can consume करना है हम stock कितना रखेगा raw material का depend करता है कितना raw material साल में use करना है अगर जादा raw material use करेंगे stock जाबा रखो raw material कम use करेंगे stock कम रखो यानि मेरा raw material stock कितना होने वाला है वो depend करता है raw material consumed है यानि पता है मेरा raw material consumed साल भर में कितना देखेंगे divide करेंगे 365 65 या 52 या 12 और multiply कर देंगे raw material के holding की रचे done सो और हम लोग calculate करें इस question में तो मेरा raw material consumed है 60 आँ देखता है ये मेरा दियावा है month में तो divide करेंगे 12 से तो मेरे को क्या मिलेगा एक मेना में raw material कितना use होगा पर भाई हम लोग raw material stock रखते हैं मेना तक का जारी डेड मेना में जितना raw material use करने वाले है उसना stock पर पढ़ा रहेगा तो हम लोग ये calculate करेंगे ये value आने वाला है 7.5 तो मेरा raw material stock इसमे डिपेंड करता है raw material अगला है WIP stock अब WIP stock में थोड़ा धमिला होता है कि मेरा WIP वो portion of stock है इसमें काम स्टाट हुआ थोड़ा बहुत conversion cost लगा पर अभी तक पूरा convert हुआ नहीं है जो भी मेरा WIP stock है इसमें कुछ portion raw material का लग गया और कुछ portion worker लोग ने effort दे दिया machine कुछ चल गया और अभी तक पूरा नहीं हुआ वा है अब इसके लिए उस question को देना पड़ेगा दो बात पहला मेरा WIP का holding period है let's say one month और अगला ये WIP का DOC क्या है मेरा question उखता है DOC का मतलब क्या degree of preparation मालों मेरा question में लिखा है जो मेरा raw material है ये use किया गया है 80% और जो मेरा conversion cost है ये use किया गया है 60% और बैचास मेरा raw material conversion cost दोनों 100-100% हो जाता तर ये finish good बच जाता और भाई अभी तक मेरा ये 100-100% नहीं हुआ है 80 और 60 हुआ है इसलिए WIP stage में है तो मेरा question उखता है SAWIP का value कैसे मिलेगा भाई कैसे मिलेगा अब SAWIP में 2 खर्चा लगा एक raw material का portion लगा अगला conversion cost का लगा लगा मेरा साथ भर में raw material का खर्चा कितना लगा वो है इस अब मेरा कितना raw material लगावा है WIP के अंदर जो WIP का period से multiply किये into कर देंगे DOC तो रिगर इतना portion तो logical है कि मेरा WIP के अंदर में कितना खर्चा raw material का लगावा है पर भाई पूरा तो खर्चा लगा नहीं ये कुछ portion नहीं लगा होगा तो multiply करेंगे DOC से अब मेरा साथ भर में जितना भी conversion cost लगा इसको divide करेंगे 365 से 52 से इंटू करेंगे WIP के रगे जितने दिनों तक मेरा WIP स्टेज में रह गया उत्ते दिनों के अंदर में मेरा conversion cost कितना लगना चीए था पर मैं इसेंस ये WIP स्टेज में पूरा तो लगा नहीं तो इंटू क्या करेंगे degree of completion और मेरा अगला question उठते है conversion cost में क्या क्या आता है मेरा conversion cost में क्या आता है वो सारा खर्चा जो raw material को FG में convert करने में लगे उसमें क्या आने वाला है direct widgets direct expense and fact इंट इंट दन है चुन रही काम करेंग और जड़ा निकालते हैं मेरा raw material के इंजिम कितना था 60 अब अगर ये month में है तो divide करेंगे 12 इंट वन यानि 60 रुपया लग रहा है साल भर में तो एक मेरा में बाच और एक मेरा नहीं WP stage में रहता है यानि 5 लगना थी ये पर भाई अभी तक कितना लगा है 80% मने चार्ज अब मेरा conversion cost कितना लगा है जला देखो direct wages 10 लगा है factory rate 30 लगा है दोनों मिलाकर क्या लगा है 40 तो वही मेरा साल भर में लग रहा है 40 divided by 12 एक मैने का इंट वन इतना लगना चाहिए था पर अभी तक कितना लगा है मात पर 7% तो ये calculate करेंगे आएगा 2 तो चाहर प्रस दो मिलाकर कितना बन जाएगा 6 तो ये आए मेरा WIP stock तो ध्यान देना मेरा raw material stock depend करता है raw material consume पे मेरा WIP stock में 2 component है कुछ raw material consume तो conversion cost divided by 365, 50 to 12 into WIP का period पर सिंस ये WIP पूरा स्थर्ण नहीं हुआ तो इंटु करेंगे degree of competition लिए रहे हैं तक अब अगला बारी आता है FG stock मालो FG stock का holding period है 2 मेला मेरा अगला question रुकता है मेरा FG stock को हम लोग क्या चीज़ पर value करने वाले है अब दिए मेरा FG stock को क्या चीज़ पर value करने वाले है अपने हैं सोचों मेरा finance boost कहां बन रहा है और अगर FG में बन रहा है जैनि मेरा FG में जितना भी खर्चा लगा उस सारा का सारा खर्चा क्यों लगा से निज़ूट को बनाने के लिए और अगला मेरा question उपता है मेरा FG के अंदर में सारा का सारा खर्चा में क्या लगेगा material भी लगेगा worker काम भी करेंगे machine भी चलेगा जैसी सब को आइड करेंगे fact to your works cost तो मेरा को इसी पर value करना थे है तो रिखना मेरा ये किस पर depend करता है fact to your works cost और वापस है divided by 365, 62, 12 into FG का पीड़ और हम लोग अपने question दे calculate करें मेरा fact to your works cost is 100 divided by 12 एक मेहने का मिला यानि साथ भर में मेरा factory में खर्चा लगा 100 तो हर मेहना में लगता है 100 divided by 12 और FG दो मेहना की equivalent पड़ावा है तो इसका value आने वाला है 16.67 मिल गया FG मेरा अगला बार ही आता है debtor का अब मेरा जो debtor है यह obvious सावा ते किस पर depend करता है साथ भर की credit sale पर तो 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 मेरा साथ भर का credit sale अब sale गाली दियावा है दो से और question में कुछ है ना बोले मानेंगे पूरा credit पर यह हो सकते question बोल दे 80% credit में है 20% cash और बैचन कुछ ऐसा लिख दिया तो हम लोग किस पर value करेंगे credit sale पे अब मालो debtor का collection period है मालो वो है 3 months तो मेरा debtor किस पर depend करना चाहिए credit sale और divided by 365 या 52 या 12 into creditor का period मेरा साल भर का credit sale कितना उपर देखता 200 का sale मालो बुलाए 80% credit में बेचे तो 280% क्या होता है 160 और सिंस ये मेरा month में तो divide करेंगे 12 into 3 calculate करता ही आजाएगा 40 तो यह था current set का charline item cash and bank अगर रहा तो directly question में देदेगा और अगर बैचास पर मेरा prepaid खर्चा रहा तो माइट भी बताएगा example दे रहे हैं कि office overhead या मालो selling overhead half month का prepaid है prepayment करते हैं तो मेरा prepaid कितना हैगा साल भर में खर्चा करना है तीस divided by 12 एक मैने का और half month के रहे prepaid क्याएगा तो 60 sorry 30 divided by 12 into 0.5 prepaid expense बनके आ जाएगा current asset हो गया तो raw material stock को raw material consumed पर थी है wap stock में दो component आया raw material consumed and conversion cost अगला जो मेरा FGO बनता है फाक्टी में तो फाक्टी अवर्क प्रॉस्ट डेटर राये credit फिल्ट है अब एक छोटा सा बात है अगर बैचास हमारे question में degree of completion mention ना करें तो एक rule of thumb है और बैचास मेरा degree of completion mention ना करें तो में लोग हमेशा मानते हैं कि मेरा raw material लगा है पूरा कि शुरूर में मचीन में चला गया होगा और conversion cost आधा लगा आधा बचा है यानि सफ्क्ती बच्शन में कुछ ना बोले तो मेरा अगला है current liability अब मेरा current liability के अंदर में देखो main दोई item है मेरा पहला है creditor जो हमारा creditor है वो किस पर depend करता है credit purchase अब अगर वैचास हमारा purchase के बाले में अलग से कुछ ना बताए तुम लोग मानेंगे जितना raw material को use किया गया पूरा ही कुछ नहीं purchase किया तो में रुकिस पर calculate कर देगे consume पर technically इसका formula होता है credit purchase divided by 365 या 62 या 12 into credit का period मालो हमारा creditor का period दिया है 1.5 month तो वहीं मेरा purchase कितना है consumer माल लेंगे purchase कितना एगा 60 month में divide by 12 into 1.5 calculate turn a share 7.5 मेरा last में outstanding wages दे outstanding overhead अमालो wages का lakh period दिया है 1 month तो वहीं साल भर का wages लेंगे divided by 12 into 1 और मालो मेरा office over rate का lakh period दिया है 2 month तो साल भर का overhead लेंगे divided by 12 into 2 यह मेरा सारा क्या बन जाएगा outstanding cost तो जैसी सारे current set को add करेंगे मिला CA current library को add करेंगे CA minus CL क्या अब यहां पेना एक छोटा सा बात है अच्छा देखने सा बात लिखावें यह conversion क्या आता है कुछ ना बोले अब एक छोटा सा बात जो भी हम बताया है ना वह हम बताया है टोटल अप्रोच पर टोटल अप्रोच के अंदर में दो प्रॉब्लम है क्या प्रॉब्लम है कि दो मेरा factory over rate के अंदर में बहुत फर्चाता है इसमें मशीन का जो depreciation है वो भी जुड़ावा रगा है और अगर मशीन का depreciation जुड़ावा है तो ध्यान देना जह हम लोग WIP निकाले उसके conversion cost में factory over rate था depreciation जुड़ गया जो finish का calculate के उसमें factory या works cost था उसमें depreciation जुड़ गया जब debtor का value calculate के उस sale पे किये तो sale में सारा खर्चा आया depreciation जुड़ गया जैसी एक काम करेंगे ना तो दिको मेरा WIP stock में depreciation है FG में depreciation है debtor जब निकाले depreciation का element जुड़ा गया तो सारा value में depreciation है जिसके वाज़े से value थोड़ा बढ़ा गया जैनि लोन ज्यादा लेकर आएंगे और लोन उस चीज़ का लेकर आजएंगे जिसके लिए cash तहीए नहीं था यानि अगर बैसन कुछ mention ना करें हमेशा better method क्या होता है cash cost approach हमारे cash cost approach में मेरे को क्या करना है उस amount में मेरे को loan calculate करना है जो मेरा cash वे लगने वाला है और logically वही होना सीज़े तो यह मेरा loan कितना लगने वाला है जो मेरा cash वे लगने वाला है तो कुछ नहीं करना जब question करेंग खाली जब cash ये cost sheet बनाओ अगर depreciation जुड़ावा है इसमें उसको हटा दे खाली depreciation माइनस कर देना बाकि जैसे cost sheet बनाना बनाना अपने आप वो रेक्षिटाई होगी cash cost में और भैचास question में total approach बूले तब ये काम मत करना cash cost बूले तो ये काम करना question में method का नाम ही न बूले तो जो मंचे है method लगाना पर better approach हमेशा होता है cash cost depreciation हटा दे और एक और बात है मेरा एक और बात जब debtor को calculate कि हम लोग किये थे sale value के जिसमें profit जुड़ गया ज़िए जब loan लेकर आए हैं जब आज तक हम लोग debtor को value calculate किया करते थे sale value पे पर अगर cash cost लगाना है तो मेरको loan का value चाहिए और loan किस पे लगेगा जो मेरा cost लगता है वो भी cash में जब अगर बैचास cash cost रहे तो दो बदलाव प्राक्टी ओरेड में depreciation हटाना और debtor को sale पे value मत करना sale में profit खता कि जो total cost या cost of sale आया उसके value पर तो एकड़ा मेरा cash cost में क्या है depreciation will not be included in factory overhead and debtors को calculate करेंगे total cost एक्जाक्ट ये बात लिखावा है debtor में cash cost follow के है तो value करेंगे total cost एकड़ा लोजिकल बात खार अब एक और मालू मेरा आ गया current asset minus current liability networking capital अब मालू मेरा networking capital example देते हैं आता है पचास रुपे तो हम जाएंगे बाजार में bank के पास जाएंगे पचास रुपे लोन लोगा जाएंगे पर ध्यान देना ये है तो मेरा estimation अब जो estimation है ज़रू ही नहीं ज़्यादा लोने में दिक्रत के अब खालतों में ज़्यादा interest लगेगा तो profit के रुपता अगला अगर बाइचास हम लोग calculate के 50 पर सही माहिने में मेरे को मालो लगता था 55 55 रूपीज चाहिए था पर लेकर आए खाली 50 ये ज़्यादा dangerous situation है कारण के इस किनारी में मेरा क्या होने वाला है liquidity crunch अब इसी वज़े से ऐसा liquidity crunch ना हो मेरा business impaired ना हो तो जितना रुपे का मैंने estimation किया हम चाह करते हैं थोड़ा safety margin उसमें add करते हैं या थोड़ा contingency हम add करते हैं कि जितना मेरा estimation हो तो अगर मालनों गलत भी हो गया घरवराओ मत थोड़ा तो extra लेकर रहा हो extra लाने में बुरा ही नहीं है interest जाएगा जाने दे पैसा कम नहीं परवाची तो मालनों मेरा loan लियावा है estimation कियावा है 50 अब मालनों तोचर है कि मेरे को safety के लिए जा contingency के लिए 10% और तेही है तो मेरा जितना networking capital आया ना उसके 10% और add कर देंगे safety margin या contingency बूलके और 55 ता loan देखा रहेंगे अब exam के अंदर में एक और word use करेगा कि safety margin क्या होगा 10% of networking capital including that provision और भैशास का भी ऐसा mention कर दिया तो ज्यान देना 50 तक तो था add करेंगे safety margin या contingency ये question होगता है कितना आएगा 50 इंटू 10 divided by अब कुछ लोग के mind में आए एक तो 10 तो देखो ये कितना बन जाएगा 4.55 जाने मिला कर आएगा 54.55 अब सोच के लिए ये था 10% of networking capital including provision 10% of networking capital including provision मतलब इसका 10% calculate करके लिए होई आ रहा है बिल्कुल नहीं आ रहा है तो idealistically ये 10 by 110 नहीं 10 by 90 होना चुँए कारण क्या ये मेरे को 10% लाना है इस value का तो अगर ये value 100 है तो इसका 10% मतलब 10 तो ये value क्या बचेएगा 100 minus 10 90 तो अगर ये 90 के बराबरे को उसका value क्या आएगा calculate करना ये share आएगा 5.56 ये मिलेगा 55.56 अब चाओ तो calculate करें इसका 10% exact हो आएगा तो घबराओ मत जब तुम्हों कर रहा होगा खुछ जवान लोग रहेंगे जो 10 by 110 करेंगे तो ये होना चेए 10 by 90 चलो ये था अब देखेए पूरे chapter के अदर मेंना तीन बात था तो पहला हम लोग estimation of networking capital जान लिए अब अगले एक topic आएगा new company का new company में क्या change आएगा हम बताते हैं उसके बाद एक आएगा change number of shift का और operating cycle जो है ये already cash management में cover किया है तो इसको हम लोग यहापर वापस के अलब से करेंगे हम बताते हैं मेरा new capital के अंदर में क्या बदलाब आएगा जान देना यह जो कौशीट हम बनाया हथा ने तुन लोग के चुभा क्यों नहीं किया है यह जो कौशीट बनाए इस कौशीट के अंदर में सोचो हम और existing company है तो opening closing दोनों होगा और अगर दोनों होगा question में कुछ ना बूले हम लोग मानते हैं evenly हुआ तो opening closing सेम होगा और अगर बैचा सेम होगा तो imagine को रो फाक्ट्री ओरेट के बाद add करे opening less करे closing same value के साथ पतलब एक यह बात है बिला फाक्ट्री ओस कोश्ट के बाद add करे opening fg less करे closing गाएगा cogs दूर से में तो एक ही बात है और consumed क्या होता है opening plus purchase minus closing opening closing से माने इसलिए purchase और consume से इसलिए creator को purchase से value कर देए पर वही अगर बैचास question में लिखा रहा है यह company का पहला पहला साल है पहली पहली बार है जासे अगर लिखा रहे है यह नया नया company है तब यह question रुखता है नया company में भी क्या opening closing stock से मराएगा कैसे हो सकता है और नया company का पहला साल है तो भाई और closing stock तो रहेगा तब उस scenario में मुझे detailed cost sheet बनाना पड़ेगा opening closing दोनों हटाने से काम नहीं बनेगा और नया company है नया project है पहला साल है तो भाई raw material consume कैसे आएगा opening तो 0 है purchase माइनस closing raw material consume consume पता है जो मेरा raw material का stock है देखाम लोगो calculate करना आता है वो लिखेंगे back calculation करके purchase में लेगे और creator भी इस purchase में वालू करेगे मेरा direct wages add करते ही प्राइम प्रॉस्ट आएगा add करेंगे factory unit फिर एड उपनिंग ड़ो एपी नहीं होगा प्र पहला साल है पर भाई माइनस closing ड़ो एपी दो होगा calculation कैसे करेंगे questions खुद बता देगा मिल गया factory work cost add opening FG रहेगा नहीं पहला साल है माइनस करेंगे closing FG closing FG हम लोग हमेशा calculate करेंगे factory work cost को यह दिया रहेगा मालोग 50 unit का 50 unit बनाया closing में रहे गया पास उसका वालू किया और आगे सब कुछ रहेगा तो या गर बैशास हमारा नया company का पहला साल आए तो दिखो पॉशिट ऐसा बनेगा तो रा मटीरियो तेंजिन के ऊपर में purchase minus FG closing कैसे निकालते है यह formula तुम लोगों पता ही था रा मटीरियो फ्रॉप का निकालेंगे back calculation करेंगे direct wages आया प्राइम cost तर पहुंच गए factory work cost minus करेंगे closing लग रहेगा factory work cost less करेंगे closing FG, EOGS, बाकि दोनों अब एक और मेरा raw material stock WIP stock FG stock AIOVा है तो जो working capital का table बनाएंगे यह तीनों value exact यहां से copy हो जाएगा अब एक MPBF बोलने concept है MPBF के maximum permissible bank finance as per tundan committee यानि जितना भी अगर भाईचास हमारा एक company bank के पास जाए loan लेने के लिए तो जितना मूँख खोल के मांगे पूरा मत दे लो इसके दो काम यह मांगना आ जाएगा मांगने के लिए पूरा नहीं जेंगे हम दो चार्ट करेंगे तंडन में कहा भाई थोड़ा पैसा काटके दे तो मालों current asset है 100 रुपया current liability है 20 रुपया तो मांगने के लिए पहुचा है 80 अब मेरा पहला method यहां पर तीन method है method 123 मेरा पहला method क्या होता है जितना मेरा networking capital requirement है bank बुलेगा इस value का 25% तुम लेकर आओ कहई और long term से तो 80 का 25% क्या होता है 20 तो बाती जो 60 है वो का maximum permissible bank perhaps और यह रहेगा जो सबसे premium company है उसके लिए तुम दो लिए 25% अपतर मन से माल लिए नहीं यह टेंडन का बुला हुआ है विरा नहीं अब अगला मेरा method 2 तो और खतरदा यह होता है सबते बढ़िया company के लिए जो financially बढ़ा अच्छा है जो उससे थोड़ा गंदा company है उसमें लगता है method 2 वो क्या होता है current asset है store इस current asset का 25 परसेंट लेकर ओं लॉंग तो यहां पर पहले 80 का 25 परसेंट था यहां पर 100 का 25 परसेंट पच्छेंट बचा पच्छा करता माइनस करेंगे current liability 20 तो देखो यह क्या बन जाएगा sequence समझ रहा है CA-CL-25 यहां पर CA-25 अब अगला method है current asset 100 इसमें minus करो core current asset तुम में बोलेगा यह core current asset क्या होता है यह वो current asset है जो भली नाम का current asset है पर एक bare minimum current asset तुम इरको solve रखना पड़ेगा इसे कहते है permanent working capital कि इतना कम से कम cash salver रखो जो raw material stock है वो safety stock minimum stock कम से कम सालबर रखो debtor कम से कम सालबर पड़ा रहेगा तो imagine करो जो सालबर ही पड़ा रहेगा और कई सालों तक पड़ा रहेगा और short term थो लोंग term है तो bank बोलते हैं वो पैसा में देंगे बिए long term से लेकिया मालू मेरा core credit asset कितना example question में देंगा मालू 30 बचा सब्सक्राइब जो 70 बचा बूलता है इसका 25 परसेंट भी तुम long term से लेकर रहा तो 70 का 25 परसेंट काल्कुलेट करना ये कितना आ जाएगा 17.5 बचा 52.5 अब तो 52.5 है उसमें कुछ तो current diabetes finance करी रहे है तुमारे को 20 माइनस करो कितना आ जाएगा 32.5 जैने विचारा company पहुंचा था इत्ती मांगने के लिए पहले method में 60 तो दिया अगले method में 55 तो दिया तीसरे method में तो पूरा उड़ा दिया इत्ती मांगने पहुंचा पकड़ाय 32.5 है तो यह हमारा तीन method है इंपी बीएफ एस पर टेंडन का में दन है चुलो यह काम करें चेंज इन नमर और शुक करते हैं बाद में पहले फढ़ा फढ़ा हम लुक करते हैं इसके बेसे से किसकुछ चुलो फटाकते करते हैं question number 1 आ दिखा हमारे question 1 में क्या है the following information has been extracted from the records of a company देखो सबसे पहले दियावे मेरा रूपी पर unit ठीक अदिखो मेरा हर एक unit का cost दियावे raw material, direct labor, overhead मेरा total cost profit add करके selling price अदिखना मेरा दुनिया भर का adjustment दियावा है और last में लिखावे मेरा company साल भर में कितना unit बनाया है 144 खाले एक चीज़ को चेक कर लो क्या कहीं पे भी लिखावे है new company या new business या new project या first year और ऐसा कुछ ही नहीं लिखावे है मतलब ये एक normal question है तो normal question में like थोड़ा simple होता है तो बस पहले कौशिक ठावर भंग से बनाना एक unit में है 45 तो 144,000 में क्या आएगा 144,000 into 45 या I think आएगा 64,80,000 वेरा direct labor एक unit में है 20 तो 144,000 में क्या आएगा 144,000 into 20 ये कितना आए वाला है 28,80,000 मिला के prime cost मेरा overhead के बारे में कुछ ना बोले मानेंगे factly overhead एक unit का 40 तो 144,000 का 144,000 का 144,000 कितना आएगा तो 37,000,000 देखना ये क्या मिल जाएगा factly works cost और भाइचास मेरा इस question के अंदर में आगे में office overhead या selling overhead होता तो ज़रूर add करते दो मिलता total cost पर वो नहीं दिया में मतलब यहीं क्या बन गया है total cost अब भूल से भी add profit still मत करदा तो question में कुछ ना बोले हम लोग क्या लगाते हैं cash cost तो अगर इस सब को हम लोग add करें 1512, 4x0 अब एक बात अगर वाईचास हमारे question में bracket में including depreciation भूलता let's say including depreciation 5 अब देखो मेरा यहां पर दिया वे है raw material का stock WIP का FG का outstanding wages outstanding goal and outstanding creditors freighter यह सब कुछ cash cash इसके ले बना पे working capital टेगा टेटेबल कैसा बनेगा सब से बने करेंट अब एक करेंट असे detail column में current liability detail column में और CA का total बहार, CA का total बहार let's work in capital चोड़े काम करें फड़ा फड़ा हम दो calculation करना start करते हैं मेरा पहला मेरा raw material are in stock on an average for two months देखना, मेरा raw material stock का period दियावाय है दो महना मेरा raw material stock का दियावाय है दो महना मेरा raw material stock याद करना कौशी पर किस line item पर depend करता है raw material consume तो पहला लिखते हैं raw material stock साल भर में raw material consume भी कितना है 64,80,000 divided by 12 into 2 तो अगर आप लोग करोगे तो ये आने वाला है 10,80,000 लिए रहे? और मेरा point नमर 2 पे लिखा है the material are in process the material are in process the material are in process बने WIP WIP का period दिया है 4 week और degree of completion दिया है 50% ये नी बोलग material का है 50% या conversion cost का मानेंगे दोडों का तो निकालते हैं WIP stock तो इसके मेरा 2 component आएगा एक raw material का घ्रूम्ड आएगा कितना है भाई? 64,80,000 divide करेंगे 62 तो कि मेरा WIP period दिया है weeks में इतना लगना चाहिए पर लगा है 50% ठीके ना? अब अगला है मेरा conversion cost उसमेंगा 28,80,000 प्लस 57,60,000 ये शायर आएगा 86,40,000 ये मेरा आने वाला है 86,40,000 divided by 52 into 4 का 50% ये ये आएगा 581,528 ये ना? मेरा तीसरा है FG stock अब FG stock के लिए लिखावा है 1 month अध्यान दिरा मेरा FG कहाँ पर रहता है? factory में और अगर ये रहता है factory में तो factory में जितना खर्चा लगा उसको अब्जिक्चे पर रहता है इस पर वाल्यू करेंगे factory आवर्स कॉस्ट ये इतना है तो चलो निकालते हैं as we stock divide by 12 into it मेरा याने वाला है 12,7,000 अब आगे लिखा है time lag in payment of wages and overhead 1 and a half week जानि wages और overhead को pay करने में हम लोग ने time lag किया delay किया यानि current liability outstanding wages and outstanding overhead कहाईगा आवाने नहाँ पीक माला 1.5 वीच तो लिखने है outstanding wages किस पर depend करेगा साल भर का wages जो है 28,80,000 divided by 52 into 1.5 मेरा अगला है outstanding overhead मेरा depend करेगा साल भर के overhead पर 57,60,000 2-2 divided by 52 into 1.5, मेरा पहला रेगा 8,3,0,17, मेरा उस्ता रेगा देटर से पैसा मिलने में दो मेने का देड़ी है और एक बात देखो लिखावा है यहां पॉइंट नंबर साथ में 20% of output is sold against cash, यानि sale का 20% cash में होता है, मतलब 80% credit में, और बैचा से आपे cash cost नहीं लगाते, तो जो sale value आता उसका 80% लेते, अब cash cost लगा रहे हैं, तो total cost जो आया उसका 80% लेंगे, कि जितना मेरा total खर्चा लगा, उसका 20% तो cash में बेचे तो रहे हैं, पर जो बेचे credit बेचे 80% है, तो मेरा debtor का value आने वाला है, जितना total cost है, उसका 80%, और debtor का period का है 2 मेना, divided by 12, इंति 2, जियाएगा 2, 0, 1, 6, 000, चलो है add debtor, अब आगे बुलता है credit allowed by supplier is one month, supplier का मतलब क्या होता है, creditor, creditor को calculate करना चाहिए ये purchase पे, पर अगर purchase अलग से mention ना करें, लोग मानेंगे जितना raw materials के उतना ही purchase की है, इसका है one month, वो creditor निकालते हैं, 64,80,000, divided by 52 into 1, 1 month है, divided by 12 into 1, 5,040,000. अब आगे बुलते मेरे company को cash balance रखना है 1,00,000, चलो cash रखना है 1,00,000. क्वेशन खताम, और आंते current asset का total निकालना घर में, current liability निकालना घर में, एक वार current asset आ गया, minus करेंगे current liability, इसी का नाम क्या होता है, networking चाहिए. दाने यहां तक, चलो हमारा पहला question खराम करते है, question number 2. चाह लिखा है question 2. मेरा ESS limited sell करता है goods at a gross profit of 25%. Considering depreciation as part of cost of production. यानि depreciation को cost का part माना है, तब जाके GP कमाया है, 25% अब मेरा annual figures are as below, अब दिखानी figure में क्या लिखा है, sale किया 2 मेने के credit में 18,00,000. ये 2 मेने का credit किसका दियावाए है, debtor का, ये sale के साथ है. मेरा raw material consume दियावाए है 45,00, credit का credit दिया है, मेरा wages paid दिया 3,60,000, एक मेने का year होता है. अगला line बड़ा काम का line है, manufacturing expenses outstanding at the end of the year, 40,000, और bracket में बोलता है cash expenses are paid one month in a year. यानि ये जो मेरा DIY current liability पर मिलकुछ ये साल भर का manufacturing over rate कितना हैगा? अब दिखो मेरा outstanding manufacturing over rate दिया है 40,000, और outstanding हो रहता है एक मेने का. यानि ये खर्चा एक मेने का है, तो साल भर के लिए एका 40,000 into 12. ये पहला तरीका. ये अगला तरीका क्या था? Outstanding manufacturing expense कैसे मिलता? साल भर का manufacturing expense divided by 12 into lakh three day one. मेरा outstanding का balance दिया है, 40,000 value put करो, तो manufacturing expense के एका 40,000 into 12, 4,000, 80,000. और best part है bracket में लिखावा है, ये cash expense है, यानिकर depreciation इस पर जुड़ावा भी था, वो अपने आप पर्चुता है. तो मेरा manufacturing expense साची राएगा 4,80,000. मेरा total administrative expense दियावा है, बुलता है paid as above. total खर्चा दियावा है पर pay करते हैं जैसे उपर करते हैं यानि one month in area. मेरा sales promotion expenses total दियावा है साथ थार और कॉमा देखे मुलता है pay करते है quarterly in advance, advance मने prepaid. मेरा company एक मैने का रखता है raw material stock, एक मैने का hedge stock और आगे cash रखता है 1,00,000,15% safety margin चाहिए, बताओ working capital requirement का आएगा on cash for business. अगला इन भूँत प्यारा line है एक जोर डबले पहले बनाते cost sheet और calculation करता है सरा line है. चुलो फड़ावर बनाते cost sheet मेरा पहले लेना हैगा raw material प्यंजूम. मेरा raw material प्यंजूम दिया है 450, सीधा लिखते है 450, मेरा direct wages दिया है 360, यह दुनों मिलाकर आएगा prime cost क्यों आने वाला है 8,30, ठीक. विर एक और prime cost आ गया फिर prime cost क्यों मेरको add करना है manufacturing overhead यह factory overhead, जो कितना दियावाय है, एक मैने का था 40, तो साल भर का 4.80, अब आगे administration selling expense add करना है 120 and 60, जोने मिलाकर आएगा total cost जो आने वाला है 14,70, सिंस हमारे question में cash cost है तो add profit यह भूर से भी मत कर देगा, तो शित खताम, निकालना है CA and CA, चले काम करें बाज़े में निकालते हैं CA, CA कितना आएगा? तो यह लास्ट परको पड़े, मेरा कब्ती रखता है 1 month stock each of raw material and FG, मेरा raw material stock है 1 month, तो धन दिना मेरा raw material stock किसी पर calculate करते raw material consume, जो है 4.50, एक मेने का चाहिए तो डिवाइड बारा इंटू एक या एक अगा 37.500, मेरा WAP को बूलते है एग्नोर कर दो बहुत अच्छा बात है, अगला मेरा FG है 1 month, ध्यान देना मेरा फिरेज कुछ कहां पर बनता है FACTIV में, तो उमको किस पर value करना चाहिए FACTIV or COST, जो कितना है 12.90,000, divided by 12 into 8 या निवाला है 12,500, एक लाग 7,500, एक लाग 7,500, एक लाग 7,500, एक लाग 7,500, मेरा 15% सेटी मार्जिनाइड करता है, वो जब C ये माइनस C ये लाएगा, उसमें जो value आएगा उसका 15% जोड़ेंगे, अब हर एक लाइन के देखो बाजी में ब्रैकेट में तुछ किस लिखा लाए, सेल किये 2 महने का क्रेजिट, बने डेटर है 2 महना, और डेटर हम लोग जेनरली काल्कुलेट करते हैं क्रेजिट सेल, पर cash cost में निकालते हैं total cost, और माल लों लिखता है इसका 20% cash में बेचे तो इसका 20% भी निकालते हैं, कुछ ना बोले मालेंगे पूरा क्रेजिट से, तो हम लोग डेटर निकालने वाले हैं, 14,70,000 divided by 12 into 2, तो 14,70,000 वाले इसके जो आने वाला है 2,40,000 अब आगे लिखावाए है, supplier से 2 मेहने का credit मिला, यानि creator का है 2 मेहना, चलो current library, आज मेरा creator है इसको हम लोग calculation हमेशा करते हैं, purchase pay पर अगर purchase अलग से ना बुले, मानेंगे जितना रूम मसीरी उसकिया, पूरा का पूरा purchase की है, 45,45 लागवाए है 12 into 2, जाएगा 75,000, अब आगे मेरा wages में लिखावा है monthly in arier, यानि एक मेहने का arier है, तो मेरे को क्या मिलने वाला outstanding wages, कैसे मेलेगा साल भर का wages, 37,000, divided है 12, 1 मेहना के लिए into 1, 35, मेरा next time में लिखावा है manufacturing expenses outstanding, तो यह outstanding value दिया है, सिधा current WD में लिख देना के तना एगा 40,000, मेरा administration expense के बाद में बूलता है paid as above, यानि इसका भी one month in arier है, तो यह एक लाग 20,000 है साल भर का, यह एगा 10,000, आज यह मेरा sales promotion expense से बूलता है pay करते है quarter lien advance, एक quarter का advance में लिए मने, तीन मेने का advance लिए, यह मेरा कहा जाने वाला है free pay, साल भर का 60,000 था, एक मेने के लिए divide by 12, और एक quarter का advance दिए, मतलब तीन मेने का advance दिए, यह आने वाला है इंटी 3, कितना मिल जाएगा पंग्रा, question खतम, CA निकालते हैं, CL निकालते हैं, यह आएगा पांच लाग पांच हजार, यह आएगा 1,55,000, तो मेरा net working capital आजाएगा, A-B 3,50,000, जाने मेरा estimation है 3,50,000 का, पर ध्यान देना इसमें 15% safety margin के लिए extra चाहिए, तो आएड करेंगे safety margin, 3,50,000 का 15% यह आएगा 40,500, यह आएगा 4,25,000, वेर इजी, अब एक काम करते हैं, आप करते हैं दो तिन, अच्छा अच्छा question, करते हैं question number 3, अब मेरा question number 3 एक बड़ा typical question है, यहाँ पे हम लोग cost sheet नहीं बना पाएंगे, बिना cost sheet किये हम लोगों को question करना है, यह एक बात्र working capital के typical question है, यहाँ बिना cost sheet बना है मेरे को question करना पड़ाईगा, तो दिखते क्या है, चा लिखा हुए the management of MNP Limited, is planning to expand the business, and consult you to prepare an estimated working capital requirements, the records of the company reveal the following annual information, जभी क्या नी किया है, पहला दूसे नहीं पता चला जगे जबेल क्या है। के सेल कि यह दो तरीका का है, एक Domestic मैने भारत में बीचा है, 100 मैने के credit मैं और एक-int ce pop क्यहिए मतला स्विदेश में में बीचा, 10 मैने के credit मैं और जब विदेश सेल का credit period है एक मेना और export वाले का है तीन मेना यानि जब debtor हम लोग calculate करेंगे और question में कुछ ना बूले cash cost भी करना है और अगर cash cost भी करना है तो मेरे को दोनों का अलग-अलग cost पता होना चाहिए domestic वाले का cost कितना लगा export वाले का कितना लगा तो यहां पे पता है कोशिर बना के फाइदा ही नहीं है यहां पे कुछ और तरीका से करना पड़ेगा वो क्या तरीका रहेगा तोस्ते हैं बाद रहे अब आगे देखो मेरा raw material का दियावा है इतना खर्चा wages का दिया है लाग पिरिड पता है manufacturing expense का लाग पिरिड पता है admin का लाग पिरिड पता है sales promotion expense quarter में advance में दिये tax चार वार में देना है जिसमें से एक installment अगले साल देंगे तो liability मेरा जाएगा मेरा GP दियावा है 20% ignore WIP and depreciation थांकियों सो मच मेरा raw material stock रहेगा एक मैने का cash रखेगा दो लाग पचास हजार और overdraft limit रहेगा 75,000 जो यह यूज में किया जैने loan आयवा है पर उतना ही पड़ा है तो current liability मेरा जाएगा इसके वाद safety margin से यह 12% निकालना मेरा तो वाकिन जापर जाएगा तो यहाँ पर बिना cost sheet बनाए एक काम करते हैं CACL जितना calculate कर पाए कर देगा ट्राइ कर देगा नाम देखो समझाएगा ना material में इतना लिखा है suppliers दो मेहना तो सिधा stator निकालेंगे इस पर मेरा wages दिया वै इतना और लाक ट्रेड आधा मेहना सिधा outstanding wages निकालेंगे इसको खाली दो चीज़ बाद में निकालेंगे एक debtor और एक FG का stock बात की पूरा question हो गया मेरा debtor और FG stock का कैसे आएगा वो एक special treatment है जो हम दो कुछ दिर में जाने तब तक बाखी calculation करें समझ मैंना कि दो यहाँ पे cost sheet क्यों नहीं मन पा रहा है कि मेरा दो तरह का debtor है दोनों का credit period अलग है तो दोनों का total cost भी अलग से यह है पर सारा cost एक ही दिया हुआ था तो एक typical question है यहाँ पे बिना costing बनाया है हमने वो question करदा है चलो एक इत करके पढ़ते है पहला दो लाइन बाद में करेंगे debtor को अब मेरा supplier का मतलब होता है creditor उसका दू महने का credit है और यह किस पर calculate करते है raw material purchase पे purchase ना बूले तो मालने के जितना raw material युज़वा उसने ही purchase का यह आएगा एक पचास ठीक अब आगे रेको मेरा लिखा है lag in payment of wages half month साल भर का wages पता है 720, lag period है half month तो 750 by 12 into half यह calculate करना 30 से जारा जाएगा है है हाफ पर साइब आए ठीक और मेरा अगला है lag in payment of manufacturing एक पर ब्रैकेट में दिखें खाली cash वाला इक खर्चा है तो 10 तक 80,000 वह बारह इंट हुए या जागा श्यार नाइंटी थाउडन मेरा अगला है lag in payment of admin expense एक मेना तो 240 by 12 into 1 या जागा 20,000 मेरा sales promotion expense pay करते है quarterly in advance या एक quarter का advance में दे रहे है एक quarter मतलब क्या तीन नहीं का advance दे रहे है और अगर advance दे रहे है तो मेरा जाने के चाहिए current asset में prepaid sales promotion महालूल chapter रही है बस खाली गिना चिना रोटन धंगा adjustment है पूरी chapter रहे है कितना आएगा एक पचास divided दिवार रहे है इंटो 3 या एगा 37,500 अब अगला उत्तर tax को pay करना है चार installment में जिसमें एक installment अगले साल call करता है जैनि चार में तीन installment तो जो pay हो गया वो तो लाइबिती में जाना नहीं है जो एक अगले साल pay करना है पर भाई उत्खा तो इस साल का वो current liability में जाएगा तो ये क्या करेंगे दो लाइब पच्छे साजार देना है चार installment में तो एक installment का value कितना वो मेरा चला जाएगा current liability में तो tax table निकलते हैं कि दो लाइब पच्छे साजार डिवाइड बाई चार इंटू एक यह आएगा 5550 अब आगे जीपी का क्या का में दिखते हैं और मेरा company एक मैने का स्टॉक रखता है राउ मटीड का तो जांदेना जो मेरा राउ मटीड करता है राउ मटीड का इंजून पता है कितना है भाई नौलाक रबाराइग जाने वाला है 75 और एक मैंने का रखता है FG के अंदर में FG के लिए FACTIV WORKS टाहिए तो कॉशिट बनाएं नहीं देखते हैं एक मिनिट बाद अब आगे बोलता है यह belief करता है in keeping 2,53,000 available to it cash 2,50,000 पढ़ा है cash and bank वो रखेगा आपने पास including overdraft limit of 75,000 जैने loan लिया थे 75,000 तो cash and bank 75,000 बढ़ गया और इस loan को use ने की है तो वो 85 रह गया और loan 75 भी रह गया तो मेरा bank वो रख आप 75,000 बढ़ लास्ट में margin जोड़ना है यानि खाली तीन चीज़ चीज़ रही है debtor domestic card debtor export and question इसे जाए अब देखो एक question में जहमेला क्या है sale value दोने को देखो दोनों का दियावाए है और GP दियावाए है 20% और export वाले को 10% below domestic price based है तो अगर सोच के देखा जाए domestic और export का sale value पहले वाले में 24 लाख है और जो export किये वो 10 लाख 80,000 का किये पर वो 10% below domestic price किये यानि यह 90% के बराबर है और अगर यह 90 के बराबर है तो उसका true worth कितरा था this by 90 into 100 आएगा 12 लाख यानि 12 लाख रुप एगा चीज़ है जिसमें 10% discount भी है एक लाख 20 तो बेचे हैं इसको 10,80,000 लाख ठीक है ना वाई sales worth को पर इतना ही था और मेरे question में दिया वह जीपी is 20% याद करना ratio को जीपी अगर 20% है तो जीपी क्या होता है sale minus COGS अगर जीपी 20% है इसका automatic मतलबे COGS क्या है 80% तो जो भी sale value है उसका 80% COGS है तो COGS अगर calculate करें 24 लाख 80% किपना आएगा 1920 और 12 लाख 80% 950 आया COGS अब याद करना मेरा COGS में सारा खर्चा automatic ली आ चुका है पर COGS के बाद एक आखरी ओरेड को add करते है selling and distribution और admin के बारे में कुछ ना बोलो उसको marketing nature का मानते हैं तो वो भी उसके बाद आएगा अब COGS में सब कुछ आ चुका होगा except admin and selling and distribution और ये दोनों मिलाकर कितना है 390 अब जो 390 लगा वो खाली domestic है खाली export के लिए तो नहीं दोनों के लगा था तो मिरेको दोनों में बाट रहा पड़ेगा तो admin और selling दोनों मिलाकर 390 है दोनों में बाट रहा है कैसे बाटे कुछ ना बूले हम दों मानेंगे जिस रेशियो में COGS था उसी रेशियो में खरक्या लगा होगा तो 24,90,20,9,60 का रेशियो आता है 2,21 तो 390 को भी बाट देंगे 2,21 के रेशियो के रेशियो बाटता है कितना आएगा 2,60,60 और 1,30 यह मिलेगा 21,80 यह मिलेगा 10,90 यह मिलेगा 10,90 यह आगया तो जब देटर को वाल्यू करना है वो मिलेग किस पर करते हैं टोटल कॉस्ट यह तो दोमस्टिक के लिए इतना एक्सपोर्ट के लिए इतना तो देटर एक काम करें फटाक से निकालते हैं डेटर दोमस्टिक में क्याएगा कितना है 21,80,000 डिवाइड बारा और देखता है मेरा दोमस्टिक के लिए क्रेट पीरिड क्या था बन लाइट जाएगा 181,057, साही है रहा मेरे एक्सपोर्ट के लिए क्या आने वाला है जरा देखता है एक्सपोर्ट का टूटल कॉस्ट है 10,90,000 डिवाइड बारा और देखता है मेरे एक्सपोर्ट के लिए क्रेट पीरिड क्या चल रहा है तीन मेहना तो इन्टू कर देंगे यह आ जाएगा 272,500 शायद अब एक मात्र चीज बसता है HG स्टॉक, HG स्टॉक क्या भी जब बूलता है एक मेने का स्टॉक रहेगा अब यकीन मानो यह जो चीज है इसी फे HG स्टॉक वैल्यू करता है तो भी बूले हैं फैक्ट्री कोष्ट पे करते थे अब याद करो फैक्ट्री या वर्स कोष्ट के बाद हम लोग अगला क्या लिखते हैं Office औरे तो यह तो फैक्ट्री वर्स कोष्ट कोष्ट है तो फैक मिला कर 28,80,000 divided by 12 into 8 जाने वाला है 2,40,000 मिला कर आएगा CA, मिला कर आएगा CL, CA माइनस CA आएगा networking capital, लास्ने 60 मार्जिनाट कर देना मिलको मिल जाएगा total value तो फैक्ट्री क्वेश्टन का दो जेश्टन भहुत छा था एक debtor और एक हमारा एक जी stop चले एक काम करते हैं, अब हम दोग सीरे एक बड़ा अच्छा question करते है, question 4, 5, I think new company का है, वो करते हैं, बाद में question 6, बाद में करते हैं, question 7 और 8, पहले 8 करते हैं, पहले 8 एक बाद में करते हैं, तो एक काम करें, जल्दी से बनाते हैं, cost sheet, मेरा पहला raw material पर एक लाग पचास थार यूनित पर, पहले वाले में लगेगा raw material consumed, x का 45 लाग, y का लगेगा 10 लाग पचास थार, z का लगेगा 9 लाग, मिलाकर लगने वाला है 64 लाग पर फीज, सही रहे हैं तक, मेरा direct wages है, पच्छिस रुपया पर उनिट, टेक लाग पचास थार इंटो पच्छिस रुपया थारी 7 लाग पर फी, जाने मेरा prime cost आया वाँ है, एक करोड दो लाग, ठीक है आता, मेरा manufacturing and admin overhead excluding depreciation है 20, अगर manufacturing के साथ admin को जोड़ा है, मतलब यह admin पक्का इन नेचर और प्रोडक्शन है, अगर दो ले 20 तो एक लाग पचास दर इंटो 20 कितना आएगा 30 लाग, अगर जान देना, depreciation को मेरा को इसका पार्ट नहीं बनाना, cash cost ही इग्नोर कर, मिलको सीरा मिलेगा 50 लाग पचास दर इंटो 15 लाग पचास, अब एक काम करते हैं, लाइन बे लाइन जहां जाया है, वह ही पे-पास में काल्कुलेशन करते हैं, और टेबल फेबल आराम से बैट के बनाते हैं, पहला जिता है, पहला जिता है, raw material are purchased from different supplier, leading to different credit period, यानि मेरा अच्छा निकालने में आएगा काम creditor, x का 2 मेना है, y का 1 मेना z का half one, यानि एगर creditor calculate करें पहले वाले में, तो 45 लाग divided by 12 into 2, calculate करके दिखने ही आएगा 7 लाग प्रकुल, तो मेरा creditor x में आएगा है 7 लाग प्रकुल, मेरा y के अंदर में है, 10,50,000 divided by 12 into 2, जाने वाला है 87,500, मेरा z में half one, तो बाई 9 लाग divided by 12 into half, ये आएगा 37,500, calculation check कर लेना, main concept समझेगा, पहला part done, अब एक काम करतें, point number B को करतें, एक मिनेट बाद पहले point number C, x is required to be stored for two months and other material for one month, ये मेरा क्या दिया वाया है raw material stock, raw material stock x के लिए 2 मेना है, 45 लाग बाई 12 into 2, 7,00,000,000, and other material के लिए 1 month है, तो this by 12 into 1, 87,500, और Z के लिए divided by 12 into 1, 75,000, तो ये मेरा आए वाया है raw material stock, storage का दिये न, आए मेरा अगला है FG stock एक महना है, FG कहां बनता है, factory में किस cost पे value करेंगे, factory आपर work cost, 132.5 times 0, divide by 12 into 1, जा जाएगा 11,00,000, अला आगे बता है 25% of total sale is on cash, and remaining on credit, total sale का 25% cash में है, मतला credit में 75%, और debtor को period दिया गया है 2 मेना, अब अगर बैचास हमारे cash cost नहीं होता है, तो total sale का 75% नहीं है, पर cash cost है तो total sale का नहीं, total cost का 75% लेंगे, यह मेरा आने वाला है, 15454 times 0, का 75% और इसका period दिया है 2, तो divided by 12 into 2, जाने वाला है, 1931, 250 शायद, अब आगे बुलता है, average time in lag in payment of all overhead is 1 month, तो मेरा outstanding overhead आएगा 1 month, all overhead में यह 1 है और एक यह 2 है, तो 30 लाक और 22 लाक पचास, मिला कर 52,50,000, divided by 12 into 1, यह 4, 37,500, outstanding overhead, और half month दिया है labor में, यह यहानि मेरा outstanding wages आने वाला है labor का half month, तो साल भर का wages दे 37,50, by 12 into half, यह यहाएगा 150, 60, 50, नेरा cash balance दिये 8 lakh, तीदा लिखेंगे cash balance 8 lakh, तो question बहुत easy था, खाली एक मातर ढखन का line है, point number 2, चाल इखावा है, production cycle is of half month, आँ मेरा production cycle का मतलब होता है, production होने में half month लगता है, और जिस दौरान production हो रहा है, उस दौरान वो ना raw material stock में है, ना FG बना है, वो कौन से stage में पढ़ा रहे गया है, WIP stage, यानि WIP का period है half month, अब आगे लिखावा है degree of completion, put a production process require full unit of X and Y in the beginning of production, यानि ऐसे WIP के अंदर में मेरा raw material X और Y का full unit लग गया, यानि मेरा degree of completion क्या दियावा है material का, and conversion cost का, और material में भी 3 है, XYZ, पूलता है, X के अंदर में 100% है, Y के में भी full unit लग गया मतलब 100% है, Z is required only to the extent of half unit in beginning, and the remaining half unit is needed at a uniform rate during the production process, यानि Z के लिए बूलता है कि, आधा लग गया है beginning में मने 50%, और जो remaining आधा है, वो uniformly लग रहा है पूरा production के दौराद, तो 50 तो लगी गया, और remaining 50 में कुछ तो लगा है during production, अब remaining 50 का कितना लगा ना बुले, तो मानेंगे 50%, यानि शुरू में 50 लग गया, remaining 50 का 50% और मने 25, 50 और 25 मिला करके आएगा, 75%, और conversion cost के बारे में कुछ ना बुले, 50%, तो ये एक मातर adjustment था जिसकी के लिए ये वाला question की है, तो अर सोचो हम दोग WIP stock निकाले, तो कैसे आएगा, हम खाली WIP का calculation कर रहा है, ये जो raw material है 45,00, divided by 12 into 1, और लगाय फूल उनित बने 100%, एक सागे है, मेरा वाई मेरे को कितना है, 10,50,000, और दिवाइद बारा इंटु 0.5, लगाय फूल उनित बने 100%, मेरा जेट के अंदर में 9,00, डिवाइद बाई 12 into 0.5, पर लगा है 75%, 50% लग गया, शुरू में रिवेनिक 50 का, कुछ नि लगा है, कुछ न बोले, अधा लगा है यानि 25, अगला conversion cost में कियाएगा, direct wages और fact you rate मिला कर, 67,50, divided by 12 into 0.5, पर पचास परस्ट, जैसी चारू को आट करेंगे, मिलको क्या मिलेगा, WIT stock, आराम से घर में बैटे के, निकालते रहना, तो मिलों स्टाट करते हमारा अगला question, नाइस question, अब अगला question तो और नाइस question, क्या लिखा है question no. 7 में, इस फॉलिंग अनुल प्रिगर्स रिलेट तो manufacturing entity, मेरा सेल वाल्यू दियावा है, एक मैने के क्रेजिट में रूपीज 84,00, मेरा रा माटियू परसेंट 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 क्या होता है, मेरा दिर्ट विजिस दियावाय है, बारा लाख जिसका लाख परिट दिया है, 15 देज मतलब हाफ मन, यानि प्राइम कॉस्त आएवाय है, 62,00, मेरा कैश पानिफेक्ट्रेंट इस दिया है, 3,00, यानि मेरा प्रेक्ट कॉस्त आएवाय है, 65,00, मेरा दिर्ट प्रेक्ट कॉस्त आएवाय है, 2,00, यानि मेरा टूटल कॉस्त आएवाय है, 67,00, अब आगे बोता है, क्रेइटर का टाइम ब्लाट पीरिड है, 3 मेहना, परचेस पे निकालेंगे, मेरा कैश मैनिफेक्ट्ट्रिंग रहे है, अब आडविनिस्ट्रेशन एक्स्पेस, इसका वन माचे नरियार, very easy, सारा जो जहमिला है, वो हैं हमारे next पैरा में, तो ये काम करते हैं, उपर में जो लॉल्लीपॉप इंफोमेशन हों कर लेते हैं, लास्ट पैरा में जहमिला ही जहमिला है, एक काम करें, पड़ाफट की ये निकालते हैं, और पैरे फर्स्ट पैरा, सेल दिया है, एक मैना क्रेडिट, मने डेटर का पीरिड, डेटर किस पे निकालना चाहिए, डेटर किस पे निकालना चाहिए, पर कैश फोस्ट में टोटल पॉस्ट है, तो 67,80,000, बाइबार इंटरूट, ये आएगा 565, अब आगे मेरा मटीरल केंजरेक्शन के ब्रैक्ट में कुछ है नहीं, मेरा वेज़ का लाइक पीरिट दिया वाय है 15 दिन, मने हाफ मन्थ, तो आउस्टार्डिंग वेज़ निकालेंगे 12 लागते, जाएगा 50 दिन, अब मेरा कैश मैनिफेक्ट्रिंग एक्स्पेंस और अड्मिनिस्टेशन के बारे में लिखा हुआ है, आर पेड वन मन्थ एन अरिया है, तो आउस्टार्डिंग मानिफाक्ट्रिंग एक्स्पेंस वन मन्थ आ, आउस्टार्डिंग एड्मिन वन मन्थ आ, कितना है, तीन लाख और दो चालिस, बाई बारा इंटी एट, यह आएगा पच्छेस थार, यह आएगा पीशे थार, अब अब अगे होते हैं क्रेड़िटर, एक्स्टेंट थी मन्स ट्रेडिट फॉर पेमेंट, प्रेड़िटर का कैकुलेशन करना है पच्छेस पे मेंशन ना करें, निकालेंगे राउ मटीव के जूर पे, पचास लाग चालिस इंटर बाई बारा इंटी एटी एटी एगा 12,60, तो इजी अज़्जेस्मेंट सारा डण, अब दो-तेर अज़्जेस्मेंट बड़ा अच्छा अच्छा है, क्याज़ ज़रा देखे, पहला, मेरा कंप्टी मेंटेन करता है, इस टॉक ऑफ राउ मटीडियल, ज्यानि राउ मटीडियल स्टॉक, इक्वल टू EOQ, अब योख्यो का फॉर्मुला क्या होता था, यह हम लोग FMA नहीं कॉस्ट में पढ़ते थे, और इसका फॉर्मुला क्या था, रूट ओवर 2AO दिवाइड बाइट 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 जहां पर हमारा एक क्या है, अनुल रॉक्वार्मिट अफ रॉम मटीडियल, यह नहीं तरह का इंट्रेस्ट दियावा है, जो एक्जाम्पल होता है क्यारिंग कॉस्ट का, यह दियावा है C, पर जब भी क्यारिंग कॉस्ट रहेगा, परसिंटेज में मल्टिप्वाई होना चाहिए कॉस्ट पर यूनिट पर, अब लोचा यह है, और यह होता है मेरा कितना कॉंटिटी है रॉम मटिप्वाई है यहां पर कॉंटिटी नहीं दियावा है, वैल्यू दियावा है, सब क्वेश्ट रुप्वाई है क्या करें, अब यहां पर करना क्या पड़ेगा, एक वार के लिए हम लोग अज्यूम करें, यहां पर क्या रॉम मटिप्वार का रें, जो मेंचे आज़ सुम कर लो, लेक्स से मानते है एक रुप्या तो वैए पचास लाग चालेश हजार रुप्या लगा और हर एक कदाम यहां लेड़ से 10 रुप्या, हर एक कादाम 10 रुपया है जाने कितना कॉंटिटी आओगा 5,4,000 और नीचे में क्याएगा 10 रुपय का 15 परसे तो में रुपय एक वैली मिल जाएगा अतुलो रहे हैं और हम 100 माने तो क्या 3,000 सर आएगा और हम 1 रुपय माने तो क्या 3,000 सर आएगा एक रुपय माने तो 50,4,000 ही पढ़ा रहे जाएगा और यहाँ पर एक का 15 परसेट आएगा याने यहाँ पर जो कॉस्ट पर रिड़ है न उसके कुछ अजूम करके फिर आगे क्यूस्चन आगे बढ़ा जा पड़ेगा तो अभर हम लोग निकाले तो यह बैले चुपना आजाएगा रूट ओवर टू इंटु पचास का का 40,000 इंटु 100 हम एक रुपय मानके चल रहे डिवाइड बाई एक का 15 परसेट यह कैल्कुलेट करना ही आएगा 81976 पर अगर चाहेड 10 रुपया मान सकता था तो जैसी 10 रुपया मानता यहाँ पर डिवाइड हो जाता 10 रुपय से और यहाँ पर 10 रुपय का 15 परसेट निकालते अंसर से मानता अब अगला देखो क्या लिखा हुआ है अगर अगर लिखा है और इस कैश विद्वाइड तो चाहेड रखते है क्यारिंग कॉस्ट देखो मेरा दिया वहाँ इंटरस टेट 15 परसेंट और वैसे भी पर यू रुपय पर निकालना होता है तो एक रुपय का 15 परसेंट बने 0.15 अब एच यह एनुर्ट रुपयामेट अफ कैश को पे करते हैं mid-banking से और बाकी सारा खर्चा को पे करते हैं केश के अगा कि यदिक हाँ बैंक से भिज्पयओ करते हैं कैश मेरा हटा cash से क्या देएगे वेइस manufacturing expense admin expense जैसी तीनों को जोड़ेंगे मिरेको क्या मिलने वाला है annual requirement of cash तो मिला annual requirement of cash तीनों मिला कर देखो क्या आने वाला है 12 प्रस 3 15 प्रस 2,40, 17,40,000 तो cash आएगा root over 2 into 17,40,000 into transaction cost कितना है 10 रुपया और नीचे में 1 का 15% कि calculate करना ये शायद आएगा 15235 mind blowing question exam में आए मज़ा आजाए मैं चाहूंगे आए question है mcq में और mcq में आए question है part 1 calculate raw materials part 2 calculate cash part 3 calculate debtor part 4 calculate दिने से तो एक आए चाही चाही है part 5 calculate दिने से तो एक आए चाही चाही है last प्रस 2 लिखावा है मेरा जी एक मेने का रखना है अब FG टेब जी फालती चीज़े आराम से में जाएगा जो मेरा जी stock किसमें करता है कहां बनता है factory में तो factory hours cost कितना है 65.40 by bar into जाएगा 5.45 मिला के C A मिला के C L C A minus C L जाएगा जाएगा और last प्रस 2 मार्जिन जरूर एट कर देना अपने मार्क साथ safety रखने के लिए तो इसे के साथ हमारा question भी होता है ख़ता है ख़ता है आप लोग फड़ा फट करते हैं हमारा दो question new company का new company में हर तीज रहेगा सेम खाले एक बाद को ज्यान देना opening stock रहेगा zero losing stock आएगा क्यारी जो cost sheet बनेगा उस फ़ड़ा detail cost sheet बनने वाला है चुलो फड़ा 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 करें चुलो बहुकान करते हैं फड़ा फड़ा question number 4 और 5 पहले सलटाते हैं पहले कर लेते हैं question number 5 question 5 का पहला line में ही एक super important word है जो question को ठोड़ा change करता है क्या रिखावा है a newly formed company अगर यह पहला साल है यानि हमारा जो कॉशीट बनेगा इसके नदर में ओपनिंग स्टॉक जीरूर रहेगा पर क्लोजिंग रहेगा तो ओपनिंग क्लोजिंग दोलों को उड़ा मत देगा क्या लिखा है हम लोग एस्टिमेट करते है मेरा एक लाग चारहजार कंप्लीटेड उनिट अफ प्रोडक्शन हुगा मतला प्तनेश बूर्ट प्लस चारहजार उनिट कहां पर पढ़ा रह जाएगा डवड़ यानि मेरा सारा खर्चा कुछ एबजी करने लगेगा कुछ इब मेरा राम मतीर्स टॉक दिया है चार वीक कंप्रचिन वमा मेरा डवलड़ इपका दिया है 50% कंप्रीट हुआ है इन रिस्पेक्ट अफ कंवर्जन कोफ और मतीर्स कोई कर दिया गया है स्टार्टिंग में मने पूरा जा चुका है यानि डवलड़ इपका डिग्री ऑफ मेरा इजिस टॉक पढ़ा रहे गए 8000 उनिट का मेरा क्रेड़िटर का है चार वीक डेटर का है आठ वीक आउस्टेंडिंग वेज़ गेड़ वीक क्रेड़िट करना मेरे क्रोशिंग अब एक काम करें फड़ा फट पहले बनाते है कॉशीट पर ध्यान देना ये पहला साल अब इसका कॉशीट का फॉर्माट कैसा रहेगा देखें जड़ा अब मेरा पहला नहीं होता है रॉम मेटीरियू पर ये कैसे मिलेगा ओपनिंग प्ल लिकर 0 मत लिखा सीधा स्टार्ट करेंगे पर्टेस के साथ माइनस करेंगे क्लोशिंग रॉम माटीरियू क्या में लेगा रॉम माटीरियू कैसे आएगा बड़ा ब्यूटिफुल क्वेस्टिन होता है इसका मेरा रॉम माटीरियू कैसे आएगा एक यूनिट में लगता है 80, बै कितना unit बनाए थे FG का 1.4 WAP का 4, तो FG में खर्चा क्या लगा होगा, 1.4000 into 80 इतना लगा है FG के लिए पर खर्चा कुछ WAP के लिए भी लगा होगा और मेरा WAP का कितना unit बनाए 4000, खर्चा क्या लगीगा 4000 into 80, पर लगा कितना है material में 100% यानि पूरा 4000 का 80 का 100% तुद धान देना ये खर्चा है FG का yellow वाला, ये खर्चा है WAP का blue वाला मेरा सेकेंड लगा अब अगला है मेरा direct wages मेरा direct wages एक unit का 30 है खर्चा FG, WAP दोनों में लगा है FG में कितना लगा है 1,4,000 into 30 और WAP में कितना लगा 4000 into 30 लगना चाहिए पर लगा कितना है conversion cost 50% wages भी conversion cost आपाच होता है ये मेरा आएगा 31,80,000 चाहिए मेरा के prime cost आपाच है 11,82, 4 times 0 अब मेरा prime cost आपाच मेरे को आइड करना है overhead वह है रुपी 60 पर unit अब मेरा overhead भी fringe goods में भी लगा होगा WAP में भी लगा होगा तो 1,4,000 into 60 plus 4,000 into 60 लगना चाहिए पर लगा खाली 50% है तो देखो ये सारा खर्चा FG में लग रहा है ये सारा खर्चा WAP में लग रहा है और ये हम लोग मिला कर देखेंगे अब मेरा फैक्टी हो रेड़ के बाद मेरे को आड़ करना चाहिए उपने WAP भाई पहला साल है नोट पॉसिबल माइनस करना है क्लोजिंग WAP लेस करेंगे अब तुमने वो लेगा क्लोजिंग WAP का वैल्यू किज़र है जैसे ये वाले पोर्शन को जोडेंगे मुझे क्लोजिंग WAP का वैल्यू मिल जाएगा तो और हम लोगे calculate करेंगे value आ जाएगा ये वाला portion आएगा 3,20,000, ये वाला portion आएगा 6,000, ये वाला portion आएगा 1,20,000, मिला कर आएगा 5,00, खिक, minus करते मिलेगा fact, या फिर works, cost, this plus this minus this, 1,7,6,8,4,0, अब imagine करो ये जो मेरा खर्चा था, ये FG, WP, दोनों का था, और इसमें से WP minus कर दिये, बलब ये जो cost बचा, वो खाली FG का बचा, अब ये जो cost बचा, ये खाली FG का बचा, और FG का कितना unit बना रहे थे, 1,4,000, पर बाद में बोलता है, closing stock में कितना पड़ा रहे गया, 8,000, जैनले इसके बाद मिर को add करना है, opening FG जो है नहीं, minus करना है closing FG कैसे मिलेगा, 1,7,6,8,4,0 लगा है, 1,4,000 लिए मिलेगा, मेरा closing stock कितना रहे गया, 8,000, तो 8,000 का वाली कितना, यह वाली आएगा, 13,70,000, यह मिलेगा, 162,4,0, COGS, और बाइचास, office, admin, selling and distribution होता, जरूर add करते हैं, पर भाई नहीं है, तो यह ही क्या मिल जाएगा, total cost, और total cost किया, that profit sale, नहीं करते हैं, अब देखना, मेरा पूरा cost यह बन गया, पर पहला दो लाइंग सूना सूना चल दा है, यह सूने पन को पूरा करें, मेरा raw material का stock calculate करना है, किस पर depend करता है, raw material consume, तो यह कैसे आएगा, raw material consume by 86,40, और divided by, देखो raw material stock के लिए 4 जीग दिया वैं, तो divided by 52 into 4, जाएगा, डबल 64615, अब जब back calculation करेंगे, माइनस माइनस नहीं, प्लस हो जाएगा, तो जैसी प्लस करेंगे, यह value मिरे को मिलेगा, 9304615, अब मिरे को working capital का table बना रहा है, जाने पूरे chapter में complication खाली एक जगा आता है, जब मेरा पहला पहला साल रहे, अब मेरा cross sheet कैसे बनेगा, current asset का पहला line raw material stock, फिर से निकालने मत बैठ जाना, अल्ड़ी निकालावाय है, अल्ड़ी मेरा निकालावाय है, फिर से निकालने मत बैठ जाना, अल्ड़ी मेरा निकालावाय है, मत प्रतीन नंबर, debtor, creditors, wages, और cash, DIY, जो मेरा creditor है, वो चार वीक है, creditor ध्यान देना किस में निकालेंगे, purchase और purchase इस question में अलगते पता है, तो 9304615, और divide करेंगे 52 into 4, जैगा 615, और 715740, मेरा अगला निकालना है, debtor को 8 पीक है, और debtor के बारे में कुछ ना बोले, cash cost, इसमें निकालेंगे, total cost पे, 16240, divide by 52 into 8, यहाँ, 251077, 2510769, और मेरा lag in payment of wages है, 1 and a half week, तो outstanding wages आएगा देड़ वीख के लिए, तो भाई, साल भर का wages 31,18, divided by 52 into 1.5, यहाँ, 91731, और लाश्में cash दिआवा है, 25,000, cash दिआवा है, 25,000, CA मिल गया, CA मिल गया, CA मिल गया, CA माने, CA Networking Capital, तो यह था हमारा new company का question, चुले, मेरा अगला question है, question number 4, अब देखेंगे, question 4 में कह, क्या लिखाव है, PQ Limited, a company, newly commencing business, जैसी वर्ड आता है, मेरे को detailed cost sheet बनाना है, जापे open stock कुछ नहीं आएगा, पर closing stock आएगा, has the other mentioned projected profit loss account, देखो, sale value दियावा है, 210, COGS दियावा है, sale minus COGS GP, COGS में admin selling नहीं होता है, वो लग से दियावा है, EBT, minus tax EAT, अब आगे मुलता है, मेरा COGS has been derived as under, COGS कितना है, 153 has been derived as under, अब यह COGS कैसा है, raw material consumed, मेरा wages और manufacturing expense को add किया, depreciation को add किया, मिला कराया एक सब्सक्तर, minus किया stock of finished goods, जो बुलता है 10% था जो बनाया है, नहीं दिखा, जितना भी unit stock का 10% नहीं दिखा, तो process पर दस पर से बागे रहा है, अब मजा है हमारा अग्रा लगी, क्या मूलता है, जितना भी मेरा खर्चा दियावा है, यह खाली finished goods का दियावा है, इसमें WIP नहीं जोड़ा है, जबकि खर्चा में तो FG और WIP दोनों आना चाहिए, यह पिछले question में देखो ना, FG का भी लेते थे, WIP का भी लेते थे, पर यहां वक्त इस question में, only FG का खर्चा दियावा है, WIP जोड़ना पड़ेगा, अब आगे बोलता है, goods equal to 15% of years production, यानि पूरे साल भन में जितना unit बनाए, उसका 15% will be in process, यानि जितना FG बनता है, उसका 15% WIP में रहेगा, तो जितना खर्चा FG में लगा, उसका 15% WIP का होना चाहिए, पर मेना question रुपता है, 15% WIP का होना चाहिए, तो कौन सा WIP में पूरा खर्चा लग जाता है, लगेगा तो थोड़ा भूती, अब आगे बोलता है, जिस WIP में material लग गया full, पर other expense लगा है, तो और हम लोग इस question को सोचे, तो मेरा ये खर्चा लगावा है, MP का, WIP का लगानियद निकालना पड़ेगा, कैसे मिलेगा, 15% of production WIP का होना चाहिए, तो खर्चा भी 84,000 का 15% WIP का होना चाहिए, इसका लगना चाहिए था, पर मेरा question रुकता है, इसमें material लगा कितना है, पूरा, मनें stoppers, मेरा जो अधार expense है, वो मात पर 40% लगा है, तो जो मेरा wages है, उसका भी 15% WIP का होना चाहिए था, पर मेरा खर्चा क्या लगा है, इसका 40% अब मेरा depreciation, भई कोई काम का नहीं है, मेरे को cash cost चाहिए, ज़र एगर cost sheet को सोचो, तो cost sheet के अंदर में, ज़र मेरा पहला लगना है गा raw material consumed, this plus this आएगा, मेरा wages manufacturing मेला के this plus this आएगा, depreciation नहीं आएगा, आगे बोलता है, मेरा raw material कितना रखते हैं, 2 months consumption, और बाकिताब लॉलीपॉट, ज़र इस cost sheet को अगर वापस धन से दोह रहा है, तो मेरा नया company है, तो पहला raw material consume रोता है, opening plus purchase minus closing, opening मत लिखना, पहला साल है, शुराद करेंगे purchase, minus closing raw material के आएगा, raw material consume, अगर मेरा raw material consume में material, FG के लिए लगा था, 84, पर WIP के लिए कितना लगेगा, 84,000 का 15%, 12,600 का 100%, 12,600, मिलाके 96,600, साहिए, मेरा wages और manufacturing overhead मिला कर, DIY 60 to 500, इतना लगा है FG के लिए, मेरा WIP के लिए क्या लगेगा, 60 to 500 का 15% लगना चाहिए, पर लगा तो भईया, खाली 40% है उतका, तो अगर हम बोगे calculate करेंगे लिए आ जाएगा, 3750, मिलाके 96,250, तो इतना मेरा raw material के लिए आया, direct wages आया, prime cost, add हो गया manufacturing overhead, अब इसके रइड करना है, opening WIP पहला साल not possible, minus करना है equation WIP, question उतना है, WIP का वैली कैसे मिलेगा, देखो ये दोनों HB का था, ये दोनों WIP का था, तो जैसे WIP के खर्चा को add करेंगे, WIP का वैली मिल जाएगा, ये आड करके देखना, ये आएगा 16350, तो क्या मिलेगा, fact P या फिर, what's cost, ये आड करके देखने, ये आएगा 146500, this plus this minus this, अब मेरा factory worst cost के अद आड करना है, opening FG नहीं है, minus करना है closing FG, मेरा closing FG देखो कितना है, question में देखो stock of FG दियावा था, 17,000 के 10% बूर्ट नहीं बिक्ता था, पर उस से में value किया गया था, एक सब्सर पर, जिसमें definition जुड़ावा है, पर idealistically मेरा को तो इस पर value करना थी है, इस से दस portion निकालना कितना हैगा, 14650, minus करके ये आने वाला है, 131850, COGS, मेरा COGS के अदर को आड करना है, मेरा आख़ी overhead, admin और selling, equation में admin और selling दियावा है, 14 और 13 मिलाटर, 17000, तो पहीं मेरा total cost आने वाला है, 168850, add profit केर करना मत, क्योगी cash cost follow कर रहे हैं, अदर मेरा जो पहला दो लाइं सोना सोना ता, उसे पूरा करते हैं, देखे मेरा raw material stock, depend करता है raw material का जूट से, मेरा raw material stock कितना लिखावा है, equal to 2 months consumption, so divide by 12 into 2, ये बन जाएगा 14100, जैसी back calculation परेंगे, minus minus से 1 plus हो जाएगा, तो ये बनने वाला है, ये बनने वर्किंग कापिल का टेबल, अब यू कंपनी में कोश्टीट अच्छा होता है, वर्किंग कापिल का टेबल, लॉलिपॉप होता है, CA में पहला लाइं, raw material stock, अल्रेडी निकालावा है, सूला इस्टो, मेरा अगला है WIP stock, अल्रेडी निकालावा है, सूला इस्टो, मेरा तीसरा है FG stock, अल्रेडी निकालावा है, 146.50, में तो जहमेलाग खताम, अब आगे लाश्ट पैरा में, आवरेज टाइम लागिन पेमिट अफ आल एक्सपेंसेश वन मन्थ, तो करेंट लाइबरेडी में सारे का वन मन्थ है, तो सारे में कौन कोन आया, दिए वो raw material वाला तो creator होता है, बास ही खर्चा क्या है, एक यह, यह closing, डब यह closing एज़ी और एक यह, तो मेरा उस्टेंडि इस्टो, में आएगा this plus this, 266.250 प्लस 37,000, 9.250, divided by 12, और इसका लाक्टि रिट क्या दियावा है, 11, यह आएगा double, 771, आज यो मेरा supplier है, यानि creator, इसका 1.5 मंस credit है, तो वैए creator depend करता है, पर्चेश, और इस तरह के question में पर्चेश पता चलता है, तो 1.270, divided by 12, into 1.5, यह आएगा 1.4, 0, 888, अब आगे होता है, sale 20% cash में है, मतलब 80% credit में, और उसका credit period है 2 मेना, तो भाई हम लोग debtor निकालेंगे, पहले sale का 80% होता, पर इस तरह के question में, total cost का 80%, so 1.5, 880 का 80%, divided by 12, और sale credit क्या है, 2.5, यह कितना आएगा, 2.1, 1, 8, 0, यह income tax पर लाईना में एक मिनटें बताता है, मेरा company 8,000 रुपया रखता है cash में, cash में आज़ा 8,000, बागी question में कुछ नहीं है, अब अस्थालीक income tax पर लाईन पढ़ते हैं, और question खरा, चार एक है, 70% of income tax will be paid in advance in quarterly installment, तो यह हमेरे को income tax साल भर में देना कितना है, अब होता है 70% हम लोग देंगे advance में quarterly installment में, तो 10,000 का 70% क्या होता है, 7,000 advance tax है, quarterly installment में, तो advance tax आएगा, साल भर में देए 7,000, quarterly installment में advance देते हैं, यानि एक quarter का advance देए, यानि की में नहीं का, divided by 12 into 3, जाएगा 1750 शायद, 7,000 advance tax दिये, divided by 12, और एक quarter का advance दिये मतलब इंतिज 2, अब यहाँ पे जहमेला खतम नहीं है, 10,000 total tax देना था, जिस्टे एडवांस tax दियावाए है, 7,000, ज्यानि अभी भी देना कितना बचाव है, 3,000 यो मेरा current liability होना चाहिए, तो provision for tax, मेरा आजाएगा 3,000, CAI, CLI, माइनस करेंगे ने टोर्किं कापिटल, last में 10% provision जोड़ देगा, तो यह वाला question भी एक fantastic question था, करते हमारा, अब एक आखरी topic, आज पर एक आखरी question, फिर उसके आदे एक नेया topic आएगा, change in number of shift, चलो, फिलाल के लिए एक बड़ा independent topic है, इसका ना, इस question का किसी भी concept के साथ के लिना देना जीने, बस एक misleading question है, जो हम लोग को आना के लिए, बड़ अच्छा question है दिखते हैं, मेरा अगले साल में fixed asset और current liability का value क्या होने वाला है, वो estimate करके दिया हुआ है, यह मेरा fixed asset है, यह मेरा current liability है, मेरा estimated sale and EVIT depend on current asset investment, particularly inventory and book debt money debt, ज्यान का बात, the financial controller of company is examining the following alternate working capital policy, आँ मेरा working capital policy कुल मेरा कर तीन है, conservative, moderate, aggressive, तीनों में current asset क्या रहेगा, तीनों में sale value क्या आएगा, तीनों में EVIT क्या आएगा, दियावा है, एक वार question यहां तक पड़े, पिर आगे मेरा आता है financing policy, देखो दो policy, एक working capital policy, एक financing policy, investment इसके basis पे, और second part है, financing for each policy इसके basis पे, तो क्यों ना एक काम करें, पहले working capital investment वाले को सल्टाते हैं, फिर सल्टे है financial, या मेरे को हर एक policy का निकालना है net working capital, मेरा net working capital क्या होता है, CA-CA, एक निकालना है current ratio, CA-CL, एक निकालना है rate of return, यानि कितना percent return कमाएं, तो रेको वह या इन तीनों के अंदर में profitability तो बस एक ही column बताता है, current asset profit नहीं बताता, sale profit नहीं बताता, EBIT profit बताता, तो मेरे को यहापी क्या निकालना है, rate of return, कितना EBIT कमाएं, total पैसा लगाते, total पैसा में क्या लगएगा, aggressive, conservative, moderate, और aggressive, ऐसी calculation हो जाएगा, current asset देखो तीनों में पता है, minus करना है current liability, और current liability दो एक ही fix किया हुए, तो जैसी minus करेंगे 2.34 सब में, पहला पार्ट लोग ख़ता, तो अगर आप लोग रोग काल्कुलेट करें, 4.5 minus 2.34, 3.16, 3.90 minus 2.34, 1.56, 2.6 minus 2.24, 0.26, very easy, 0.26, पहला पार्ट दन, और इसेड पार्ट पे, calculate करना है, EVIT divided by total asset into 4, EBIT तीनों में पता है, divide करना है total asset, total asset कैसे आएगा, fixed asset वो तो देखो, सब में सेम है, plus current asset into 4, इस example को ज़र पे, पहले वाले में आएगा, 1.23, और दिवादेट वाले में पार्ट आएगा, total asset, निक्या आने वाला, fixed asset 2.6, current asset 4.5, percentage को देखो देखो, 200, तो अगर हम लोगी calculate करेगा, यह आजाएगा, 17.32%, similarly आगले वाले में आएगा, 1.15, और दिवादेट बाए, current asset, fixed asset to 2.6, current asset is 3.9, into 100, यह आएगा, 17.69%, और तिस्ता वाला, अपने आपने आपनेट के, calculate करेगा, अगर तिस्ता में लिकालना है, CA by CL, यह तो और easy है, CA पता है, divide करना है, PL से, और current liability fixed है, 2.34, तो तिनों को divide करनेंगे, 2.34 से, मेरा आपने आपाल सब आजाएगा, तो खालीम पहला वाला लिख जाता है, 2.5 by 2.34, यह आएगा, 1.92, 3.9 by 2.34, यह आएगा, 1.67, और लाज़ पहला, 2.6 by 2.34, यह आएगा, 1.11, तो पहला पार्ट में कुछ है रेखा, अब सेकेंड पार्ट में छोटा सा बात है, जो समझने पहला, तो मेरा वर्किंग के पापिटल पॉलिशी दन, अब आगे बोलता है, after evaluating the working capital policy, after evaluating the working capital policy, the financial controller has advised, the adoption of moderate working capital policy, जर यह तीनों के basis पे, last time decide क्या गया है, moderate policy में जाएंगे, तो अब यह मेरा fix हो गया, अब आगे मेरा company examine कर रहा है, कि भाई, जहां से भी पैसा चाहिए, तो long term, short term borrings, जहां से लेके है, the company will use 2.5 crores of equity fund, equity से लाएंगा 2.5 CR, और tax का rate दियावा है, पैसे परके, और मेरे company के पास, पैसा लाने के लिए 3 option है, conservative, moderate, aggressive, short term लाएंगे, इतना इतना इतना, long term लाएंगे, इतना इतना, इसमें interest rate देखो दियावा है, अब मेरे को financing policy पे वापस से, answer देना ही ये 3 question, पहला है networking capital, तो में लो लेगा very easy, मेरा networking capital का formula मेरे को पता है, CA minus CA, तो मेरा क्या है, conservative, moderate and aggressive, अब मेरा current asset कितना है, current asset कितना है, current asset कितना है, 3.9, fix हो चुका है, क्यों अब मेरे को current asset तो, अब देखो moderate के values को लेके आगे बरणा है, तो मेरा current asset तो 3.9 है, current liability कितना था, 2.34, पर देखना, इन दोनों में एक चीज़ और current liability में जाएगा, short term, यानि पता है मेरा networking capital के आएगा, CA था 3.9, माइनस करना है current liability, मेरा current liability में 2-2 आगया, एक जो पहले से 2.34 था, वो तो था, और इदर में 0.4 और आया, इसका यह जो second part है, यह अच्छा part है, यह जाएगा 1.02, अब मेरा moderate के अंदर में current set का value fix हो गया, 3.9, current liability पहले था 2.34, और यहाँ पर बनाया, यह मेरा आने वाला है 0.56 शहर, अब मेरा current set था 3.9, माइनस करना है current liability, अब मेरा current liability 2.34 था, इसके 1.5 और आया, 1.06, पहला part दन, अब networking capital के अंद current ratio निकलना थोड़ा ज़्यादा एजी रहेगा, मेरा current ratio के आएगा, CA by CM, तो वैज, CA पता है, 3.9 divided by CM, तो यह बढ़ा एजी लोगा, 3.90 divided by current liability, दोनों मिलाके है, 2.34, 22.25, यह 1.35, मेरा दूश्रे वाले में current set पता है, divide करना है current liability, 3.90 divided by 3.34, यह बढ़ा 1.17, यहाँ पे CA पता है, CL पता है, 3.90 divided by 3.24, यह बढ़ा 1.02, very easy, तीसा पार्ट जो है, एक अच्छा पार्ट है, rate of return on shareholder equity, यानि कितना return कमाते हैं, equity पे, यानि ROE, बेरा return on equity, याद ध्यान देना, equity वालों को क्या मिलता है, जो last में बच जाए, और income statement के last में, क्या बचता है, आफेश, तो formula में क्या आएगा, आफेश, are divided by, उसने कितना रुपया लगाया, equity share capital, percentage of 200, अब उसने कितना रुपया लगाया, वो तुरे को question में clearly लिखावाय, 2.5 प्रोड लगाया equity में, पर मेरे को चाहिए, तीनो option में आफेश कितना, अब तीनो option में आफेश कितना कैसे मिलेगा, अब मेरे को शुरुआत करना पड़ेगा, income statement बनाना EBIT से, और EBIT तो यही लेना, चिकि यह वाला line तो fix हुआ हुआ है, तो अगर conservative, moderate, aggressive में EBIT से शुरू करे, तो अगर यह line fix हो चुका है, 1.15, वो आएगा, 1.15, माइनस करना है interest, अब मेरा interest किसको देने वाले हैं, देखो conservative, moderate, aggressive में, conservative, moderate, aggressive में, short term debt को देंगे 12% पे, long term को देंगे, 10% पे, तो interest दोनों भी जाएगा, तो पहले वाले में 10, 12%, second में 10, 12%, next to 12%, यह आने वाला है, 0.0648 शहएद, 0.06, तोर देते, यहापे आएगा 1 का 12%, 0.12, यहापे आएगा 1.5 का 12%, 0.18, अगरा long term पे निकाले, बेरा long term पे आएगा 1.12 का 16%, यहाएगा 0.18, यहाएगा निकाले यहाएगा, 0.16 में निकालेंगे, यहाएगा यहीची, यहाएगा 0.91, यहाएगा 0.92, EBT में माइनस कर देना tax, at the rate 25% शाहएद दियावा है, पर यह 35% दियावा है, तो मेरे को मिल जाएगा EAT, हम सीथा EAT लिख दे रहे हैं, कितना आएगा, 0.59, 0.60, 0.65, EAT आगया, preference dividend होता, माइनस करते नहीं है, मतलब यह आफेश, आफेश का वाली पूट कर देना, equity कितना है, 2.5 CR, इनकी टॉट, तो यह जो second वाला पार्ट था, यह बड़ा अच्छा पार्ट था, जहाएगा मिल को, इस प्लाइन को fix करना था, जह क्वेश्चिन वह बूला है, यह moderate working capital policy adopt कर चुका है, तो यहाँ तो हम लोग किये, अब next हम लोग करेंगे, हमारा change in number of shift पर लोग करेंगे, चलो हम लोग साट करते हमारा आगला topic, जो topic का नाम किया है, change in number of shift on working capital, यह अगर वैचास हमारा एक company single shift की जगा, दवश्चिफ्ट में काम करें, क्यों काम करेगा, क्यों जितना उस्का मालो पहले demand था product का, अगर मालो demand बढ़ गया, तो जड़ा unit बनाना पड़ेगा, और जड़ा unit बनाने के लिए, मालों पहले वो एक shift आर्ट हिंते का काम करता था तो अब डवज़शिफ्ट में आर्ट इंटू दो सुला हिंता काम करना पड़ेगा तो जैसी मेरा single shift 8R से double shift 15R काम करेगा मेरा बहुत सारा number double हो जाएगा बहुत सारा number same रह जाएगा अब यह टॉपिक में निकालना किया है चालव चाल चीजा डबन होने वाला अब यह टॉपिक को डिसकूस करने के पहले बाड़े हमारे सऊंप्शन चलेका कि जो वर्कर पहला शुप्ट में आ जो सेकंड रो कर मंहीं दूनों के दिशन सी सिग है मशिन जिस capacity के साथ काम करता है जिस efficiency के साथ काम करता है second shift में भी वो सेम है अब लगाओ बुठी मालोब पहला shift में काम किये 8 हंटा काम किये 10,000 यून बरहे पर वोई अगर बैचास 8 हंटे की जगा अगर हम 60 हंटा काम करते लगे और हर चीज अगर सेम है तो 10,000 के जगा 20,000 यूनिट बनने लगेगा तो मेरा production क्या हो जाएगा double अब अगला बात sale है मालोब पहला shift काम करते है मेरा sale होता 9,000 यूनिट अब मेरा अगर double shift में काम करेंगे तो क्या 9,000 का double होगा जरूरी नहीं है वो depend करता है demand के तरह और अगर बैचास हमारे question दे पुछ mention ना करें तो अब लोग सेख लिए अर्जूम करते है sale भी क्या होने वाला है double बाइ production डबल हो गया sale डबल हो गया तो यह वो closing stock यहाँ पे 1000 था और मेरा closing stock 2000 हो गया जैनि closing FG का भी unit क्या हो जाएगा ठीक double अगर double unit बनाएंगे तो भाई मेरा raw material भी double लगेगा और अगर raw material डबल लगेगा तो raw material stock भी double लखना पड़ेगा तो मेरा raw material stock भी हो जाएगा double अब debtor का unit मालो debtor का trade unit एक मैना था तो पहले 9000 unit के लिए एक मैना मिलता था अब 8000 unit बेचे रहे पर एक मैना मिला तो मेरा debtor का जो unit से वो भी क्या हो जाएगा double double production कर रहे है raw material डबल लगेगा ज़र एक creator से भी double खरिदना पड़ेगा तो creators भी double पर ध्यान देना मेरा fixed cost total में क्या रहने वाला है same मेरा पहचानता fixed cost total में same और मेरा variable cost per unit में क्या रहता है same अब अगला question उखता है जो मेरा WAP stock का unit है उसका treatment क्या होगा और मालो हम लोग single shift में काम करते हैं WAP रहता 100 unit और मालो single shift के जगा double shift में transfer हो रहे है तो क्या मेरा WAP का unit double हो जाएगा बिल्कुल नहीं वो रहेगा same ऐसा क्यों मालो हम यह मेरा पहला shift है worker लोगा एक काम किये finishment बनाए कुछ end में पढ़ा रहे गया और मालो हम single shift में काम करें तो अगले जिन सबसे पहले 100 unit को पूरा किया जाएगा और unit बनेगा फिर वापस क्या पढ़ा रहे जाएगा 100 unit फिर third day क्या होगा यह 100 unit को खतम करेंगे और बनेगा लाशनी चाह रहे जाएगा 100 unit पर वही अगर वाइचास हम single की जगा दो shift में काम करने लगे तो जो second shift में आद्वी लोग आएगा वो यह नहीं करेगा कि इस machine में जो पढ़ा उसको फिक देगा यह नहीं मेरा नहीं काम कर वहाँ यह यह अचूत है बैए सबते पहले क्या करेगा जो machine में पहले पढ़ा है उसकी को खतम करेगा और unit बनाएगा और लाशनी क्या पढ़ा रहे जाएगा 100 या जगर single shift रहता तब भी 100 unit पढ़ा रहता अगर double shift में काम कर रहे तब भी कितना पढ़ा रहेगा 100 unit या नि शौट single shift से double shift जाने में हर सीज होता है double except इतीन number fix cost, total net, variable cost per unit and WIP stock का unit और बाकी production से raw material, FG, debtor, creator सब का unit क्या हो जाएगा double चलो इसके बेसे से करते हैं हमारे चाप्तर का इसके साथ हमारे चाप्तर हो जाएगा खराब यह हमारा है question number 6 क्या हमारा question number 6 submarine enterprises has been operating its manufacturing facilities built 31st March 2013 on a single shift working with the following capital structure single shift ने काम करता है और क्या दियावाए है देखो मेरा सारा खर्चा दियावाए है per unit material का इतना मेरा wages 5 रुपया पर रुपया पर रुपया लगा जिसका 40% fixed है मने 2 बाकी variable मेरा over rate लगा है 5 रुपया जिसका 80% fixed है यानि 4 मने variable 1 मेरा profit 2 दियावाए है selling price दियावाए है 18 अब देखो sale value दियावाए है 4,32,000 total sale value पता है selling price पता है तो भाई जैसे divide करेंगे पता है मेरे को क्या मिल जाएगा number of units कितना बना के बिखे तो और तुम यो calculate करेगा 4,32,000 divided by 18 कितना होता है 12,000 units यानि जब ये single shift में काम कर रहा है 24,000 unit बना और आगे लिखाव है 31 मार्स 2013 को stock या सारा current effect कितना है raw material stock कितना था WIP इतना FG इतना data इतना जब तक single shift था अब जैसी single से double में जाएगा कुछ-कुछ number change होगा वो मुझे निकालना है अब आगे बोलता है in view of increased market demand it is proposed to double production by working in extra shift single के जगा double production कर दा है double shift में जाएखे हम लोग expect कर रहे है 10% discount will be available from supplier of raw material यानि जो मेरा raw material का supplier उसके 10% discount मिलेगा तो जो 6 रुपया में खरीकते थे 10% minus होके 5.4 हो जाएगा मेरा selling price will remain the same मेरा credit period allowed to customer will remain unaltered customer का वह credit period है creator का जो है वो विल continue to remain at the present level that is 2 months और मेरा wages और overhead का आने वाला है half month जो जो निकालना है कितना additional working capital लगेगा पहले बनाते काउशीट और इसे थोड़ा सा बुद्धी लगाने का इसका काउशीट हलका सा लग तरीका से बनता है पहले single shift बाजू में double shift ठीक है मैं लिखने जा रहा हूँ काउशीट single shift बाजू में double shift इसर में 24,000 unit बनदा था यह पर double हो की क्या हो जाएगा 48,000 unit पहले इसका format थोड़ा अलग रहेगा rupee per unit and amount मेरा rupee per unit and amount अशा रहेगा बस अगला table बनाती मेरा पहले पहले रहेगा चुला माला कॉशीट का पहला रहें क्या होता है raw material मेरा raw material cost इकना लग रहा है 6 रुपया per unit single में और double में जाती 10% discount मेला था मेरा पहले raw material consume कितना आएगा इधर में 6 रुपया per unit इधर में 10% discount 5. तो value calculate का रहे 144 है 144 और ये मेरा आने वाला है 259,200 मेरा second line कौन सा आने वाला है direct wages मेरा direct wages भी आवा है 5 इसका 40% fixed है मने दो बाटे variable 3 तो भाई मेरा विजज पांच का 40% आने वाला है fixed ना मने दो variable नहींगा थी ठीक पुरा समाल के रिखना fixed cost total में same रहता है variable cost per unit तो पहले fixed cost total में निकालते हैं 24,000 into 2 48,000 मेरा variable आएगा 24,000 into 3 72,000 और मेरा fixed cost का पैचान total में same यहा total में same रिखना मेरा variable का उसला पैचान per unit same तो यहाँ पे per unit same रखना यह है तो यह अगर हम लोग यह per unit निकाले हैं कितना मिलेगा 48,000 by 48,000 एक रुपया और यहाँ पे आएगा 48,000 into 3 144 क्या में जाएगा प्रेंट 6,000 दो 8,000 दो 11,000 यह आएगा 264 यह आएगा 9.4 यह आएगा 451,200 सही है ना? चला बगला मेरे को add करना है factory overhead अब overhead मेरे कुछ portion fixed है कुछ variable किसना है? मेरा overhead है 5 रुपया जिसका 80% fixed है मने चार यहानि variable आया एक बापस similar calculation करते है 24,000 into 4 96,000 24,000 into 1 24,000 जो मेरा fixed cost है टोटल में same तो 96,000 सेम रह जाएगा जो मेरा variable cost है per unit same per unit यहाप एक था यहाप भी क्याने वाला है तो यह rate कितना हैगा? 96,000 by 48,000 जो or 48,000 to 1 48,000 जैसी आट करेंगे क्या मेलेगा पक्ती आपर वर्स cost? कि से 3,000 जो रहेगा? जो लब आट करेंगे profit क्या मिल जाएगा? sale देखा selling price भी आवे है 18 रुपया तो profit आएगा 2 और question में रहे है selling price unchanged है तो 18 रहेगा तो हम दोगे calculate करें I think यह आने वाला है 48,000 कि दा 4,32 यह balancing भी रहेगा 5.6 यह आएगा 8,64 यह आएगा 268 I think cost sheet हो गया अब मेरा बारी आए हमारे क्याना वेश्का working capital वाले table बनाने का working capital वाला table खोड़ा धंग से बनाना कैसे बनेगा? देखो यह फोड़ा अलग टैप्पे पी इसमें बड़ा डिस्कूदांस है कुछ same है कुछ वो रह गया पहरे calculate करेंगे single में कितना होने वाला है बाद में रिकालेंगे double में कितना होने वाला है यहां पर अब एक जैसे institute एक अलग टैप का format बनाता है इसके बना सकते हैं इसो normal भी चलेगा बोलों यहां करता है quantity rate क्यों करता है अभी एक सब्सक्राइब आएगा पैनल लेकर चलते हैं current asset जोगे मेरा current asset पहले दिया वहा है raw material stock 36,000 और bracket पे लिखा वहा है value किया गया था cost पे जोगे मेरा पहला है raw material stock 36,000 और value किया गया था cost में ज़रा दिकुद तो single shift में raw material का rate कितना था 6 रुपया यानि 36,000 रुपीज का stock पड़ावा था और rate था 6 रुपया यानि quantity कितना है था 36,000 रुपयच है 6,000 अब जैसी single से double shift में जाएंगे जैसी single से double shift में जाएंगे जान देना raw material stock double हो जाएगा units में तो 6000 का double 12,000 अब मेरा rate काएगा जरा देखो raw material के rate अब डबल shift में क्या चल रहा है 5.4 तो 12,000 इस जो 5.4 आने वाला है 64,000 clear है अब अगला मेरा लिखाव है WIP कुल मिला के 22,000 और bracket भी लिखा है value किया गया है prime cost पे prime cost तो WIP stock है 22,000 prime cost पे value किया गया है जरा देखो तो prime cost में per unit कितना चल रहा है rate prime cost में निकाला था 11 रूपया तो 22,000 सब आये था जब rate था 11 जयनि quantity आएगा 2000 और जहांदेना single से double में जाना है WIP stock का unit same रहता है तो रह जाएगा 2000 और मेरा देखो double shift में prime cost का rate क्या बन गया है 9.4 तो थोड़ा डिस्कोड आसका question है जाएगा 18,008 और मेरा तीसरा है FG stock 72,000 value करना है total cost पे तो भाई FG निकालते है 72,000 value करना है total cost पे देखो तो मेरा total cost में rate कितना चल रहा है स्कूला 73,000 को divide करेंगे स्कूला से यह आएगा 4500 जैसी single से double shift में जाएगे quantity double हो जाएगा यह बन गया 9,000 और total cost का rate कितना है 12.4 यह आएगा triple one जबल जो जो मेरा data है वो एक लाक 8,000 जो मेरा data है वो एक लाक 8,000 अब data देखो selling price भी value किया गया तो यह आएगा है 18 तो जैसी divide करेंगे में को क्या मिलेगा data का quantity जाने वाला है 6,000 जैसी single से double में गये quantity double हो जाएगा 12,000 selling price से मेरे गया 18 जैगा 12,000 जिला होता है तो मेरा current asset आचुका है total ठीक अगर हम दोग add करें यह आएगा तो जैसी करें यह आएगा अब अगला मेरे को लिखता है current library अब मेरा current library को मिला कर तीन है अब इसका value value नहीं दिया है सीधा हमको calculation नहीं करना जैसे करते है आप मेरा creator का देखो बूलता है we'll continue the domain at the present level that is two months अब ज्यान देना जब भी हम लोग creators का calculation करते हैं वो करते हैं purchase पर अगर question में purchase का value ना दे हम लोग मारें कितना raw material यूज की है उतना ही purchase की है तो raw material can consume कितना की पता है 144,259,200 divided by 12 into 2 अब सिस्थ यहां पर values नहीं है तो हम लोग जैसे normally calculate करते दे वैसे कर देंगे तो मेरा 144 by 12 into 2 और दुस्वे वाले में 259,200 by 12 into 2 calculate करना यह पैना वाला हैगा I think 24,000 मेरा दुस्रा वाला आएगा 46,200 खिक अब आगे वक्ता है lag in payment of wages and expenses है will continue to remain half a month half one minus 0.5 month outstanding wages and outstanding overhead पैसे तो देखो अलग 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 लिखना चाहिए पर हम एक साथ में लिख जे तो दूनों का सेम ही है तो मेरा wages कुल मिला कर कितना है 48 और 72 एक बीस और overhead कितना है 96,24 एक बीस तो एक बीस और एक बीस मिला कर क्या होता है 2,40,000 by 12 into half मने 0.5 और दून में लिखना 48,144 मिला कर 192 और 96,48 मिला कर 144 जाएगा 3,36,000 I think दिवाइगा 12 into 0.5 ये शेर आएगा 10,000 ये आएगा 14,000 ये मिलेगा 34 ये मिलेगा 57,300 तो ये चे आयावया है मिलस करेंगे C L क्या मिलेगा नेट्वर्किंट काविट ये दिवाइगा ये चे आयाएगा ये चे आएगा हमारे topic हैंने हमारे यह capital होता है All right Oh अнитьर क्रों मोल्क सॉठता है हमारे अगला चैप्र का किनो आइं के साथ क्या है कैस्ट अक ज्विशWhat पहला हमारे cash लिएक विल न्याद का मॉडली इसने आता है और एक मिलल और प्राइटिकल खाली बॉमल में है देखे क्या है अधिको बॉमल मॉडल के अंदर में हमारे एक फॉमुला दियावाए है यह सेम ऐसा फॉमला हमारे कॉस्ट के अंदर में मटीनल चैप्टर में था एक योक्यू का और एक फा हमारे इबीक्यू का अब दिखो मेरा ऑप्तिमूम क्रांजेक्शन साइज होता क्या है पहले में बताते हैं बालो हमारे कंप्ती के पास कुल मिलाकर जितना ही पैसा आता है वो पूरा का पूरा पैसा वो इन्वेस्ट कर देता है पर वाई जब साल बर में कुछ सा कुछ खर्चा भी करना है अब अगर खर्चा करना तो उसको क्या करना पड़ेगा अपने एक इंवेस्टमेंट को बेचेंगा कॉस्ट कम से कमाने वाला है उसी को हम लोग क्या बूलते है Optimum Transaction Type मालो मेरा Annual Requirement of Cash है 20 लाइट साल भर मेरा Cash का Requirement है 20 लाइट अगला मालो हमारा Transaction Cost लगता है 100 रुपया पर Transaction तुम लोग लोग है Transaction Cost पतलब चाहँ जब भी हम लोग पैसा इन्वेस्ट करते हैं या फिर इन्वेस्ट को बेच के Cash मिलाते है बीच में हमेशा ब्रोकर आता है और जो ब्रोकर आता ही हमेशा चार्ट करता है ब्रोकरेज तो मालो ब्रोकरेज का रीठ है 100 रुपया पर Transaction और अगला हमारा इंट्रेस्ट का रेट चलना है मालो मार्केट में 12% पर एन्व अब मेरा फॉर्मूला क्या बनता है रूट ओवर 280 बाई C यहाँ पर A क्याने वाला है Annual Requirement of Cash मेरा T क्याने वाला है Transaction Cost per Transaction मेरा C क्या है Caring Cost Caring Cost per Unit per एन्व मतीडल में होता था यहाँ पर होता है Caring Cost per रूपी पर एन्व कारण क्या है वाँ पर एक यूनिट को होड़ करने पर खर्चक चलागा यहाँ पर हर एक रूपे को होड़ करने पर बिना दुस्पान क्या हो रहा है तो हर एक रूपे को होड़ करने पर हम कितना इंसेस्ट होएगा 12% तो मेरा carrying cost जब भी रहेगा percentage हम लोग हमेशा multiply करेंगे पर रूपी बने एक रूपे से तो यहाँ पर carrying cost 12% पर रहे नहीं है तो carrying cost आएगा एक का 12% कितना आएगा 0.1p A आया T आया T आया तो मेरे बुख्या मिल जाएगा optimum transaction size जो आएगा root over 2 into A into T divided by T अगर हम रोग यह calculate करें यह value आएगा लेकिया से 5 double 735 यह है 2 into 20 lakh into 100 divided by 0.12 यह आएगा rupees 5 double 7 35 यानि यह क्या indicate करता है हम हर एकवार में अपने 5 double 735 इतने रुपे के investment को बीचे तो जो मेरा total cost आएगा कम से कम और मेरे total cost में हापर क्या है transaction cost और अगला क्या है total cost यह तो हम लोग बात के optimum transaction size का root over 280 by 3 अब इसके लावा काफ़े और हमारे question में क्या करेगा अलग-अलग option दे देगा कि अगर मालनों मेरे को साल भर में चीए 20 lakh तो हर एक transaction में बेचने का मेरा lot size बताएगा कि कभी भी ना 5 double 735 ऐसे रुपे के investment खरीट बेचने होता वो एक धंग का number रहेगा लेसे एक लाग, दो लाग, पांच लाग, दस लाग इस साल अलग अलग option में calculate करना है कि इस सारे option में सब तच्छा option कौन सा इसके लिए हम लोग एक exact recipe बनाएगे जैसा हम लोग material chapter में बनाया करते थे मालनों मेरे पास खुल मिला कि तीन option है annual requirement हर option में क्या रहेगा same, मालनों है 20 लाग ठीक, आजो मेरा lot size है यानि हर एक transaction में हम लोग कितने रुपे के investment को sell करेंगे मालनों तीन option है, ऐजर हम लोग बेचेंगे 1 लाग रुपे को या बेचेंगे 2 लाग रुपे को या बेचेंगे 5 लाग रुपे साल भर में चाहिए 20 लाग मेरा हर एक transaction का lot size है आइधर 1 लाग, 2 लाग या 5 लाग तो जैसे divide करेंगे से मेरे को क्या में जाएगा मेरे को साल में ऐसा transaction कितनी वार करना है साल भर में चाहिए 20 लाग हर एक transaction है 1 लाग का, यानि number of transaction ऐसा कितना हो जाएगा 20 मेरा अगले वाले में 20 लाग चाहिए हर एक वार में बेचेंगे 2 लाग रुपे के investment को तो मेरा ऐसा number of transaction साल में कितना आज आएगा 10 और last वाले में किया आएगा 20 लाग, 25 लाग, 4 तो याज करना chapter material में इसका नाम था number of order याप इसका नाम है number of transaction अब दो जितनी वार transaction होगा उतनी वार हमारा broker involved होगा transaction cost लगेगा मालो transaction cost कितना है 100 रुपया पर transaction तो वाई हर transaction का 100 तो जितना transaction करेंगे जो लिखावा है C में into 100 यानि आएगा 20 into 100, 2000 10 into 100, 1000 4 into 100, 40 आया transaction cost तेरा अगला खर्चा क्या होता है carrying cost तेरा carrying cost का मतलब क्या अब तो चुछे एक लाग रुपय के investment को बेच के अपने पास हम cash के form में रखे तो interest होए हर एक रुपय पर interest होते है 12 पैसा तो वाई अगर एक लाग रुपय हम भूड करता है interest कितना खोएगा एक लाग इन्टू 12 पैसा पर पता है इसको divide करना पड़ेगा 2 से divided by 2 करने का कारण क्या है average बनाना पहला दिन एक लाग रुपय पे interest कोई तो इन्टू खोड़ा खर्चा होदेगा कमते खोएगे ऐसे करते करते आएगा 0 तो मेरा formula क्या बनेगा एक लाग जितना मेरा lot size है divided by 2 इन्टू carrying cost पर unit निस पर रुपी पर रिनाब 0.13 तो हम तो कि calculate करेंगे ये value आएगा पहले वाले में 6,000 अगले वाले में 12,000 अगले वाले में 30,000 जैसी transaction cost carrying cost आएगे मिरको मिलेगा total cost 26,000 13,000 and 30,000 याएगा 8,000 13,000 याएगा जिस option में मेरा cost पर से कमाया वो option में बेस्ट तो रेगा हमारा पहला का बहुत मोडल जिसका formula है root over 280 by C जहाँ पे ही है annual requirement of cash C a transaction cost per transaction C भ्याम दक्तना carrying cost per rupee per annum याएगे हर 8 रुपे को हूड करने पे मेरा कितना रुपे का दुस्तान हुआ और अगला अगर बैचस मेरा 4-5 option रहेगा तो ऐसा table बनाएंगे annual cash requirement क्या lot size कितना divide करती number of transaction उस पे depend करेगा transaction cost और last रहेगा carrying cost ड़न चलो ड़न ये था हमारा पहला bomber model अगला हमारा है Miller और model Miller और model मात परत शोरी हमारे सिल्वर से है ये शोरी क्या बूलता है कि मेरा एक काप्पनी सबसे पहले साल के beginning में team level set करेगा क्या है वो team level सबसे पहले ये set करने वाला है maximum cash balance इसको कितना रखना है इसका नाम है upper control limit मेरा maximum का उल्टा क्या होता है minimum का अगला है निकाली का minimum cash balance कितना रखना है upper पहला है यहां पर आया upper control limit यहां पर आया lower control limit और बीच में जो होता है इसी हम लोग कहते है normal cash balance या return point मेरा normal cash balance के इसके एक और नाम है return point तो यह model बड़ा simple एक क्या बूलता है मेरा हरी company अपना साल का शुरुवात करेगा normal cash balance के साथ अब यह daily cash आएगा कुछ यह daily cash जाएगा पर obvious अबात ही even नहीं uneven जाएगा जो real life में होता है cash आया, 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 कभी खरका हो गया फिर आया, खरका हुआ, आया, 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 आया आ, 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 जा, आ, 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 जा, आ, आ, चा, करते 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 वादो हम लोग पहुंच गे आपर consumo limit यानी मेरा यह million order model क्या बोलता है कि भाई जैसे मेरा cash maximum cash balance को touch कर जाएगा अब इसके beyond cash नहीं रखता अब ये इतना ज़्यादा cash हो गया है किया हम इसको hold करता है बेफाल्तों interest होएगा जैनि मेरा जितना extra cash balance पड़ा है इसे हम लोग जा करेंगे कहीं पर invest कर देंगे और पते उससे ही रुपय Jáँ इंवेस्ट करेंगे कि वापस से cash कम होके तहा पहुँचे normal level तो आप लोग इस जगह में क्या करेंगे investment करेंगे अब वापस मेरा daily cash का आना जाना हो रहा है जाना देखो जाना देखो जाना देखो हम लोग चार्ट करेंगे investment को sell करके exact उत्ते रुपए के investment बेचिनी की वापस कहां पहुंच जाए normal cash balance यह आपके sell करेंगे investment तो इक daily cash का आना जाना करता रहा है जाने इसके लाबा मेरा और मॉडुल में कुछ नहीं है हमारा cash management मॉडुल होता है खता अब मेरा एक second topic आता है cash budget पर उसके पहले इक वार हम बताते हैं हमारा operating cycle गोल के एक term अब मेरा operating cycle या cash conversion cycle मेरा operating cycle या cash conversion cycle denote करता है कि एक और मेरा supplier से raw material जाब purchase कि तो देखो मेरा cash गया मालो हमारा supplier बैठा वे यहाँ पर मैं उसके raw material लेकर आया मेरा देखो cash चला गया अब जैसी raw material आएगा सबसे पहले store department में रुपेगा फिर ए production department में जाएगा जहाँ production होने में टाइम लगेगा फिर ए warehouse में जाएगा फिर डेटर को बेचेंगे वह अपना credit period लेगा और उसके बात पैसा मिलेगा जैनि तो चल्राव material खरीदने में cash गया आज पर पहले raw material stage में रहा है फिर यह WIP stage में गया फिर यह NG stage में गया फिर डेटर पैसा देगा तो एक वार cash गया पर यह वापस से cash rotate हो के बहुत समय ब फॉर्मुला क्या है आज के दिन मालो मेरा आया raw material आज के दिन मालो क्या है फॉर्स एप्रिल तो रिकों मालो supplier को हम आज ही के दिन cash दे दिए मेरा cash गया आज के दिन अब मालो जैसी raw material आया stores department में पढ़ावा है मालो 10 दिन तर एक के बाद 11 तारिक हो गया store department में पढ़ा रहा है इसके बाद हम लोग इसको production department को दे दिये अब जैसी production department में गया WIP stage में चला गया मालो 6 दिन वहाँ पढ़ा रहा है हो गया 17 तर एक जैसी मेरा WIP बना अब इसको warehouse में बेच दिये जानी SD stage में पढ़ा रहा मालो 8 दिन 25 पारिक हो गया अब उसके अदिक को हम लोग बेचे डेटर को और मालो हमारा डेटर लगाता है पे करने में 5 दिन तो 25 के बाद 5 दिन और 30 एपरिल को पैसा वापस देखो आया तो दिको मेरा cash गया था एक तारिक वापस आया 30 तारिक तो जितने दिनों तक मेरा cash अटक गया इसे ही हम दो क्या कहते है cash conversion cycle यह operating cycle तो मेरा question उते है इसका formula क्या मिलेगा एक वार गिने 10 प्लस 6 सूला प्लस 8 24 प्लस 5 29 देख एक काम करते है न नंबर को simple लखने के लिए इसको 6 दिन बना देखे है पैसा मेरा first दिन आया यारे देखो मेरा पैसा आटका रहा 10 प्लस 6 सूला प्लस 8 24 प्लस 6 प्लस 6 प्लस आनेगा raw material का period प्लस मेरा WIP का period प्लस मेरा NG stage में जो पढ़ा रहा है FG का period प्लस जो मेरा debtor पैसा दिया अच्छा है दिन बाद debtor का period एक चीज माइनस भी होगा माइनस क्या होगा यहां पे हम लोग अज्यूम किये कि आज ही की दिन raw material आया आज ही के दिन पैसा दे दिये पर ऐसा real action होता नहीं है generally तो raw material आ जाएगा पर पैसा आज नहीं वो भी तो मिरेको थोड़ा credit period देगा मालों वो मिरेको credit period देता है example दे रहे है पांच दिन का तो वह यह raw material आज के दिन आया पर पैसा पांच दिन बाद जाएगा तो हमको पूरा जोर दिये 10, 6, 8, 6 पर पैसा भी तो मेरा पांच दिन बाद गया तो उसको मिरे को माइनस कर्मा की जो क्या है creditor का period लोगिकल बात यान इक हुल मिला के हमारे operating या cash conversion cycle में पांच दिन आएगा raw material period प्लस WIP प्लस FG प्लस getter माइनस creditor period मालों सब मिला जो लातर example दे रहे हैं मेरा इस case में कितना है था 30 माइनस 5 25 बाद तो मेरा cash conversion cycle हुआ है 25 बाद अब अगर बैचांस के मेरे से पूछे कि बताए साल में ऐसा cycle कितनी बाद होगा तो वह इस साल में दिन होता है 365 और एक cycle है 25 दिनों का यानि पता है मेरा ऐसा cycle साल में कितनी बाद होने वाला है 365 divided by 25 जो शायद आएगा 14.6 times यारी मेरा 14.6 times ऐसा cycle साल भर में होने वाला है मेरा आखी बाद मालो मेरा को साल भर में जो भी हम लोग production करते हैं उसके लिए मेरा खर्चा लगता है मालो example दे रहे हैं मालो मेरा खर्चा लगता है 773 लाक मालो मेरा साल भर में खर्चा लगता है 73 लाक तो एक्जाम में थे बूलेगा बताओ मेरा को working capital लोन कितने का चाहिए तो अगर साल भर में लगता है 73 लाक तो question उपता है कि हम साल भर में 73 लाक रुपी सा लोन लेके आएंगे कभी जीवन मिलें कम रुपे का लोन लेख कि आओ कि एक वर जो रुपीय लगेगा यह वापस तो ऋस दिनों बाद मिलेगा फिर उसी रुपे को वापस यूँशत है वापस को दिनों बाद मिलेगा वापस उसी रुपे को यूशत है तो question उपता है मेरको working capital loan कित्मी रुपय का लाना पड़ेगा? 73,00,000 divided by 14.6,000 जो कितना आने वाला है? 5,000,000 रुपया लेकर आओ एक और लेकर आए, देखो 25 दिन में वापस मिल जाएगा, फिर उसी रुपय को वापस लिएगा उसी रुपय को वापस लिएगा, तो अगर ऐसा हम कांप साल में 14.6 वार कर पाएगा, तो मेरा जो साल भर का रेक्राम दर पूरा हो जाएगा यहारी मेरा कैश कंबर्जन साइकल एक बड़ा आसान तीज है, जिसमें बहुत खाले की चीज़ है, कैश कंबर्जन साइकल यह उप्रेटिंग साइकल का पीरिड, साल में ऐसा कितनी वार होगा, 365 में 25, साल में वर्किंग कैपिल लोन क्या रहेगा, अब एक्जाम में कभी-कभी न यह पांचो चीज़ एक्जाट दे देगा, या कभी अगर लोच्छा करना है, वो इनमें से पांचो में एक भी पीरिड नहीं देगा, मेरे को पीरिड कैल्किलेट करना पड़ेगा, क्वेश्चिन उठता है कैसे, इसके लिए वर्किंग कैपिल के नॉलिज के थोड़ा याद करना है, तुम लोगों शायद याद होगा, मेरा raw material stock जब निकालते थे, वो depend करता था raw material consumed के, कि मेरा raw material stock कितना रखना है, जितना साल भर में raw material consumed है, divided by 365 एक दिन का आया, into raw material का पीरिड, तो एक्जाम में raw material stock देगा, अब opening, closing दोनों दिया तो average लेंगे, raw material consumed भी देगा, 365 पता है, और एक पीरिड देजाए, similarly जो मेरा WAP stock है, वो मेरा depend करता है cost of production पे, कि मेरा WAP कित समय है, जिस समय production हो रहा है, तो cost of production by 365 into WAP पीरिड, WAP stock देदेगा, cost of production देदेगा, इससे WAP पीरिड मिलेगा, जो मेरा SG stock है, वो depend करेगा, cost of goods sold है, तो 5 इसको जहां रखता, raw material stock depend करेगा, raw material consumed, मेरा WAP stock depend करेगा, cost of production, SG stock depend करेगा, COGS, debtor depend करेगा, credit sales, मेरा creditor depend करेगा, credit purchase, तो ये था हमारा operating cycle, या cash conversion cycle, बस हमारा आफ़ी topic आता है, cash management का, फिर सीधा करते हैं, अब एक बड़ा important topic है cash budget, cash budget क्या है, जैसे कि नाम खुर इंडिकेट कर रहा है, यहाँ पर मेरा को क्या बनाना है, budget करना, budget बने हम लोग यहाँ पर estimate करेंगे, साल शुरू होने के पहले, expect करेंगे, कि मेरा अगले साल quarterly, या monthly, हर मेना कितना cash आएगा, कितना cash जाएगा, ताकि हम शुरू से cash का planning कर पाए, इसके लिए मेरा को करना कि exact वही काम करना, जो हम लोग cash बूक में किया करते थे, अध्यान देना cash बूक में हम लोग क्या ले जे थे, सारा का सारा cash item, इर्रिस्पेक्टिव वो revenue nature का है, या सर्थ capital nature का, यानि मेरा fixed asset purchase में cash गया, वो भी आएगा, wages को जो पेक किये, वो भी आएगा, इवेन दो पहला capital nature का, दुस्ता वाला revenue nature, investment wage के पैसा मिला वो भी आएगा, debtor से पैसा मिला वो भी आएगा, वो अलग बात है, पहला capital nature का दुस्ता वाला revenue nature, यानि revenue nature का रहे, या capital nature का cash आना जाना हुआना, cash budget का पार बनेगा, मेरा आगला बात, कोई भी non-cash item को यहाँ पर include नहीं करना, non-cash item को exclude करना, मेरा आगला question उखता है non-cash item में क्या आता है, सबसे एक लासरी example है depreciation, या कोई भी provision बनाए, या कोई भी bad debt जिसमे cash का आना जाना नहीं है, इसको में उमूर करना, मेरा आगला बात, जैसा question बोलेगा, उस रसाब से closing cash balance का planning करना है, काफी और हमारी company का policy होता है, कि मेरे को cash ना बत खली, हर quarter के एंड में 10,000 रखना है, और बैशास 10,000 से ज्यादा balance निकला, invest कर दे, और 10,000 से कम रहा, तो loan ले दे, तो वही जैसा मेरा company का policy है, उस रसाब से मेरे को closing cash balance को plan करना ह मुझे cash होते तो बनाना है, और obvious अब आते हैं पर एट भी actual number नहीं आएगा, ये budget है तो मेरा हर्टी's estimation ये expectation पे आने वाला है, तो हमारे पूरे की full equation में लिखा रहेगा, हम expect करते हैं इतना मिलेगा, हम estimate करते हैं उतना मिलेगा, student बोलते हैं तो लग रहे हैं इतना मिलेगा, बढ़े लग रहे हैं उसी के तो budget बनाना है, उसी के तो budget बूलते हैं, cash budget का format क्या रहेगा, शुरुआत करेंगे महने के opening cash balance के साथ, add करेंगे जहां जहां से पैसा आया, less करेंगे जहां जहां पे payment गया, मेरे को क्या मिल जाएगा, chosen cash balance, very easy, मेरा cash कहां से आएगा, इधर cash sales क करेंगे, या collection form data, या investment fixed asset को बेज करेंगे, या insurance dividend receive, इस सब रटने हैं, मत बढ़ दाना, questions कुद बढ़ा रहे हैं, payment का करेंगे, cash purchase या payment to creditor, investment fixed asset purchase किये, income tax पे किये, creditor को पे किये, wages overhead पे किये, वो सब कुछ, अब opening में add किये reset, minus किये payment, मेरे को मिल गया closing cash balance, इसके बाद decide हु ये साथ में interest काई payment होगा, तो final closing cash balance मिलेगा, जो मेरा पहले period का final closing cash balance आया, ये अगले period का क्या बनने वाला है, और इस से राइस का लिचा से चलता रहे है, अब यहापे 3-4 calculation बढ़ा अच्छा अच्छा हैगा, पहला, planning of closing cash balance आया, जैसे कि यह भी हम just user पहले बढ़ाया था, आपोसेट के रिपीट करें, मालो मेरा policy है 10-12 रुपेगा balance रखता है, पहले quarter में closing balance मेरा आयावा है, 8000, जैने मेरे को यहापे loan लेना पड़ेगा, 2,000, मेरा बन गया 10, ये 10 opening बन के जाए, और वही अगर बैचांसी आता 12,000, तो आइधर हम लोग loan का repayment करते, या मालो अब अगला नाम, इस तरह के question में अच्छा calculation होता है, collection from debtor and payment to trader, जो मेरा collection from debtor है, इसको calculate करने का दू तरीका होता है, एक payment of pattern of collection देगा, या फिर opening, closing debtor, trader देगा, sales QGS के साथ, और बुलेगा बताओ कितना collection हुआ है, या कितना payment की है, पहले एक बार example के तोर पे लेते हैं, य payment and closing debtor, शुरू में है 2,00,000, मैंने केर में 3,00,000, मालो मेरा creditor दियावाए है, शुरू में 1,00,000, closing में 1,50,000, और मालो मेरा stock दियावाए है, 80,000 and 75,000, दो नमबर वो बस साथ में देगा, credit fail कितना हुआ है, मालो दस्ताक, और अगला मेरा COGS कितना है, मालो छेला, इतना number sufficient है, calculate कर दे के लिए, कि मेरा during the month collection from debtor, कितना है, अब मेरा collection from debtor कैसे मिलेगा, इसको रटना नहीं, अकाउंट के लोगा पढ़ा है, single entry में, या cash to statement के direct method में, या non trading organization में, या final account में, या जब debtor अकाउंट बनाते हैं, सब लेगा, collection from debtor कैसे आने वाला है, ओपनिंग में debtor था 2 लाग, मैंने में और उसको बेचे हैं, 10 लाग का, दो का और लेडी था, 10 लाग और बेज दिया है, निकोल मिलाकर 12 हो गया, अब मैंने के लिए 3 लाग का balance पढ़ा रहा, यानि हो कितना रुपया पे कर दिया, 12 माइनस 29 लाग, तो मेरा collection from debtor कितना आ जाएगा, 9 लाग, यह हम लोग कैसे निकाले, opening debtor, प्लस कितना और उस देचे, minus debtor, यह आए वे नौला, ठीक रहा, और मेरा अगला है, कहले कि, आँ, payment to creditor, अब बैए creditor को कितना payment करना है, उसके लिए मिरको चाहिए, यह same format को देखे, तो opening में creditor कितना था, प्लस उससे और कितना purchase किये, minus closing में creditor क्या रह गया, question में लेखो, मेरा opening creditor पता है, closing creditor पता है, पर भाई purchase का ठिकाना भी दो, और अगर purchase का ठिकाना नहीं है, तो जब तक purchase नहीं निकालेंगे, calculation नहीं होगा, purchase कैसे मिलेगा, POGS पता है, opening closing stock पता है, तो याद को रहे हैं, बच्छों दो तुम लोगा चीज पढ़ावा है, opening stock, plus purchase, minus closing stock, क्या होता है, POGS, मेरा opening stock है, 80,000, closing stock है, 75, POGS है, चेला, तो याद जैसी calculation करेंगे, मेरे को purchase नहीं मिल जाएगा, calculate करके दिखना ही आएगा, 595, मेरा purchase आया, 595, अब देखो, question exam simple हो गया, मेरा opening में creditors कितना है, 1,00, पर purchase कि 595 का और, मिलाके 695, पर closing में 15 पढ़ा रहे गया, यानि payment कितना किया गया है, 5,80,000, अब ये दोनों क्यों निकाले, कि cash budget नहीं कियाएगा, कितना cash है debtor पे, कितना cash गया creditors, तो एक ये तरीका होता है, जब opening closing balance दे, sales ये अगला तरीका है, pattern of collection, इसने को क्या से किस तरीका का information देगा, मालनो, April, May, June, July, August, हर मैने का sale बताएगा, मालनो, 10,000, 12,000, 14,000, 15,000, 18,000, और estimate करके बताएगा, मेरा हर मैने का sale इतना होने वाला है, और आगे बुलेगा, मेरा company का policy है, कि हर मैना में जितना sale होता है, उसका cash sales है, उसमें cash sales है, 10%, या इसकी मैना मिल जाएगा, और बैचल's cash sales है, 10%, या नि बाकि 90% के आने वाला है, credit sale, और जितना भी credit sale होगा, मूलता है, उसका 60% मिलता है, और credit sale, एक मैना बाद, और remaining 40% मिलता है, जो मैना बाद, उसे calculation क्या करना है, हर मैना कितना पैसा होगा, जिर्णी दो तरीका है, ये calculation करने का, तो लिए बबर cash sales का बात करे, तो मेरा cash sales कितना आएगा, हर मैने का 10%, तो जितना सेला है, उसका 10% निकाल लो, तो इसना cash को उसी मैना मिले है, यानि जो मेरा बाद की बचा, वो credit sale होने वाला है, मेरा credit sale का एगा, sale में cash sales को हटा दे, कितना एगा, 9000, 10800, 12600, तो ये रा 500, चेला बेट, अब मेरा जितना credit sale आया, उसका patent question बताया, कि जितना भी credit sale है, उसका 6% एक मेना बाद मिला, 60% एक मेना बाद, और remaining 40% जो मेना बाद, इस तरीका से आराम से calculation हो जाएगा, जानि मेरा collection form data रगर मिका ले, तो इसका 60% एक मेना बाद, 6400, और 40% जो मेना बाद, 3600, मेरा पहला मेने का, similarly आब अगला निकालेंगे, 10800, का 60% एक मेना बाद, 6480, और remaining दो मेना बाद, 4320, और मेरा अगला है, 12640, 60%, 7560, एक मेना बाद, और remaining दो मेना बाद, 5040, मेरा 13500, 60%, एक मेना बाद, 3100, और बाकी बाद में बोल रहा है, जिसका calculation करने गर मान लोग बोला ही नहीं है, कि मेरा काम होता है, ख़ड़ा, आज याने हम लोग कैश प्रजेक्ट में चाह लिखेंगे, कैश यह बोल के इतना, और मेरा कलेक्शन फर्म डेटर में आने वाला है, ये वाला गन, ये मेरा सब्सक्राइब कालेशन, बक्त मेरा एक आखरी पॉइंट समझाते है, काफियार पेमिट और वेजेज और ओर हीड का लाग पिरेट देगा, एक्जापल, मालो आपस है एप्रिल, में, जून, जुलेट, मालो मेरा हर मेहने का वेजेज दियावार है, एक महणोड थे मेरा वीज़ का लाग पीरिड एक महणो इसका मतलब क्या जिस महेना में जितना वेज दुरो हुआ उसके एक महाना बाध पर प्रइसाएविज़ हुआ है सो वेज़ पीड क्या एगा में में 5000 जून में 5600 टों यापे 8000 ग एस simple calculation जिक अधा मेला का he जब question में लिखे लाग period है 1 by 4 month और वाइचास question बुले 1 by 4 month इसका मतलब क्या एक मेहने का one fourth delay होता है जानि मालों मेरा पहला मेहना में है 5000 1 by 4 month जिलोगे एक मेहना में 4 week होता है 1 by 4 month मनें एक एक week delay होता है जानि लेक्से 5000 कुछ चार week में बराबर बाठ दा तो 5000 को one fourth करो 1250, 1250, 1250, 1250 जानि पहले वीका payment second week में हुआ second वाले का third, third वाले का fourth fourth वाले का अगले मेहने में चला गया जानि पता हर मेहना हम लोग कितना pay करेंगे उस मेहने का three fourth one fourth का delay हुआ जानि three fourth पे हुआ जानि eventually जाके हम लोग हर मेहना में क्या pay करने वाले उस मेहने का three fourth प्लस पिछले मेहने से जो आने वाला है इसका one fourth जानि इस case में मेरा wages paid आने वाला है three fourth of current plus one fourth of previous कभी भी लिखा रहे है one by four month का delay या लाक्षिरेड तो one fourth को delay किया गया यानि three fourth को pay किया गया तो उस मेहने का three fourth तो आ जाएगा पर one fourth अगले मेहना चला जाएगा यानि हर मेहना क्या pay करेंगे उस मेहने का three fourth जा सुछले वाली का one fourth तो अगर हम गों calculate करें तो पहले वाला एप्रिल में पांच हजार का three fourth three seven five में में क्या pay करेंगे इसका three fourth तो वहिया six fifty five hundred का three fourth होता है four eight seven five प्लस पिछले वाले का one fourth पांच हजार का one fourth बाराथ से सचाथ बिलाके six one two five जून में क्या pay करेंगे इसका three fourth मने छे हजार प्लस पिछले वाले का one fourth जुआएगा one six fifty five मिलाके seven sixty five आजून में क्या pay करेंगे इसका three fourth जुआएगा seven fifty five hundred प्लस पिछले वाले का one fourth होएगा two हजार मिलाके nine fifty five तो यह सारा typical typical calculation हम दो सुखे हमारे basic depression रॉसर खराब vamos start करते हमारा question चला हमारा पहला question cash conversion cycle इसी ज़एगी प्टुएटर का है पर ओफर इन है इतना डेट कलेक्शन टेटर का इतना साल भर में इतना खर्चा होना जिसमें डेप्रिटिशन जोड़ावा है साल में तूसे साथ पहला निकालना है ऑपरेटिंग साइकल पीरिड याद करो पांच चीज का अजर्ट्मेंट था रॉमटीकल पीरिड प्लस डवलो एपी प्लस एजी प्लस डेटर प्लस प्लस देटर प्लस प्लस पांच अलेट अगला बूलता है साल में ऐसा साइकल कितनी बार होने वाला है यह वो साल में 360 देट है और एक cycle अगर 80 days का है तो यह cycle होगा 360 by 0 by T, 4.5. अब आगे मूलता है मेरा को कितने रुपे का working capital लोन नेना पड़ेगा on cash cost basis? बैस साल मर का खर्चा 21,00,00 है जिसमें depreciation 12 जुड़ावा है और depreciation के लिए cash नहीं लगता. जियाने लोन कितने रुपे का लेकर आएंगे जो मेरा खर्चा cash में होने वाला है? cash में खर्चा कितना होगा? 21,00-2,10 जाएगा 18,90,000 question उठता है कि आप पूरा रुपे का लोन लेकर आजाए? बिल्कुल नहीं जितना भी लोग पैसा लाएंगे हो 4.5 बार यह जाएगा. So, 18,90 इवाए 4.5 बार याने वाला है चार लाज बी सेखाः. यह ना पाट 4. The company is a market leader in its product. There is virtually no competitor in the market. Based on the market research, it is planning to just continue sale on credit. आज तक जो यह credit sale करता था बोला अब यह नहीं करेगा अब imagine करो अगर credit sale नहीं करेगा तो जो debtor अपना period लेता था वो zero हो जाएगा तो जो मेरा debtor का collection period है वो 45 दिन नहीं zero हो जाएगा and deliver product based on prepayment thereby it can reduce the working capital requirement substantially, मिरको calculate करना है कितना reduction होगा in working capital यानि मेरको यहाँ पर क्या करना पढ़ेगा फिर से नया operating cycle निकालेंगे नया number of operating cycle नया loan पता चलेगा जितने रुपे का loan पहले चाहिए था यह come होगा तो अब तो जो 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 गे calculate करेगा यह मेरे साब से आना कि 35 दिए कैसे आएगा 55 प्लस 18 प्लस 22 95 माइनस 60 35 दिए यानि मेरा working capital लाएगा 35 दिए का जानि ऐसा cycle साल में कितनी वार होने वाला है 360 दिवाइद बाइद बाइद 35 10.29 टाइम यानि मेरे को लून कितने रुपे का लगेगा 18,90 दिवाइद बाइद 10.39 जाएगा 183 673 यानि पहले लून लगता था 4 लाग 20 का अब हो गया 183 673 तो रिखो ही इसको लून का requirement कम हो गया न कितने रुपे से कम होगा है 236 237 तो रिकालना किया मेरा कितना reduction in working capital होगा exact इसने रुपे पहला question डा करते हैं question number 2 खली 5 की question में आँ मेरा operating cycle का आखी question सिस्कीदा चलते हैं cash budget में अरे या question किसा है कि लिखा ही नहीं है मतब question वो तीन ही है पहला cash conversion cycle calculate करना number of cycle और loan कितने का चाहिए साल में किस्की डेज़ अरे तो 365 देखें यह वाले question में अब देखना यह एक typical question है जहां पे एक भी चीज़ का period ने दिया गए मेरा raw material, WIP, FG, debtor, creditor सबका opening और closing balance दिया है average मिल जाएगा और मेरा हर एक number किस चीज़ पर depend करता है वो सब दियावा है कुछ credit purchase है creditor के लिए कुछ cost of production है WIP के लिए कुछ COGS है FG के लिए कुछ sale दियावा है debtor के लिए और raw material stock depend करता है raw material consume पे और मेरा raw material consume कैसे मिलेगा उपिल stock of raw material plus per phase minus 3D raw material जाने मेरे को पहले पाच को का period निकालना है वो मिल गया फिर बाकी question खलुआ तो एक काम करते है पहले वाला देखे किस तरीका से raw सारा period मिलेगा पहले को राव material का period निकालते है formula क्या था मेरा raw material stock is equal to raw material consume साल भर का और divided by 365 इजन का into raw material का period अब जो मेरा raw material stock लेटे है वो ओटली या खलोजिन मेह होता वो हमेशा average होता इतालिक इतना हैगा 4500 plus 65356 divided by 2 यहाएगा 55178 I is equal to raw material consumed कैसे मिलने वाला है ओर्टिं raw material फ्लस पर्चेश माइनस दो यहाएगा 379644 divide by 365 into raw material इतालिक अब हम लोगे calculate करेंगे this into this by this यह आएगा 63 days next मैं रिखो calculate करना है WIP stock का मेरा WIP stock कि स्थिपी दिपन करता है cost of production by 365 into WIP का पीड और जो ड़ूएपी स्टॉक निकालेंगे वह आपसे रहेगा अबरेज ड़ूएपी स्टॉक 35,000 प्रस 51,300 divided by 2 यह आएगा 41,000 is equal to cost of production 7,000,000 by 365 इंटो ड़ूएपी गापीड यह calculate करना यह आएगा 20.99999 नमे 21 दे में वो तीसरा calculate करना है FG stock मेरा FG stock experiment करता है COGS divided by 365 into FG मेरा FG stock is this plus this by 2 जाएगा 65,178 इस इस इकोड उस्ती हो जी है कितना है 9,15,000 आए यह calculate करना FG पिरेड आएगा 26,000 अग्रा मेरा मेरा calculate करना है debtor का तो मेरा debtor किस पर depend करता है credit sale आज जो मेरा average debtor है वो देखो कितना है opening plus closing by 2 जाएगा 123,561.5 is equal to credit sale मेरा credit sale कितना है 11,00,000 यह मेरा आएगा 41,00,000 मेरा अग्रा calculate करना है creditor मेरा creditor किस पर depend करने वाला है credit purchase divided by 365 into creditor का payback आज जो मेरा creditor है वापस से लेंगा average कितना है 50079 जा 70469 divided by 2 is equal to credit purchase कितना है by credit purchase 4 लाट जाएगा 65,00 जाएगा 55,00 जाएगा 55,00 जाएगा 55,00 जाएगा जो मेरा अग्रा अग्रा कालकुलेशन अभी है करना है बस एक मिनिट का चीज़ है मेरा पहला calculation करना है operating cycle तो क्या होता है raw material period 63 plus WIP period 21 plus FG period 26 plus JETER period 41 minus KETER period 55 जाएगा 86,00 मेरा साल में ऐसा cycle कितनी बार होने वाला है साल में 65 days है divided by 86 जाएगा 4.54 पर जाएगा और अग्रा देखो मेरा साल भर में मेरा खर्चा होने वाला है 9.50 तो कितनी रुपे का लून देना है साल में चाहिए 9.50 4.24 ताइंज हम यूज कर सकते हैं यह आने वाला है यह प्रचेछ क्रशिकरें पर अपना फट करते हैं क्रशन क्रशन इन क्रशन पर खर्चाह लिखाए पराइए प्रचेछ बजेट पर 3-month देन थैत्तित जुन मेरे के cash budget बनाना है for 3 months ending 38 June यानि कौन कौन से महनेगा बनेगा एप्रिल में जूल एप्रिल में जूलता है मेरे को cash budget बनाना है ये सारे information दियावाय है हर महनेगा same material wages ओवर है बिदा देखो terms क्या है debtor 10% cash sales होता है बनाए 90% credit sale जितना credit sale हुआ इसका 50% एक मेना बाद मिलेगा और remaining 50% इसके falling माद मत बाद मिलेगा मेरा lakh period दिया है material का जो purchase करेंगे दो मेना बाद payment होता है wages का one fourth month, overhead का half month मेरा cash and bank first April opening cash balance दिया 6000 इसके लबाब 5 तो फर्टा या payment है तो ये बनाना क्या है cash तो बड़ा सिंपल है cash बरिप्टा format हम दोंको पता है दोंको बनाना है एप्रिल में की शुराथ हमेशा करते हैं opening balance के साथ हम चाहेगा आज जो live online जो online कर रहे हैं आप लोग वीडियो पॉस्ट करके अपने आज सबसे पहले हमेशा लिखा opening balance एप्रिल का opening मनें 1st एप्रिल का opening balance शेह हजाए अब इरको add करना है लसे प्या collection लेस करना है अब लाइन में लाइन आइटम पढ़ेंगे जो जहाँ जाएगा उसको आ ले जाएंगे सबसे पहले हमें पॉइंट नूमर डी को सल्टा लेगे जा लिखाया पहला पॉइंट प्लान एंट मशीन दी को इंस्टाल करेंगे February में at a cost of 96,000 पर जो मेरा मंतिन इंस्टाल्मेंट है 2000 रुपे ये पे करेंगे फ्रॉम एप्रिल के कैश बजट में क्या आने वाल है कितना मेहने में कौन से मेहने में मेरा कितना कैश लगेगा February में 96,000 का मशीन आ गया पर भाई पेमेंट तो मेरा शुरू हो रहे एप्रिल से और वो भी कितना हो रहा है हर मेहने का दो-दो-धार ज्याने वेरा पेमेंट होने वाला है प्लाइट और मेसिन दी के लिए हर मेहने में दो-धार ठीक जुस्का पॉइंट और डिविडेंट अधर इट पांच परसेंट अन प्रेफ्रेंट शेर कापिटल अव् 2,00,000 एक और पेमेंट हो रहा है जुन मेहने में होने वाला है क्या होने वाला है प्रेफ्रेंट शेर कापिटल है दो लाग का उसका पांच परसेंट डिविडेंट देंगे दो लाग का पांच परसेंट क्या होता है दस हजार तो जुन में डिविडेंट पे करेंगे पेमेंट मे मेरा तीसरा पॉइंट में अडवांस को भी रिस्पीवड पॉर सेल उप वहिकल यानि वहिकल को बेचेंगे और बेचके पैसा मिलेगा 9000 रुपया जून में रिचेप्ट में रिखेंगे सेल उप वहिकल आजयून मेरा तौम एक आएन सेल रिचेप्ट में 19979-2,099-14 अनिचन नतुन मेरा तौम मेरा तौम एक प्र रिचुट रूलेगा प्रकीए डाएन सेल अड़ा था अधर इनकम टैक्स तुबी पेड इन जून पेमें जाने वाला है इंकम टैक्स जून में एक पोइंट नबर डान पॉइंट नबर थी हुआ था बस था है खाली पॉइंट नमबर बेर प्येस्ट परसेंट है पचास-पचास इसके लिए छोटा सा केबल बनाना पड़े एक वर्किं सब्सक्राइब नहीं हम यह बनाते हैं सेब्रदी, मार्च, एप्रल में दीज़ देखना मेरा हर मेने का सेल दियावा है कितना दियावा है 14, 17, 16, 17, 18, 17 फिर कैस्टेल निकालेंगे ज़स परसंट उसके अगलें में क्रेडिट सेल लिख देंगे उसका 50% मिला एक मेना बाद, बाद के 50% दो मेना तो रिखना मेरे को हर मेने का कलेक्शन मिल जाए तो पहले सेम लिखते हैं 14,000, 15, 16, 17, 18 मेरा कैस्टेल कितना है 10% मेरा कैस्टेल कितना है 10% तो यह 10% के लिए कैक्युलिटर का ज़रूद नहीं पढ़ता लास्ट पाद जिरो को सुपा दो बन जा दुस्पाद तो यह आएगा 14,000, 14,000 आया कैस्टेल मेरा कैस्टेल कितना बाद आता है उस पहना में उत्रा कैस्टेल आ गया और जो रिमेनिंग बच्चा वो मेरा क्या है क्विडिट से लिखना जाएगा मेरा जितना क्रेट से लिए इसका 50% मिलेगा नेक्स्ट मन और जो बाकी बैलन्स बच गया है यानि जो रिमेनिंग 50% में बचा वो मिलेगा उसके फॉलोइंग मन्स मने दो मेहना बाद तो अगना लिखनें क्लेक्शन स्वाम बेगा है कैसे आएगा ये क्रेट के लिए 12-6 से इसका आधा इधर बाकी आधा इधा इधागा 6300 6300 मिल गया पैसा अब जो मेरा मे मे में 13500 है उसका आधा जून में स्वारी मार्च में जो 13500 उसका आधा एप्रिल में अब आधा आधा मे में 13500 का आधा करना चितना एगा 6700 6752 अब एप्रिल में जो 14400 इसका आधा इधार बाकी आधा इधार जाएगा 7200 7200 आजो में में 15300 इसका आधा इधार बाकी आधा इधार तो भै जुलाई का बनाना ये नहीं है तो में लिए कोई काम का नहीं है तो 15300 का आधा कितना होता है यानि अब दिको मेरे को cash budget बनाना था खाली एप्रिल में जून का तो दिको एप्रिल में जून के अंदर में cash इसका आधा जाएगा इतना और collection from data ये जोनों मिला के जोड़ के लिए मेरा रिशेक्स का काम हो जाएगा तो अगर हम लोग collection from data को जोड़े ये मिला कर आया 13,050 ये मिला कर आएगा 13,950 ये मिला कर आएगा तो ये ना तो रिकाम करें cash budget में लिखते हैं collection में cash is April में जून में कितना है 117,18 मेरा collection from data कितना आने वाला है 13,050 ये मिला कर आएगा collection done और मेरा payment में देखो कुल मिला कर खाली तीन आइटम है पहला है material और material का lakh period दियावा है दो मेहना ज्यारी जिस मेहना में हम लोग ये material पर्चेस किये हैं उस मेहना payment नहीं होगा payment होता है दो मेहना बाद ज्यारी जो February में आया है 9600 उसका payment February में नहीं होगा दो मेहना बाद होगा दो मेहना बाद क्या आता है February के बाद दिखो अगला मेहना मार्च अगला मेहना एप्रिल में payment होगा 9600 ज्यानी में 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 होगा 9000 ज्यानी जुन में होगा 9000 ज्यानी ज्यानी जुन में होगा मेरा वेजियिस में वनफॉर्फ मत इसका मतला वनफॉर्फ डिले हुआ और वनफॉर्फ डिले हुआ यानि उस मेहना 3-4 पर हुआ यानि मेरा हर मैना में मेरे telescopes उस महने का 3-4 प्लस पिछले वाले का पिछले वाले का बंगे तो वेज़े पे लिखते हैं 3-4 ऑफ करेंड 1-4 अब देखो मेरे को एप्रिल का निकालदा नाम खाली एप्रिल में दिमाग लगाएगा एप्रिल के अंदर में वेज़ेस ए 3200 इसका 3-4 24 पिछले वाले का 14 3-5 फिल्चले वाले का वनफोर सुदा है साथ को पचास तो चौबिस्टो प्लस आपको पचास ते आएगा 3156 इसलिरल्ली में में निकाले आम में का आने वाला है 3-4-2-700 पिछले वाले का वनफोर 800 2700-800 मिलाचर कितना आने वाला है 30500 मेरा जून में इधर का 3400 पहले वाले का 14900 मिलाचर आने वाला है 3900 Done मेरा एक आखरी खर्चा है Overhead इसका Lack Period है Half Month Half Month का मतलब होता है आधा डिले की है अर आधा डिले की है मतलब आधा पेक की है यानि हर मेहना में क्या पेक करेंगे उस महने का आधा प्लस पिशले महने का आधा तो आफी मिशने Overhead Half of current सब्साफ आफ प्ली तो रिजाए April में लोग पेमिंट क्या करने वाले हैं एप्ल में क्या पेमिंट करने वाले हैं 2000 का आधा अधा प्लस पिशले वाले का आधा 950 मिलाके 1960 में में क्या पेक करने वाले हैं में का आधा 1100 पिशले मेने का आधा 1000 मिलाके 3100 मेरा जून में क्या पेक करने वाले हैं जून का आधा 1150 बाइस से पक्राइब करेंगे सारा क्लेक्शन करेंगे सारा क्लेक्शन क्या मिल जाएगा प्लोजिंग पहले मैंने में आएगा 3950 इसमें अड़ किये सारा कलेक्शन माइनुस किये सारा पेमेंट 3950 अब जो एपरिल के एंड में आया वो मेंका बिग्लिंग हो जाएगा 3950 अब में में जो बिल जाएगा पेमेंट нес करेंगे सारा पेमेंट यह आजाएगा 3000 आज जो मेरा मेका क्लूजिंग है वो बनने वाला है जून का उपनिंग 3,000 अज जून में अगर हम तो कैलकुलेट करें आज ये कैलकुलेट करना ही आ जाएगा 300 खिक तो कि अगर में तो जून बालेंस है चलिए था हमारा पहला क्वेश्चन था कैश बगेश्चा आज देखा मारा अगला क्वेश्चन ये वाला क्या लिखावें आज ये क्वेश्चन में बड़ा मासून है आज मेरा पहला क्वाटर, सेकंड थार्ड क्वाटर, फोर्ड क्वाटर, फोर्ड क्वाटर लाश्ट पैरा में बहुत बड़ा लुचा है पर घवराओं मत एक वर करना लाश्ट पैरा पड़ते हैं कर दो कर सकते हैं या लुटिपल का बाद काई नहीं बड़ा पैसा तो लुटिपल को रिपेड नहीं करना है Cash can be borrowed or repaid in multiples of 500 Loan लेंगे तो 500 के multiple मिलेंगे At an interest rate of 10% पर रेला Management does not want to borrow cash more than what is necessary Obvious सबाथ है जितना जरुद पड़ेगा उसने तो आदमी लोन लेगा And wants to repay as early as possible जैसे ही मेरे पास धंग का balance आजाएगा उच जल्बी सी जल्बी repayment करना चाहेगा In any event loan cannot be extended beyond 4 quarters कोई भी हालात में 4 quarters के अंदर में loan इसकी beyond नहीं जा सकता पूरा दिना पड़ेगा Interest को हम लोग calculate करेंगे और pay करेंगे कब जब repayment हम लोग करेंगे और सारा repayment होता है quarter के इन ठीक है तो एक काम करते हैं पहले उपर का table के basis पे closing balance को में जाएगा फिर decide करेंगे loan लेना है या repayment करना है और जिसन भी repayment होगा उसे निचस का repayment करना है तो एक काम करें पहले एक वार यहों पे यह निचे में closing balance नेका लोग अब वो पूरा वापस से क्या कॉपी तो तो ओपनिंग किनलों को एक्जान में करना पड़े करेंगा है ओपनिंग प्लस कलेक्शन करते हैं हम सीधा है कर रहे है ओपनिंग है 10,000 एड करेंगे collection माइनस करेंगे सारा का सारा payment पहले एक quarter में देखो मेरा closing balance कितना आजाएगा minus 5,000 बहुए cash balance आया minus 5,000 पर मेरे company का इच्छा है कि cash balance रखे plus 15,000 यानि इस case में भईया इसको loan लेना पड़ेगा कितने का लेना पड़ेगा 20,000 का तभी तो 15 होगा अज जब loan लेंगे तो cash आएगा प्लस में लिख देते हैं जब repayment करेगा तो minus में लिख देंगे और जिजिन भी loan को repayment करेंगे साथ में interest को भी पेज करगा है तब क्या मिलता रहेगा final closing balance तो यहाँ क्या आया पंदरा आँ तुम दो लेगा interest को नहीं पेके interest को सब पेक करेंगे जिजिन loan का repayment होगा interest को calculate करेंगे और पेक करेंगे जब repayment होगा सब तो पंदरा हजार आया और लेक वार्टर का ओपन तो लोग वार्टर तुम दो निकाले कैं पंदरा हजार था एक पचास्ता और आयम इलाके 165 165 में हम लोग इतना इतना पे कर रहे है तो देखना मेरा closing balance आ जाएगा शायद 15,000 अब अगर closing balance पंदरा हजार आ गया तो question में लिखा है कि मेरे को 15,000 मिंटेन करना है जैनि ना loan all देना और ना extra पड़ा है जो loan देना तो ना कुछ आएगा ना तो जाएगा और सिन स्टोन तर रिपेमेंड नी हुआ तो इंट्रेस भी पे नी करना balance आया पंदरा तीसले quarter में आया पंदरा अब question जो है वो quarter 2 आ देखो मेरा quarter 3 में closing balance आएगा 15 था 160 और आया मिलाके 175 175 में हम लोग 35, 20 और 95 को पे कर दिये तो यानि मेरा closing balance बचेगा 25,000 अब जैसे 25,000 आया 15,000 से जादा है and the management wants to repay as the earliest possible तो एक 15 रखता है तो देखो 25 आयवा है तो मेरे पास extra है जितना जल्दी हो रिपेमेंट कर दो अब 15 के उपर कितना पढ़ावा है 10 तो अब हमको नाम मन में विचार आया एक काम करें 10 को रिपेमेंट कर जाएगा नहीं चलेगा क्या 10 को रिपेमेंट के साथ में interest भी देना पड़ेगा तो 25 माइनस 10 15 तो ऐसी हो गया और एकर interest भी पे कर दिये 15 से कम हो जाएगा यानि हम 10,000 तो रिपेमेंट नहीं कर सकते यानि 10,000 से कम करना पड़ेगा और ध्यान देना लिखावा है लून लेंगे या रिपे करेंगे उन multiple of funds यानि 10,000 से कम रिपेमेंट करेंगे तो 10,000 से कम multiple of funds तो में क्या आता है 9,005 तो 9,500 अगर रिपे करें तो इंट्रेस्ट भी देना पड़ेगा और इंट्रेस्ट कितना देंगे 9,500 पे 10% पहला quarter में लोन लियावा है तीसरे quarter में रिपेमेंट हो रहा है अब पहला quarter में लोन लिया है ये नहीं बताया है पहले quarter में पहला दिन लिया या आकर दिन अगर budget बना रहे है और मेरे को पहले से पता है कि minus होने वाला है तो आकरीज़ में लिके हम करेगा क्या मेरे को लोन हमेशे लिना पड़ेगा बिगनिंग जारी मेरा लोन लिया जाएगा बिगनिंग में पर repayment होने वाले quarter के end में मलबकुल मिलाकर तीन quarter पूरा मने 9 मेला तो नोब है 12 तोर कुतना हैगा यह बनेगा 712.5 अब एक पास ज़रा calculate करें क्या होगा 25,000 minus 9,500 minus 712.5 यह बन जाएगा 14787.5 जो 15,000 के कम हो गया जानी 9,500 का भी loan repayment नहीं कर सकते जानी उससे कम करना पड़ेगा वापस से multiple of 500 में क्या आता है 9,000 अब interest कितना देंगे 9,000 पे 10% तो 9 मेहना के लिए और 9,000 पे 10% देने वाले है 9 मेहना के लिए यह आएगा 675 एक बार calculator में calculate करके देखता क्या अब मेरा balance 15,000 के उपर है या नहीं 25,000 माइनस 9,000 माइनस 675 ते इतना आया 15,325 जानी eventually हम लोग इतना इता रिपमेच करेंगे balance आया 15,325 जानी यह question को करने का कारणी ख़ली quarter ते और मेरा अगली quarter का शुरुआत होने वाला है 15,325 के शार्ड अब देखना मेरा closing balance इतना आने वाला है 35,95 शायद अब जोगर मेरा 20,000 रुपे का लून लियावा था जिसमें से 9,000 अबी भी बचावा है 20,000 से 9,000 हटाउट 11,000 अब पते इसमें चेक करने का ज़र्ष बिलिए 15,000 चाहिए 35,000 पड़ा है बहुत balance है 13,000 को रीपेमिंट करेंगे अब जब रीपेमिंट करेंगे तो quarter gain में होगा interest देना पड़ेगा कितना interest देंगे 11,000 पे 10% पूरे साल भर का लोन आया पहला दिन आखिर दिन रीपेमिंट हो रहा है मने 12,000 तो रीपेमिंट है 2285 प्रेशन पर करते हैं हमारे cash management का आखिरी क्वेश्य उसके साथ हमारे चाप्टर रुजर होगा है यह हमारा आखिरी क्वेश्य नाखिरी क्वेश्य नाखिर रुजर होगा है तो रीको मेरा November, December, January का मेरा PL बनाकर दियाओ है हर महने का sale की योजियस मिल जाए GP admin, selling, expense and distribution, interest में लाके इतना मिल जाए ने स्वा तो एक sale है इस QGS और इस की योजियस और इस योजियस और इस योजियस और बाके पे जीपेंट है अब दीको मेरा balance sheet के एक extract दियाओ है November का beginning, November के end December के end, January के end में short term investments, debtor, stocks, creditors, other creditors, dividend, tax, cash and hands तब दियाओ last time मेरा depreciation amounting to 60,000 is included in expenditure for each month यानि जो मेरा depreciation 60,000 रुपया है वो हर मेने के खड़्चे में जुड़ावा है और अगर यह जुड़ावा है तो भाईया cash budget के लिए irrelevant है तो idealistically इसको मेरा को हटा देना चाहिए 60,000 और यह सब रुपीज इन 1,000 तो हर मेने में जो depreciation जुड़ावाए हटाओ बाकी balance cash में pay किया गया है जो cash budget में आए मेरा capital expenditure 8,000 रुपया expect कर रहे है December में होगा capital expenditure सीधा payment में दिखा देंगा और मेरा sale of plant and equipment 50,000 January में होगा तो पैसा आएगा January में दिखा देंगा तो यह बनाना क्या है cash budget कौन से period का November, December, January कि रुपड़ाफ़ट बनाते है November, December and December शुरुवाद करेंगे opening cash balance के start देखने मेरा November में opening cash balance होगा 1st November का cash देखने मेरा 1st November को cash in hand और bank कुतना है 546 अब add करेंगे receipt या collection अब पहले PL को सलटाते हैं अब देखो PL में मेरा पहला line है sale value sale DIY हर मैंने का और देखना है मेरा debtor भी DIY हर मैंने के opening और closing का तो याने कुछ दिर पहले हमें देखे थे collection from debtor को करने का दो तरीका था जिसमें एक तरीका था payment schedule वाला 10-80 और एक था जब opening closing sale यह सब कुछ दे यहां पर यह वाला तरीका से रिकालेंगे चल्किलेट करें चल्व वकिंगोंट में लेगा नौवंबर देसम्बर और जामेरा क्लेक्शन फोर्म डेटर कैसे मिलने वाला है मेरा हर मैरे के बिक्निक में डेटर कितना सा और उस्थों कितना बेच है माइनस टोटिल क्या रह जाए तो यह कैसे आएगा सारा वैलिव पता है खाली वैलिव पूट सब्सक्राइब अगर देखें मेरा सबसे पहले लिखता है ओपिंग डेटर अब नौवंबर का उपनिंग क्या होता है फर्स नौवंबर पच्किस से सकतर फिर अगले तीज मेहने का लाइन से लिख दो अगर यह नौवंबर का उपनिंग है तो यह डिसंबर का उपनिंग रहे गए जैंगरी का उपनिंग रहेगा इच्छ ब्सक्राइब करना है हर मैने का सेल मेरे कुस टेल कहा मिलने वाला है पील में 2100, 1800, 1700 कुछना बुले पूरा ग्रीट मानेगे माइनस करने वाले हैं क्लोजिंग डेटर अब देखना नौवंबर का क्लोजिंग जानि 30 नौवंबर का डेटर मिले को लिना है तो देखना भाई 30 नौवंबर का डेटर है 2600 अगले में में चोजिंग 54 ते 250 लेको स्पीदा क्या मिल जाएगा क्लेक्शन क्वाम बेटर पहला वाला शेर आएगा 2070 पिर अगला वाला शेर आएगा 1900 यह नेक्स पर आएगा चाही रूटीं सब्सक्राइगा यह मेरा यह क्लेक्शन फर्म बेटर किधा रचेत में लिखेंगे क्लेक्शन फर्म बेटर इपना आएगा 2070 1900 अग अच्कान अच्छित प्राइगा दन अब अगला बारी आता है मेरा COGS का अब COGS को दियावा है COGS दियावा है और दिखो स्टाउक भी दियावा है ओपनिंग टोजिंग स्टाउक पता है COGS पता है यह निपता है इससे क्या मिल जाएगा ओपनिंग प्रस पर्चेज माइनस अब पर्चेज कैसे हैगा स्टोजिंग दिखो ओपनिंग स्टाउक पर्चेज माइनस क्लोजिंग होता है COGS तो मेरा पर्चेज कैसे मिलेगा COGS में अड़ करेंगे क्लोजिंग हर मैने का लेट करेंगे अब एक और मेरा पर्चेज आ गया पर्चेज कैसे मिलेगा उपनिंग में जितना क्रेजिंग था वो था और कितना पर्चेज किये माइनस क्लोजिंग तो पर्चेज पता है इसमें उपनिंग प्रेटर को अगर आड़ कर दे क्लोजिंग प्रेटर को माइनस कर दे क्या मिलेगा प्रचेज विश्टी बनाती ही हमारा 50% प्रचेज अपनी चलो मिर गुस्तव से बेले हर मेने का COGS ये PL में दिख रहा होगा 1635 1405 and 13 13 चुरो आड़ करना है क्लोजिंग स्टॉक अब दे वो नौवंबर का क्लोजिंग यानि 30 नौवंबर का स्टॉक स्टॉक 30 नौवंबर का है 1200 अगले में 1100 अगले में 1000 अगले में लिखेंगे 1200 फिर 1100 ये वने का 1535 1205 1535 ठीक है याँ तक पर्चेज अब एक हमेरा पर्चेज आए स्टॉक आड़ करेंगे उपनिंग क्रेटर माइनस करेंगे क्लोजिंग क्रेटर मिल गया पर्चेज अब उपनिंग क्रेटर नौवंबर का उपनिंग जानि 1st November का creditors, trade creditors, 1st November का 10, अगले में 2,000 अगले में 2,000 अगले में माइनस करेंगे closing creditors, पहले वाले में November का closing रूचा है, 30 November का creditors तो इस 30 November को creditors है, 2,000 अगले में 50 अगले में यह बन जाएगा शायद 1645, 1355, 1255, 1255, चलो इससे मेरे को सीधा क्या में लेगा payment to creditors, जो लोग payment अगले में कितना है भाई, 2,000 अगले में 255, 1255, जो जो शेल होगया, COGS होगया, GP तक पहुच गए, और मेरा administration, selling, distribution, expense, interest मिलाके हर महना इतना है पर question में लिखा है हर महने में depreciation 60 जोड़ावा है और मेरा depreciation क्या है non cash nature का इसको हटा कि मेरे को लिखना से cash में खर्चाट क्या लगा तो हर महने के खर्चाट में 60 हटा देंगे cash expense को लेगा image करना है और इसके expense को कितना कितना आएगा ये तीन हो पहले वाले में 255, 210, 195 255, 210, 195 I think हमारा PL होता है ख़ता अब balance sheet मेरे को गिना चुना तीन चाल लाइन आइटम बचा है question ख़ता हम अब एक वाट फोड़ा line by line cover करते है पहला short term investment आदिको November के beginning में देखे investment का value साथ तीन को पर November के end में देखे investment हो गया साथ को जारी पता during the month of November 400 रुपे के investment और खरीजे है और अगर और investment खरीजेंगे तो पैसा आएगा नी पैसा जाएगा जाएगा मतलब अपना लिखने वाले हैं payment में और case of investment 300 की जगा हुआ 700 कितने रुपे के investment खरीजे चार्स तो अब November के end में 700 रुपे था पर वाई December end में देखे balance जिरो हो गया जारी मेरा जितने रुपे का investment था पूरे के पूरे investment को हम लोग बेच दी है साथ सेटा December में आया साथ से और मेरा December end में 0 था पर भाई देखे January के end में 200 रुपे के investment और आ गया जानि January में 200 रुपे के investment और खरीजे खरीजे के पैसा जाएगा जाएगा January में My question अब sale or debtor आथ है अदर के खरीडर का balance था दो से अदर के end में कोई मैना में ना कुछ और खरीड़े ना कुछ आज जानि एकर कोई ट्रांजेक्शन ही नहीं हुआ, तो क्याश बजेट में आए गई नहीं, बस टिक मारो आगे बागे, अब अगला बारी आता है, डिविडेंट डियूग, मेरा डिविडेंट डियूग में क्या लिखावा है, नॉवंबर के बिगन में रिखा था, 485 का ड पिमिंट कर दिया, तो पिमिंट में दिखाएंगे डिविडेंट एड, डिसेंबर में पोर रिज़ ताइब, अब अगला बारी आता है, टैक्स, मेरा टैक्स पिमिंट करना बचा था, फर्स्ट के नॉवंबर को 320, नॉवंबर के एड में देखे, अभी बचा है 320, तो में कोई कांजेक्शन हुआ ही निए, डिसेंबर में खर्चा होगा, एक्सपेक्ट कर रहे हैं डिसेंबर में, खर्चा होगा capital expenditure, डिसेंबर में 8,00, यह सब चल रहा है, रुपीज 1,000, तो डिसेंबर में इत्या लिखेंगे 800, और मेरा लास्ट में लिखा है, sale of plant equipment से जैनवरी में 50,000 आएगा, रुपीज 1,000 है, यानि जैनवरी में, ऐसा आएगा sale of plant से, 50,000, question over, closing value से डालो, ख़ता, कैसे मिलेगा, opening, प्रस collection, पहले मेने में आएगा, शायद 315, और जो नॉवर्मबर का closing है, वो December का opening बन जाएगा, मेरा December में कितना आने वाला है closing, 55, 65, आज जो मेरा December के end में रहेगा, वो जैनदरी का opening हो जाएगा, और आखी मेहना में आएगा तुम नहीं, चलो इसी के साथ हमारा cash management का quick revision होता है, चलो start करते हमारे अगला चैप्टर का quick revision और marathon के साथ, आज जो चैप्टर का नाम है ratio analysis, अब जो ratio analysis में बहुत तरह का ratios है, exam के अंदर में generally balance sheet PL देखे ratio calculate करने नहीं बूलता है, ratio देखे balance sheet PL बनाने बूलता है, अब यह दो हम लोग करेंगे तब जब पहले में लोग को जो different types of ratios है, तो पहले पता रहें, तो मेरा सबते पहला बाद जितना भी ratios होता है, सारे ratios को हम लोग बाढ़ पकते हैं में 5 categories, मेरा पहला तरह का ratio को बूलते हैं profitability ratio, मेरा अगला वाला है activity or turnover ratio, मेरा तीसरा वाला है coverage ratio, मेरा next वाला है investor analysis ratio, और last वाला है solvency ratio, अब हर एक तरह के ratio में क्या-क्या है, वोग लोग बूटेल में लिफ्सक्रस करते हैं, पहला मेरा profitability ratio, अब मेरा profitability ratio में जितना भी ratio है, इसका हम लोग में दोख category में बाटेंगे, कुछ रहेगा income statement, कुछ रहेगा income statement and balance sheet ratio, income statement ratio मतलब क्या, जहां पर numerator, denominator, दोनों income statement क्या आया, और balance sheet, income and balance sheet ratio मतलब क्या, एक आएगा income statement से एक आएगा balance sheet, एक काम करते हैं, मेरा income statement में ratio क्या-क्या है, पड़ा-फट दिखते हैं, अब कुछ-कुछ तो बहुत ही लल्लू ratios है, जिस example GP ratio, GP by sale, मेरा अगला NP ratio, NP by sale, operating profit ratio, operating profit by sale, मेरा PV ratio, हम लोग cost में पढ़ते थे, contribution by sale, सब में 200 लगता रहेगा, अब इसके लावा मेरा कुछ खर्चा का ratio, COGS ratio, COGS by sale, मेरा operating expense ratio, मेरा operating expense में क्या आता है, वो उस तारा खर्चा, जो COGS का पार्ट नहीं होता, पर day-to-day operation में लगा, अब दिखो, COGS के बनारे, दो चीज़ नहीं आता है, एक selling and distribution, और एक office over head, योगी marketing मानते हैं, तो ये दोनों खर्चा को आड़ करेंगे, और अगला है मेरा operating ratio, तो operating ratio और operating expense में फर्क है, इसमें other than COGS आता है, और इसके अंदर में COGS, प्लस operating मतलब cost of sales आता है, ठीक, अब एक दो तो छोड़ा छोड़ा बात, एक बड़ा important relationship है, GP ratio और COGS ratio के बीच लिए, आज ये दोनों मिलाकर हमेशा बराबर आता है, 100% के, ये super important ratio जो हमारे कई question ने काम पढ़ता है, यहाँ पर याद रखता है, GP ratio का COGS ratio मिलाकर होता है, 100, अब दो तिर और terminology, EBIT का ये एक और नाम होता है, operating profit, मेरा EBIT का एक और नाम होता है, net profit, मेरा EBIT का एक नाम होता है, taxable profit, जिस profit पर tax calculate करना है, ये जो हम लोग बात कि, हम लोग बात की इंत्या शेप्रेप्रेंट ratio का, जिसमें genuinely समझने लाए, खुछ निए का सब पर्चेटिट में आएगा, GP ratio, NP ratio, TV ratio, और हमारा operating profit ratio, वो सारा profit by sale into 100, और तीन खर्चा का ratio है, जिसमें में समझने का ता operating expense में other than COGS, मेरा आगला आता है profit and income statement balance sheet का ratio, ये थोड़ा ढंता है, अब इसके लिए ना मेरे को एक और पहले पढ़ा फट, तंजाने के लिए एक और income statement बनाना पड़ेगा, अब याद करना हमारा income statement का format होता है, sale minus variable cost, contribution minus fixed cost, EBIT minus interest, EBT minus tax, EAT minus preference dividend, आफेश, अब आफेश में थोड़ा equity dividend देंगे, बाकी होता है return earnings, ठिक, अब मेरा balance sheet को अगर imagine करो, तो balance sheet के liability side में, तीन जगा से मेरे पैसा आया, एक equity वालो से, पर भ्यान देना equity वालो के पास हमेशा दो दो होता है, एक equity share capital, and deserve and surplus, ये दोने equity वालो का है, एक आएगा preference share वालो से, एक आएगा debenture वालो से, और मेरे एक्जामे करें बोलेगा return on equity निकलने, याने equity वालो को क्या मिला, तो ये equity वालो को क्या मिला, वो तो interest statement से दिखेगा, और divided by कितना रुपिया लगा है, वो balance sheet से में दिखेगा, तो equity वालो को क्या मिलना वाला है, आफेश, तो formula में क्या आएगा, आफेश, और divided by equity वालो का दो-दो रुपिया लगा था, equity share capital, plus reserve and surplus, percentage पिरेंट उसाओ, done, अब एक आएगा return on total shareholder, total shareholder मतलब equity preference दोनों को मिला कर पैसा क्या मिला, तो लोग भी या equity वालो को ये मिला, preference वालो को ये मिला, तो दोनों को मिला कर क्या मिलावा है, ये टी, तो अगला आता है return on total shareholder fund, shareholder या proprietor fund, क्या मिला, ये टी, और divided by दोनों ने मिला कर कितना रुपिया लगाया, दोनों ने मिला कर क्या लगाया, equity वालों का तो यह आया था preference वालों का यह आया है percentage into stock इसके एकड़ लॉजिकली संबढ़ना तो याद रहेगा दवाइस तो याद भी रहेगा गट्ने बढ़े के तो पखला जाएगा अब अगला आता है return on total capital total capital का मतलब होता है total long term capital तो long term capital दिखो सब क्या आयवा है equity वालों को यह मिला preference वालों को यह मिला debenture वालों को यह मिला तो तीनों इंसान को मिला कर पैसा क्या मिला है EVIT तुमारे return on total capital यह इसी का एक और नाम होता है ROI return on investment या निक्विल मिला कि जो बिजनस पैसा invest किया गया उसके कितना कमाया equity preference debenture सब को मिला कि क्या मिलता है EVIT divided by सब का रुपया सब के में क्या आएगा equity वालों का रुपया plus preference वालों का plus debenture वालों का एक और ratio होता है रूटा अब कुछ लोगे mind में doubt आगा है आपे interest minus क्यो नहीं हुआ आज सकता है doubt कि भाई EBIT के अंदर में interest चलो किसी को मिला preference dividend preference को मिला equity इसको मिला tax को minus क्यों नहीं किये अब tax minus करना बनता तो है पर ICI बस EBIT में छोड़ता है इसलों कर रहे है स्टिल एक और alternative तरीक है EBIT into one minus tax here तागी tax पढ़ गया मेरा अगला है रूटा question रूटा return on total asset यनि total asset लगा के हम कितना percent कमाए तो total asset लगा के हम last में कमाते है net profit PL को याद करो net profit और net profit के एक और नाम क्या होता है EAT divided by total asset percentage के लिए इसलों तो सीधा सीधा बात है equity वालों को अफेश मिला total shareholder वालों को मिला के EAT मिला total capital वालों को मिला कर EBIT मिला divided by सबका अपना पैसा तो return on investment या return on total capital EBIT by total investment इतना गंदा लिखा है इसलों मतला क्या भालों को पूरा लिख equity plus reserve plus investment plus debenture मेरा रोटा EAT by total asset केता है return on shareholder यानि equity plus investment दोनों मिला के EAT मिला return on equity equity वालों को का मिला अब जैसे कि हम यह जो terminology बताए हम थोड़ा सा word यूज करते है equity share capital reserve plus investment share capital debenture और कुछ होता है current liability liability साइड यही है अब इसका क्या-क्या technical word होता है इसको बूला जाता है equity या फिर net worth जब बुलते हैं न मुकेश अमबानी का net worth क्या है तो equity reserve मिला कर देखा जाता है अब जैसी equity के अंदर में साथ में preference को भी जोड़ दे तो मिला कर आया shareholder fund मैंने equity shareholder नहीं बुला मैंने preference shareholder नहीं बुला मैंने shareholder fund बुला जैने equity preference मिला कर तो इसको बुला जाता है shareholder जै एक और नाम है proprietor fund और जैसी equity और preference और debenture सब को जोड़ दे यह मिलाकर हो जाता है तोटल टापिटल अब एक्जाम में बूलेगा कभी-कभी टोटल लाइबलिटी तो टोटल लाइबलिटी का मतलब कभी भी ना यह लाइबलिटी नहीं होता लाइबलिटी का बाहर वाला और यह दोनों मेरे घर वाले हैं तो अगर बाइचांस बूलेगा टूटल लाइबिटी उसमें आता है ये दोना इसे वर्ड हमारे रेश्व में बड़ा काम का चीछ ते है EBIT operating profit, EAT net profit, EBIT taxable profit, equity या net worth, equity का पैसा, equity के साथ preference भी जोड़ दो, shareholder या proprietor fund, equity बाहर वालो का पैसा, debenture के लाइबिटी मिला कर आता है, total debt, या total liability पहला set of ratios होता है, ख़ता अब मेरा अगला है activity या turnover ratio, ये बड़ा easy होता है बाइद दुनिया में कोई भी turnover ratio आजाए, मेरे सारे के सारे turnover ratio का formula होता है turnover divided by what, turnover का मतलब का होता है, sale divided by what अब पांच जगा तो ये formula apply हो जाता है, बाकी पांच जगा ये apply नहीं होता है पांच जगा कहां कहां होता है, हम सीरा पहले नाम बताते है fixed asset, या current asset, या total asset, या capital, या working capital turnover ratio ये formula apply हो जाए बेरा fixed asset turnover ratio में formula क्या मनेगा, sale divided by fixed asset मेरा current asset turnover ratio में क्या मनेगा, sale divided by current asset मेरा total asset turnover ratio में formula क्या मनेगा, sale divided by total asset मेरा working capital turnover ratio में क्या आएगा, sale divided by working capital working capital मतलब की अ-3L मेरा capital turnover ratio में formula क्या मनेगा, sale divided by total capital total capital मतलब 3-0 long term से कहां से मिला कर पांच आया कहां पे apply नहीं होता है, debtor turnover ratio क्रेडिटे छेल पे करता है तो आना चाहिए है ग्रेड़ डिवाइड वई डेटर प्रूर टेड़ डिरूरा कोई फर्क नहीं है रेटर एक काने काई टुखड़ा पकड़ा दे तो अग्व मेरा बात पैसा नहींगे उसको और मेंके तो भ्या डेटर जासा ही है मेरा अगला है creditors turnover ratio अब जैसे मेरा debtor depend करता है credit sale पे मेरा creditors depend करता है credit purchase पे divided by average creditors पर बीटी अब अगला मेरा आता है stock turnover ratio stock stock के बारे में कुछ ना बोले हम लोग बानते हैं FG stock तो FG stock के अंदर में depend करता है COGS divided by average stock average FG stock खाली stock turnover बोले हम लोग हमेशे FG stock बानते हैं कि कोई भी तरह company उसमें FG तो रहेगा manufacturing company में raw material WIP FG किर होगा trading में खाली FG होगा तो FG तो सब में होगा वो अगर WIP turnover ratio होता तो cost of production by average WIP stock और raw material stock होता तो raw material consumed by average raw material stock पर generally इन दोनों का काम नहीं पड़ता है debtor, creditors FG से काम बन जाता है तो ध्यान देना FG depend करता है मेरा turnover ratios भी खतम मेरा turnover ratios के बद अगला आता है coverage ratio मेरा coverage ratio समझना बड़ा असान रहेगा provided अभी हम लोग जो इंटरफ statement पढ़े हो याद रहे मेरा इंटरफ statement का format कुछ ऐसा था यह अगर ध्यान नहीं तो coverage ratio ऐसे खतम हो जाएगा अब coverage ratio का मतलब क्या कोई भी चिसको payment करना है उसको payment करने के लिए उसके सर पे किसका हाथ है कौन उसके cover करता है हम लोग जब class से पढ़े अमरेला लेके example लिये थे अब जैसे मालों अगर पुछे interest coverage ratio तो अगर मालों इंटरेस्ट का पे करना है पांच तो इंटरेस्ट को पे करना कहां से है EBIT तो मालों यह 15 है तो पांच को पे करने के लिए 15 है तो बहुत है तो हमारा interest coverage ratio का payment कहां पे होगा EBIT से इसके सर पर किसका हाथ है EBIT का तो इज़को EBIT इसके सर को cover कर रहा है तो हमारे interest coverage ratio का formula क्या मिलने वाला है EBIT by interest मालों हमारा preference dividend coverage ratio अगला मेरा equity dividend को पे करने के लिए सर पर किसका हाथ है EBIT तो मेरा preference dividend coverage ratio क्या हो जाएगा EBIT by preference dividend अगला मेरा equity dividend को पे करने के लिए सर पर किसका हाथ है आफेश तो मेरा equity dividend coverage ratio क्या जाएगा आफेश divided by equity dividend अब मेरे को question में खोज़ना पड़ेगा भईया इसमें fixed cost कौन कौन सा है जो financial nature का है अब मेरा fixed cost में एक तो भईया ये वाला fixed cost है पर ये operating होता है एक ये वाला fixed cost है जो financial nature का है एक और है preference dividend fixed cost financial nature का तो ये दोनों को pay करने के लिए किसका हाथ है EDIT का तो formula में क्या आएगा EBIT इससे pay करना है दो चीज़ एक interest plus preference dividend पर जैसे preference dividend आएगा divide होना चाहिए 1-30 ये post taxes को free tax बनाना है बस पिर एक आखरी ratio है debt service coverage ratio मेरा आखरी ratio है debt service coverage ratio ये गर बैंक के लोग लोन लेते हैं तो बैंक वाला हमेशा calculate करना चाहेगा कि भाई बैंक लोन तो दे दिया अब बैंक को भी मेरे को हर साल principal and interest प्रिंसिपल and interest को pay करने के लिए उसके इस कितना fund available है तो company के पास क्या fund बसता है भाई लास्ट में जो बचा profit वो उसके लिए available है तो formula बनता है EAT जाने net profit पर जब EAT calculate हुआ है उसमें depreciation minus पक्का हो गया होगा इसमें cash लगता नहीं है तो add that कर इतना cash available है capital betting में याद करो EAT रगाता था add back कर दे लिए निकाल देगे लिए कितना cash विल्ट हो रहा है cash ये तो payment होने वाला है principal interest कितना cash available है अब इसमें वापस से add करेंगे interest interest minus profit निकालने के टाई तो बिरुकर निकालना है कितना cash में profit available है before paying interest जार interest को भी pay करने के पहले कितना profit available है इतना रुपया available है जिसके उसको चाहिए दो चीज़ एक principal का repayment आगला है interest का payment जार ये वाले bank को principal और interest का payment चाहिए ये दोलों payment करने के लिए कितना पैसा available है लास्ट ये बचा net profit, add back के deposition cash में कितना बचा है add back के interest कितना cash ने बचा है before paying interest जार तीन तरह का ratios होता है खड़ा मेरा आगला है investor analysis ratio अब investor का एक और नाम होता है owner क्योंकि हाँ जब investor का बात करते हैं यहाँ पर लोग बात करते है owner का भी point यारी equity shareholder के लिए अब जब हमारा equity वालों के लिए कुछ-कुछ ratios को lollipop है एक होता है ETS जातकरों पूरा income statement बनाएं लास्ट मेरे को मिलता है आपेश मालों आया वाए एक लाक मालों इसमें कुछ dividend दिए साथ हजार बाकि 40,000 कहा हो गया retained हो गया मालो number of shares कितना है दस हजार और बैच्छन तो लोग पूछे ETS यानि Earnings per share equity वालों के लिए कितना Earnings किया गया था एक लाक तो formula क्याने वाला है आफेश divided by number of shares तो एक लाक बाई 10,000 कितना हैगा 10 per share अब अगला होता है मेरा DPS और DPS का मतलब क्या dividend per share यानि equity वालों को हर share पे कितना dividend मिला तो वह dividend क्या मिला है साथ हजार निकालना है पर share तो डिवाइट करेंगे number of shares साथ हजार बैद 10 लर कितना हैगा 6 अगला मेरा calculate करने बूलेगा dividend payout ratio मेरा dividend payout ratio का मतलब जितना equity वालों के लिए कमाया उसका कितना percent dividend दिया equity वालों के लिए कमाये थे एक लाक उसमें से dividend कितना दिये हैं साथ हजार तो यानि इसका formula क्या बनेगा कितना equity वालों को dividend दिया out of उनका earnings कितना था एक लाक इंटी फॉर जारी साथ हजार का dividend देते हैं out of 1 लाक percentage के लिए अगर dividend पे करते हैं 60% अगर इसका dividend पे करते हैं 60% तो automatic मतलब है retain कितना किये हैं 40% जितना कमाये 60% दे दिये मने रखे कितना 40% तो रिष्टा नमबर 2 dividend payout ratio प्लस retention ratio मिला कर आएगा top percent तो यह था कुछ basic ratio अब इसके अलावा एक super important ratio है PE ratio या price earned ratio भाई कुछ याद रहे ना रहे इसको ज़रूर याद रखना है पूरे FM के हर question के अंदर में पूरे की पूरे FM के हर question के अंदर में चाहिए ते इसको यूज़कर फेक्ता है इन फाक्ट एक टर्म के अंदर में ये लोग ऐसा हरकत किया था शायद में 2023 में FM के हर question के अंदर में PE ratio था तो PE ratio ज़रूर याद होना चाहिए हमारा PE ratio मतलब क्या price earnings ratio अब equity वालों का price कहा मिलेगा market में तो यह आएगा NPS equity वालों का earnings क्या होता है EPS तो formula बनेगा NPS by EPS exam लेका क्या आर MPS देगा PE ratio देगा EPS निकालने मुलेगा कुछ भी कर सकता लेगा मेरा अगला है dividend yield ratio या फिर earnings yield ratio yield का मतलब क्या होता है return यानि कितना percent return कमाया अब equity वाला return क्या कमाया dividend कमाया या earnings कमाया short term investor के लिए dividend important है long time investor के लिए earnings important है तो EPS divided by कितना रुपया लगा के तो भाई या equity वालों में देगों बजार में MPS लगाया तभी शेयर आया तो EPS के DPS बाए MPS लिए तो और एक खलतो ratio है book value per share अच्छा सरी ये तो खलतो एक ratio था है book value per share equity वालों का books में कितना value है divided by number of share अब equity वालों का books में होता है दो-दो चीज क्या क्या होता equity वालों का balance sheet में equity share capital plus reserve and surplus निकालना है per share divided करेंगे number of share that मेरा आखरी आता है solvency ratio solvency ratio में 2-3 ratio तो लल्लू है current ratio पूरे दुनिया को पता है CA by CL अब मेरा quick ratio बोले यह इसका एक और नाम है liquid ratio यह इसका एक और नाम है acid test ratio इसमें करते है quick asset by current liability तुम लोग जब छोटा सिर्वा बच्चा ना था quick asset by quick liability मिस्का था पर formula होता है quick asset by current liability quick asset का मतलब क्या current asset minus stock minus prepaid divided by CA generally prepaid हमारे question में रटा नहीं है current asset minus closing stock by CA अब कभी-कभी question में बोल दे कि apply QA by QL अगर बोल दे तो हम लोग QA by QL करेंगे question उपता what is quick liability current liability minus bank order quick asset में दोनों को minus stock किया गया क्योंकि यह दोनों पैसा है जिससे quickly पैसा नहीं मिल सकता यह दोनों ऐसा asset है अब वालो रा मटीर stock है तो भाई पहले WAV बनेगा फिर FG बनेगा फिर debtor को बिचेंगे फिर पैसा आएगा तो इससे assets नहीं है इसे नहीं minus किये prepaid expense expense pay हो गया उसके पैसा वापन तुम मिले जाए नीजीवन में इसका benefit ही मिलेगा इसके minus किये current liability में हर इक जिनको जल्दी है पैसा पाने का except bank overdaft जिस bank में loan दिया उसको कोई हर वड़ी नहीं है पैसा जल्दी पाने का वो तो चाहेगा लेट करूँ तक उससे जादा मिले तो इससे equity में इसी minus किये minus कर दिये पर exam में खुछ ना बूले हम दो C.A. ली करेंगे unless question में Q.L. करने बूल रहे तो अलग बात है विरागला है cash ratio cash ratio में क्या नहीं वाला है जितना cash and bank balance है plus marketable securities cash and bank plus marketable securities divided by current liability अब इसके लाब मेरे को तीन ratio और जानना है एक होता है debt equity ratio आज यह नाम खुद बता रहा है debt equity ratio का formula क्या बनने वाला है debt divided by equity और जान देना जैसी शब्द equity आता है equity मतलब दूदो पैसा equity share capital जारी दूदो आज एक और ratio आता है capital या proprietary ratio मेरा आगला है proprietary ratio proprietary ratio का formula होता है कितना proprietor fund या shareholder fund था out of total assets इंटी तो आज यानि कंप्टी में जितना भी total asset लगाया गया है उसका कितना प्रसीशन पैसा proprietor या shareholder लोगों नहीं लगाया है और जान देना shareholder के अंदर में खाली equity या खाली presence नहीं दूरों आता है जान इसके अंदर में पता है क्या-क्या आने वाला है equity वालो का रूपया equity reserve and presence वालो का रूपया इसे कहेंगे proprietary ratio और मेरा एक आखरी ratio जो समझने का है वो है capital gearing ratio मेरा अगला है capital gearing ratio मेरा अगला question रूपत है capital gearing ratio क्या होता है कितना पैसा आया है fixed वालो से divided by कितना पैसा है equity वालो मतलब क्या debenture वालो को fixed obligation है reference वालो का fixed obligation है तो कितना रूपया है fixed वालो का टो debenture वालो का soit basketball andhost divided by कितना रूपया है variable वालो का variable में घल equity है जो बषए equity आता देखे देएक तरिजा भी आता है इसको बूर सकते हैं, fix divided by variable, इसको fix cost देना है, वो यह दू लूप थे, इसको variable देना है, वेच सिंगल आद्मी तो यह सारगा सारा ratio पड़े, अपड़ा फट हम दो start करते हैं, हमारा question चलो, फड़ा फट करते हैं हम दो सबते पहले, question number 1, हम दो साथी question करेंगे, पर साथ बहुत अच्छा question देगा, चलो, पहला लिखावाय है, the following figures and ratios are related to a company, sale दियावा है 30,00, मेरा GP ratio दियावा है 25%, लोगतुराण समझना पड़ेगा, GP ratio अगर दियावा है, 25% तो याद करना एक relationship था, COGS ratio आएगा 75%, तो COGS अगर में दो calculate करें, 30,75,000 कितना मिलेगा 22,00,000 परसेट, next, मेरा fix asset turnover, ये दुनिया में कोई भी turnover ratio है, formula क्या है turnover divided by वो, तो formula क्या है turnover मतलब sales divided by fix asset, 1.5, पर bracket में बूला है basis on COGS, जनी sale मतलो से जबाख चालो, COGS, और ये नहीं बूलता है, तो still लेते पर बूल जैसे, COGS मेरा stock turnover, stock turnover में कुछ ना बूले हम लोग हमेशा मानेंगे FG stock, FG stock में formula क्या मनेगा, COGS divided by stock, जैसे तो average stock होगा, मेरा liquid ratio, quick asset by current liability, current ratio, C by CO, debtor दो मेहना, जिकालेंगे credit sale पे, मेरा reserve and surplus to share capital दिया है, fix asset to network दिया है, बनाना क्या है, balance sheet, चोले काम करते हैं, फड़ा-फट balance sheet का format बनाते हैं, जैसे जो value आएगा, put करते चले हैं, फिलाल तो अभी मेरे को कोई भी value नजर नहीं आ रहा है, पर आराम से सब values मिल जाएगा, तो जो COGS आएवा है, साड़े-22 लाग, अफ़टा-फ़ट ना, तुम लोगो छोड़ा calculate करते वे चलना है, जो जो ratio यूज तो टिक मारते चलना, fix asset turnover ratio, still by FA के जगा, COGS by FA 1.5, COGS पता है, 22-50, जैसी 22-50 कोट करेंगे, fix asset इढ़र जाएगा, 1.5 इढ़र आएगा, 22-50,000 by 1.5 क्या होता है, तो 3-50,000 कोट करेंगे, किसरा ratio यूज हो गया, मेरा फोर्थ वाला ratio देखो किया है, stock turnover, formula COGS by average stock, दिया वा है 6, और मेरा COGS पता है, 22-50, जैसी value पुट करेंगे, average stock इढ़र जाएगा, 6 इढ़र आएगा, तो average stock कैगा, 22,03,000, divided by 6, calculate करना, 375, और यह average stock, जो opening plus closing by 2 होता है, और मेरे पूरे question में opening दूर closing stock अलगते हैं, मतलब मानेंगे, जो average है, वही opening यह वही closing है, तो मेरा current asset के अंदर में एक item मिलावे है, stock 375, इसको inner column में चाहँ दोने सब्सक्ता है, शलो point number 4 भी done, अब मेरा point number 5 liquid ratio, मेरे liquid ratio का formula क्या होता है, CA minus stock by CL, दिया है 1, मेरा current ratio है CA by CL, दिया है 1.5, अब यह दोनों को संग में use करेंगे, तो मेरे को CA CL दोनों मिल जाएगा, stock का value 375 पे value put करो, एक equation मनेगा, यह दूसरे equation मनेगा, solve करना, CACL मिल जाएगा, so current set minus top, by current liability equal to 1, so 1 into CACL क्याना जाएगा, CL, equation number 1, मेरा second equation सीधा यहां से मिलने वाला है, CA equal to 1.5, CL, equation number 2, तो जैसे ही CA की जगा 1.5, CL लिखेंगे, solve करना current liability मिल जाएगा, यह दर गया, यह दर गया, देखना current liability का value आएगा 7,50, शायद, current liability 7,50 जैसी value यहां पर put करेंगे, यह क्या आएगा, 1.5 into 7,50, 11,25, अब एक बात G1 में हमेशा याद आखता है, जैसी balance sheet का कोई भी एक site complete हो जाए, total करके total दूसरे तरह तुने जाना, तो देखो, balance sheet में fix this current asset आगया, 7,25, liability में भी लिखेंगे, 7,25, clear है यहां पर, अब अगला मेरे को निकालना है debtor, collection period दिया वहाए 2 मेना, और debtor क्या चीज़ पर calculate करते हैं, credit fill, साथ भर का credit दिया है 30,00, इसका period दिया है 2 मेना, तो भाई मेरा debtor कैसे मिलने वाला है, 30,00, divided by 12, कितना में जाएगा 5,00, अब जो मेरा cash and bank है क्या जाएगा balancing figure, तो total current effect में से यह दोनों को हटा दो, cash balancing figure, तो देखता है यह बाली कितना जाएगा, 2 racks पर दिया, ठीक है यहां तक, ताक्री दो ratio बचा, reserve and surplus to share capital, तो share capital भी कुछ है, reserve and surplus भी कुछ है, और आगे बोलता है fixed asset to network, fixed asset दो theorem पता है, network मिलेगा, fixed asset to network, 1.2, मेरा fixed asset कितना है 15,00, यह जाएगा इधर यह आएगा इधर, तो मेरा network कियाएगा 15,00, बाई 1.2, 15,00, दिवेड़ बाई 1.2 कितना होता है 12,00, अध्याने नेट वाईट क्या होता था, एक्विटी वालों का पैसा जारी दोनों मिला कर है साड़े बारा लाग और अगर ये दोनों मिला के साड़े बारा लाग है मिलको दोनों में बाट रहा है रेशो देखो दिया वैना 0.6 इसका है 1 तो साड़े बारा लाग को बाटेंगे 1 और 0.6 के ratio में तो 12.5 लाग divided by ये add करके 1.6 आया into 1 करेंगे ये मिलेगा 781.250 और 12.5 लाग में से इसको निकालो ये मिलेगा 468.750 आजरा देख्था क्या मेरा liability side match हुआ 20 लाग आया होगा जब ही टूटल 26 पच्चिस है तो 12 लाग 25,000 जो आया है ये पक्ता debenture या लेगा done question अबच्छे मेरा question अबच्छे मेरा question अबच्छे मेरा देखो क्या लिखागा है prepare balance sheet from the following information मेरा सब के पेले लिखावाए है 4,000,000 यहाँ पे एक word missing है equity share capital equity share capital 4,000 मेरा working capital DIY है मेरा working capital क्या होता है CA-CL मेरा back hold of DIY current diabetic apart है there are no fictitious assets बहुत अच्छा बात है in current assets there are no assets other than stock debtor and cash current asset मेखानी stock debtor and cash है वही मनते हैं मेरा closing stock is 20% higher than the opening यहनी opening closing अलग है तो average fix रहेगा मेरा current ratio di2.5 CA by CL मेरा quick ratio di2 quick asset by current liability पर question मोलता है quick asset by quick liability तब वो लेगे मेरा proprietary ratio यह लोग खुद एक नया बना कर दे दिया वैसे होता है proprietary fund by total asset पर लोग उल जल जो लिखा है मेरको OEC के साथ आगे बढ़ना पड़ेगा मेरा GP ratio 20% है मने COGS से 80% है मेरा stock velocity मने turn over है 5 stock के बारे में कुछ ना बूले मतलब FG stock formula COGS divided by average stock by debtor का दिया है 73 days इस साल ने मानो 300 पैसा दिन बनाना क्या है balance sheet तो भाई पहले CA minus CL पता है CA by CL पता है इसी को यूज कर जागे बढ़ना है चुरो FATAC से बनाते है balance sheet पहला एक पुदिशेर कापिटिल 4 लाक निब ज़ते हैं एक पुदिशेर कापिटिल 4 लाक मेरा working capital दिया है CA minus CL 1 लाक के T और current ratio is CA by CL 2.5 तो भाई CA by CL 2.5 है याने CA कितना हैगा 2.5 CL अब जैसे current asset की जगा लिखेंगे 2.5 CL मेरको current liability का वाली ने में जाएगा 2.5 CL minus CL is equal to 180 तो 2.5 CL minus CL होता है 1.5 CL is equal to 180 की जाएगा 180 by 1.5 180 by 1.5 कितना होता है 1,010,000 मेरा current liability आया है 1,020,000 तो मेरा current asset की जाएगा 1,010,000 इन्टू 2.5 यह आने वाला है तीन लाइगा बोले यहां तक हुआ मैंने इसे यूज़ कर लिया इसे यूज़ कर लिया मेरा bank order दिया 13,000 जो current liability के अंदर में आएगा inner column में अब अगला बोलता है current asset में तीनी item है stock, debtor और cash current asset में तीनी item हाएगा stock, debtor और cash closing stock is 20% higher देंद ओपनिंग उसके impact तुरन पर भी नहीं पता कि यूज़ को ना closing पता है ना opening अब यह काम करे quick ratio को use करते हैं अब जैसी सारा value put करेंगे मेरेको पुरन closing stock में जाएगा current liability कितना है भाई? current asset है 300,000 minus stock मेरा current liability है 120, minus overdraft होता है 10 120 minus 30 क्या होता है? 90,000 इसी गुण दो solve करना मेरेको मिलेगा closing stock का value है और तुम तो calculate करेगा मेरा closing stock आने वाला है 120,000 closing stock आया 110,000 अब दिएक बात लिखा है closing stock is 20% higher than low price मेरा closing stock आया वाए 110,000 जो opening से 20% ज्यादा है जिर अगर बैचास opening stock 100 के बराबर है तो closing stock 120 के बराबर है तो अगर भाई 120 को represent करता है 100 का value क्याएगा मिल नी जाएगा तो calculate करके निक्सा मेरा opening stock के पना आने वाला है 120,000 120 के बराबर है 100 का value आएगा 1,000 अगर तुलों ने opening stock निकाल करे क्या बैए opening पता है 1,000,000 cruising पता है 120 तो average stock कितना आने वाला है 1,000,000 और average stock का का काम कहां आता है stock turnover ratio गो यह काम करते है stock turnover ratio को use करते है QGS by average stock भी आवाय है 5 मेरा average stock कितना है 1,000,000 मेरा average stock है 1,000,000 तो QGS के आने वाला है 5 into 1,000,000 यहनि 5,50 अब 1 और QGS है अब गो GP ratio अगर 20% है मतलब QGS 80% है QGS अगर 80% है QGS का value पता है और अगर यह 80% है उस tail तो tail value मिल नहीं जाएगा sale value calculate करना यह आएगा 551 के बराबर है तो 100 का value आएगा 687,500 कुछ ना बोलते हैं मालेंगे पूरा credit में अब जैसी credit के लाए हम दो पुरन calculate करेंगे debtor debtor 365 days in a year है 73 days का है यह आएगा 687,500 by 365 एक बिंका मिला into 73 यह शायद आएगा 137,500 total current asset में 3 दरों को हटा दो cash आएगा 42,500 शायद बस यहाप एक fix asset लिखना बचावा है हम उसे सारा ratio यूज़ कर लिया except propriety ratio अब इसको यूज़ करके मिलको निकालना है मेरा fix asset का वाली क्या लिखा है fix asset by proprietor fund is 0.6 मेरा fix asset by proprietor fund है 0.6 fix asset नहीं पता proprietor fund में share capital के साथ reserve and surplus भी होता है reserve and surplus क्या और नहीं पता और मेरा fix asset by proprietor fund है 0.6 तो भाई अगर हम ऐसे लिखे fix asset by proprietor fund है 0.6 मेरा proprietor fund का total मेरे को नहीं पता है ना fix asset पता है तो एक काम करते है proprietor fund को माल लेते है x तो fix asset क्याएगा 0.6 अब दीके मेरा liability में क्या आएगा proprietor fund को मानावा है x प्लस एक लाग भी सदावा liability का total 50 share capital 4 लाग है तो रिजर्व कितना मिल जाएगा प्लस प्पार करना है P.A. अचाउंट पॉर यारें इंडिंग 21st मार 2015 और बारेशीद अज जब P.A. अचाउंट बनाने बूले तो आईदर तूम लोग चाओ तो P.A. अकाउंट के फॉर्म में बना सकता है या अगर चाहो तो इंटर स्केटमेट के फॉर्मेट से भी बना सकता है दोनों से रही है चलो भाइ देखो इतना लंबा चौड़ा क्वेशन है कभी भी इतना लंबा च्वेशन है को मच जाना खाली एक रूपिया खुजिना है रूपिया कहा है कि जब तक ratio के अंदर में कोई ratio में एक value नहीं मिलेगा दूसरा मिलेगा कैसे पूरे question में देखो मेरे को रुपीस खाली एक ज़़ा नजर में आया है networking capital formula क्या होता है CA-CN तो पक्का CA by CA गहीं होगा वो देखो दिया वै current ratio CA by CA इन दोरों से CA-CN मिल जाएगा एक वाँ CA-CN मिल गया current set to stock stock मिल जाएगा stock पता है इसके stock turnover ratio निकालना है on sale तो sale मिल जाएगा और हम बताते है ratio analysis ने sales से बढ़िया पर नमबर ही नहीं होता है जैसी sale मिलेगा तो देखो मिरे को collection period पता है debtor मिल जाएगा sale पता है fix asset by turnover ratio ते fix asset मिल जाएगा sale पता है मिरे को net profit मिल जाएगा sale पता है मिरे को variable cost मिल जाएगा तो sales से बढ़िया नमबर होता ही नहीं है तो पहले हमेशा एक नमबर खोजना क्या है उससा ratio खोजना फिर आगे जिरे जिरे अपने आप पोटा रहेगा बनाते है balance sheet है कियो पर examine tick पक्का मारना कौन-कौन सा ratio यूज की है टिक नहीं मारेगा तो पलठे लेगा हर पांच मिनेट वही सेम ratio को यूज कर किसी नमबर निकाल ले और खोज होई जा रहे है बोके होते हैं सब्सक्राइब देखो मेरा अच्छा लिखावाया है networking capital 10 लाग मेरा networking capital क्या होता है CA-CL और मेरा current ratio क्या है 3 ये क्या होता है CA by CL CA by CL 3 है तो CA आएगा 3CL अब जैसी CA की जगह लिखेंगे 3CL तो 3CL-CL माना है 2CL 2CL आया 10 लाग मना current liability आएगा 5 लाग तो ये फाल्तु फाल्तु वरिखिंगोर तो लोग आराम के एग्जामी बनाना हम नहीं बनाएगे अब current liability आया 5 लाग, current asset आएगा 5 लाग इंटु 3, 15 लाग चुल ये दोनों को यूज कर लिए अब मेरा current asset to stock जिया है 3.2, current asset to stock तो current asset by stock 3.2 मेरा current asset कितना निकाला है 15 लाग, तो जैसी value 15 लाग put करेंगे, मेरे को stock नहीं में जाएगा calculate करके देखना stock का value आ जाएगा 10 लाग अब अगला मेरा asset test ratio दिया है यारे quick ratio, quick ratio का formula क्या होदा है, CA- stock by CL अब चीज ऐसे में को किलो भी पता है, CA भी पता है, stock भी पता है, CL भी पता है, तो खली cross check करने में काम आएगा तो 15-10 पांच लाग by पांच लाग 1 आएगा 1 मतलब 7 लाग तो बड़े-बड़े question है, दो-तिन ratio फलतो होता है, अब मेरा stock तक आया है, अब stock से related देखो ratio है, अगला stock turnover ratio, stock के बारे में कुछ ना बोले हमेशा बाते हैं, CA stock formula COGS by average stock, तो COGS by average stock होना चाहिए 5 पर ब्रैकिज ने बोला है, COGS पे मत निकालो, sales निकाले, तो formula COGS by stock नहीं आए 10 लाक, तो sale कितना हैगा, 10 लाक into 5, 50 लाक, और भाई, sale value से बढ़िया पर नंबर होता ही नहीं है, sale आपके फटपट बहुत कुछ निकालेगा, अब जैसी sale आया लगे हाँ, तो debtor निकालो, मेरा collection period दियावाए है 30 दन, साज में 350 देज मानना है, तो भाई, debtor कितना नहीं व आया, debtor का period 30 days, यह आएगा, share 41667, stock debtor मिल गया हैंदी, cash and bank मिल जाएगा, 15 लाक में stock or debtor को minus करिया आएगा, 8333, 3 अब अगला देकर मेरा कौन सा ratio बचावा है, fix asset by turnover ratio, धंग से चोप खोल के देखना, fix asset turnover नहीं बोला है, fix asset turnover होता, formula होता, turnover by fix asset, यह लिखा है, fix asset by turnover, यानि fix asset by turnover, कितना है 1.2, turnover पता है, तो मिल जाएगा, fix asset, fix asset, मेरा fix asset by sale दिया है, 1.2, sale value है, 50 लाक, जैसी value put करेंगे, 50 लाक, fix asset कितना हैगा, 50 लाक into 1.2, 60 लाक, तो fix asset आजाएगा, 60 लाक, और हम बार बार एक चीज़ बोलते हैं, जैसी कोई एक side खतम हो, उसका total कर दो, asset side done, कितना है, total 35 लाक, मेरा liability side में दे कितना आने वाला है, 35 लाक, clear है, अब आगे देखो क्या दियावा है, आगे I think कुछ है नहीं दियावा है, जो काम आ सकता है, अब मेरे पास option नहीं है, मेरे को inter statement बनाना पड़ेगा, question आगे सब लिएगा, अब मेरा variable cost यह सब दियावा है, तो देखो, sale पता है, 50 लाक, interest treatment का format बना ले, minus variable cost contribution, minus fixed cost EBIT, minus interest EBIT, minus tax EAT, अब last का chart line देखेगा न, बहुत कुछ इस बारे में लिखा हुआ, पहला बूलता है, taxation nil, बहुत ही वड़ीया बात है, मेरा interest का rate दिया हुआ है, 12%, interest का rate है, 12% पर loan नहीं पता है, मेरा variable cost दिया है, 60%, कुछ ना बोले, मतलब sale का, 50 लाक का 60% क्या होता है, 30 लाक, contribution कितना जाएगा, 20 लाक, मेरा net profit to sale दिया है, 10%, यानि net profit कितना percent sale है, 10%, 50 लाक का 10% क्या आता है, net profit मने यह कि, 5 लाक, यह 5 लाक है, आप बिना tax दिये, तो EBT भी है 5 लाक, अब आपस ब्रीच में अटके वे हैं, अब कुछ और यूज़ करना पड़ेगा, क्या यूज़ करना पड़ेगा, देखो, financial leverage, 2.2, मेरा DFL आता था इस interest की वज़े से, तो formula क्या आएगा इसके उपर EBIT by EBIT, EBIT पता है, EBIT लिमें जाएगा, EBIT by EBIT है 2.2, मेरा EBIT निकाला वहाए है 5 लाक, तो जैसी 5 लाक लिखेंगे, EBIT क्या आएगा, 5 लाक इन्टो 2.2, 11 लाक, 29 यहां 11, मतरब बीचने मिला 9 लाक, 29 यहां 11, यहां 5, यहां बीचने मिला 6 लाक, इंट्रेस्ट आयावाई है 6 लाक, इंट्रेस्ट का रेट है 12%, इंट्रेस्ट आयावाई 6 लाक, इंट्रेस्ट का रेट है 12%, लोन मिलेगा 6 लाक बारा परसेंट, पचास लाक, तो भहें मेरा लोन, आयावाई यह डिविंचर आयावाई है, कुछ और बचावा है, येस बचावा है, मेरा अर्निक्स पर शेर, इच ओफ रुपीज टेल, हर शेर का दंग 10 रुपे है, EPS दियावा है 10, EPS का फॉर्मुला क्या होता है, EAT by number of shares, आप इस्टों है निके किया पे, EPS दियावा है 10, फॉर्मुला होता है EAT by number of shares, बिर EAT पता है, 5,000,000 value put करो, तो number of shares नहीं में जाएगा, 5,000,000 divided by 10 कितना है, 50,000 share, और हर एक share का दंग कितना है, रुपीज 10, रिक्विडी share का पॉर्मुला हैगा, 50,000 into 10, 5,000, अब बुलेगा, जो बाकी balance है, वो क्या बच गया, बिज़ावें सब्सक्राइब, calculate करके देखना है, ये value आजाएगा, शायद, पॉर्मुला है, ये वाला है, ये वाला है, ये वाला, ये खाली cross check कर दे लेका हम आएगा, मेरा बुक राली पर शायर हमेश्या equity वालो के लिए निकालते है, equity वालो का दो-दो पैसा, 15 प्रस पास के लागे 20,000, divided by number of shares 50,000, इतना है अच्छा लिस, जो माच गया, मेरा total liability to network, total liability का मतब total external liability होता है, 55,000, by network था 20,000, 55,000, by 20,000 होता 2.25, जो माच कर रहे हैं, done, तो ये था एक लाज जवाब question, इससे भी beautiful question अभी बचा है, question number 4, तो लोग marathon में only good questions cover कर रहे हैं, फल्तु फल्तु questions cover नहीं कर रहे है, good question किये है, फल्तु अपने अप हो जाएगा, question 4 पो लिखा है, using the information given below, prepare करना है, balance period of sky private limited, मेरा current ratio दिया है 1.6 is to 1, मेरा cash and bank है, 15% of current asset, मेरा debtor turnover ratio दिया है 12, debtor turnover ratio क्या होता है, sale by debtor, मेरा stock turnover ratio दिया है 16, stock के बारे में कुछ नहीं बुले, FG stock मने CUGS by stock, मेरा creditor turnover ratio दिया है 10, creditor depend करता है purchase पे, तो purchase by creditor, पर बारके तो बुला purchase दिया है, तो CUGS को रुका दे, CUGS by creditor, मेरा GP ratio दिया है 20% मने CUGS, 80%, मेरा capital garing ratio दिया है, यानि fix divided by variable value, मेरा depreciation rate दिया है 15% on WDV, और net fix asset दिया है 20% of total asset, तो मेरा वोसर बटा ये numbers बताए क्या है, share capital दिया है 25, current liability में 2 item आएगा, creditors and provision, दोनों मिलाके है 68,50, बासिता question दिया है, यानि एक मात्र value दिया है current liability का total, तो सुचों किस्ते शुरू करें, मुझे current liability पता है, बेरा current ratio है CA by CL 1.6, तो जैसी current liability पता है value put करेंगे, क्या मिल जाएगा CA, ये कितना हैगा भई, 68,50,000 into 1.6, एक करून दौलाग साथ हजार, तो current asset का total है 1096, 4 times 0, very easy, पहला ratio यूज हो गया, मेरा cash and bank बूलता है 15% of total current asset, by total current asset just निकाले, मेरा cash and bank इसका 15%, इसका 15% कितना आजाएगा, 16,40,000 होगे, very easy, तो मुने एकना ही easy विट्यों करा रहे, मैं आज सांगे, stuff, आगे एक number भी निकलेगा, जो मंचाह ratio यूज अब आगे एक number भी निकलेगा, जो मंचाह ratio यूज अब आगे, आगला sale by debtor तो भया ना sale पता ना debtor, अगला seo जीज बाय स्टॉक ना seo जीज पता ना stock, अगला CEO जीज़ रहे क्रेटर ना CEO जीज़ पता ना क्रेटर Capital Garing Ratio तक तो भाईया पहुंची नहीं पाएंगे और Depreciation Rate भी आए पर Fixes विखसे रहे कुछ नहीं पता है हलाकि एक चीज़ ज़रूर तुम लोग निकाल सकता है मेरा Net Fixed Set दिया है 20% of Total Asset Total Asset का 20% यह है अगर यह 20% है मतलब यह पक्का 80% है तो अगर यह 80 के बराबर है तो 20 का वालू तक तो मिल जाएगा यह कितना हैगा 109640 अगर यह 20 के बराबर है मतलब यह 80% के बराबर है तो just divide it by 80 करें कितना हैगा Total हैगा I think 137 510 Total बन जाएगा same और 20% निका देंगे यह मिलेगा 27,46,000 यहाँ तो राइट होगा मेरा depreciation rate दिया है 15% on WDV यानि जो भी option WDV रहा होगा इसका 15% यह आया होगा तो अगर यह मालो 100 है तो यह 15 है होगा मतलब यह 80 के बराबर होगा इसे यह दोनों गालीजिन दें जाएगा यह शायर आएगा 3,2,2,3,5,2,9 यह आएगा 4,8,3,5,2,9 अब जो मेरा बचावाई है बसो बचावाई है यहां तो इसी था question यह पेल बानो बस यह हिस्ता इसी था अब आगे बही question को करने का और तरीका यह नहीं है एक मतल तरीका है जो हम दो डिस्कस कर रहे हैं देखो रेशियो नमबर 3 और 4 को संग में लेकर कलते हैं डेटर तर्णोवर रेशियो सेल बाइटर 12 तो मैं ऐसे लिखते हैं सेल बाइटर 12 जानी सेल कितना आएगा 12 इंकूड़ डेटर इंडल सक्षी है मेरा स्टॉक टर्णोवर होता है COGS बाइट स्टॉक हुआ है 16 तुम ऐसे लिखते हैं COGS बाइट स्टॉक है 16 जानी मेरा COGS क्या आने वाला है फूला इंकू स्टॉक अब आगे देकर मेरा लिखा वाया है GP रेश्यो दिया वाया है 20% मनें COGS 80% of सेल है तो हम COGS की जगा लिख देते हैं 80% of सेल वो किसके बराबर चल रहा है इंकूला इंकू स्टॉक जानी सेल क्या ऐसे नहीं लिख सकते है 16 divided by 80% 16 divided by 80% निकालो कितना बन जाएगा 20 into stock तब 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 अब देगो मेरा सेल 12 into debtor भी है देगो मेरा सेल 20 into stock भी है ज़र हम यह नहीं वो सकते 12 into debtor is equal to 20 into stock तो 12 into debtor is equal to 20 into stock ज्यारी मेरा debtor और stock का ratio मिल जाएगा कि इतना हैगा 20 by 12 यह multiple है 4 का बने 5.6 ज्यारी मेरा debtor और stock का ratio है 5.3 total current asset पता है इसमें cash and bank हटाओ तो दूनों मिलाके stock debtor दियाएगा यह बाट रहा है 5.6 खरीट रेशियो तो बोड़े वाँ यह हुआला question तो चले काम करें एक वार फड़ा फड़ काल्कुलेट करें यह आइसिंग दूनों मिलाके 93.2 लाग तो लाजार खा जो बाटना है 5.3 के ratio में तो divided by 8 10.25 करेंगे यह मिलेगा debtor I think 58.2,500 और यह आएगा 3.493.5 क्या मैंने सही लिखा? अब जब debtor और stock मिले गया तो क्यों ना लगे हाथों मेरे को sales मिले जाएं? अब sale क्या है? 20 इंटू stock stock का value जच निकाले इसे 3.493.5.0 तो 20 इंटू 3.493.5.0 देखना मेरा sale value कितना जाएगा? 6,9,8,7,4,10 आयावा है sale value अब अगला देखें मेरा क्या लिखावा है? अब एक मेरा creditors turnover ratio चाहिए वो cogs by creator है, cogs तो मेरे को पता ही है तो अगर sale पता है तो cogs क्या था? 80% of sale तो cogs मिल जाएगा ना cogs आएगा इसका 80% 55896.0 अब इससे मेरे को आरां से creator मिल जाएगा cogs पता है divided by creator है 10 तो cogs by 10 कर देंगे क्या मिल जाएगा? creator जाएगा 5589600 और जैसे ही इस total value में से इसको हटाएगे जाएगा च्वल 6400 आया यहां तर? तो माइं जाएगा निक्स मेरा क्या है? एक मात्रा रेश्यो बचा है capital gaining ratio वो है 0.6 मेरा capital gaining ratio क्या था? variable divided by fixed अब देखो भई मेरा variable में कौन कौन है? खाली 12% long term debt sorry fixed में यह एक मात्रा है मेरा fixed में divided by debt यह है capital gaining ratio कितना दियावे है 0.6 तो भई मेरा debenture divided by equity share capital plus reserve and surplus is 0.6 यहानि 0.6 divided by 1 अब तुदो इन दोनों में balancing figure लगाए है तो हम कैसे calculate करें? तो भई total value तो पता है? उसमें से अगर इसको हटा देंगे तो यह दोनों मिला के value आ जाएगा जो बाट रहा है 0.6 to 1 के ratio तो यह काम करें इस total में से 1375, 4.0 minus 68 lakh तो 3000 करेंगे I think जाता है 69 lakh 69 lakh जो है उसमें equity भी है debt भी है और ratio के debenture का है 0.6 इसका है 1 तो 69 lakh को बाटेंगे 0.6 और 1 के ratio में तो यह काम करें 69 lakh divided by दोनों मिला की 1.6 into कर देंगे 0.6 तो debt मिलना ही में जाएगा कितना हैगा 25 875 00 और जो बाकी balancing figure मिला यह मिलकों मिल जाएगा equity share capital plus reserve and surplus reserve कितना जाएगा शायद अठारा बारा पांस है अठारा माइंड इब्लूइंट question अठारा question जबर्दस है हम लोग किये थे अराउंड पैंतालेस question हम पर्ष्टून के खली मनन्स private limited gives you the following information relating to year ending 31st March 2023 अठार मेरा current ratio दिया है 2.5 is to 1 CYCN मेरा debt equity ratio दिया है 1 is to 1.5 1 upon 1.5 मेरा return on total assets मने रोटा इसका formula दिखो को एसे तो खुदी बोल दिया after tax मदा अर्निंग after tax so net profit यह EAT by total asset 15% है मेरा total asset turnover ratio दुनिया में कोई भी turnover ratio है formula क्या turnover divided by वो so turnover मतब के दिवाइज़ बाई total asset GP ratio ratio 20% है मने COGS 80% है मेरा stock turnover ratio दिया है 7th stock के मारे में कुछ ना बोले मानें FG stock formula क्या COGS divided by average stock मेरा net working capital दिया है मने CA minus CL मेरा fixed asset दियावा है एतना equity share add rate यह equity share capital दियावा है 60,000 9% preference share of rupees 10 preference share capital दिया है opening stock दियावा है मुझे calculate करना है 4 ratio quick ratio, fixed asset turnover ratio proprietary ratio, proprietor fund by 2% into 100 and easier और यह सब को calculate करने के पहले हैं हम लोगे एक balance sheet बनाना पड़ेगा तो यह question relatively easy है इसने ज्यादा complications है लेकान करते हैं फड़ा फड़ बनाते हैं balance sheet सबते हैं लेना मिरको की number ही खुजना पड़ेगा अब जैसे मेरा c y c l है 2.5 c y minus c l है 13 यह कई question में आता है c y c l निकलने में काम आएगा तो c y c l 2.5 है यानि c y आएगा 2.5 into c l जैसी current asset में 2.5 c l लिखेंगे 2.5 c l minus c l है 13.15 तो यानि 1.5 c l है 13.15 तो c y l आएगा 13.15 by 1.5 कितना मिल जाएगा 9 lakh तो मेरा current asset कितना मिलेगा c l है 9 lakh 9 lakh into 2.5 कितना आने वाला है 22 lakh 15 very easy तो मेरा 0.1, 0.7 हो गया ठीक अब जिखेंगे मेरा fix asset DIY है 30 lakh सीदा लिख जाते है fix asset 30 lakh बाहर बाहर बोलते हैं कोई भी एक site खतम हो जाए तो रहन तरदो total दूसरा total बाहर ले जाए बाहर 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 है तो मेरा अगला equity share capital दी है 1 lakh 9% preferential capital शैना अब आगे मेरा opening stock दी है पक्का opening closing का जमिला में काम आएगा अब देखिए अब हम लोग अगला कौन सा ratio यूज कर सकते हैं I think हम लोग use कर सकते हैं total asset turnover आप मेरा total asset turnover ratio का formula turnover by total asset वहने sale by total asset है 2 asset का total दियावा है 52,53,53 तो जैसी value put करेंगे मिल जाएगा sale value 52,53,000 x 10,000 x 2, इतना हैगा 1 crore, 5 lakh sale value से अच्छा कोई number होता ही दिए अब अगला sale value पता है मेरा gp ratio दिया है 20% मने cogs है 80% इससे मेरे को cogs मिल जाएगा अगर cogs निकालेंगे यह आएगा I think 84 lakh अब cogs क्यों निकाले मेरा stock turnover ratio में काम आएगा formula क्या cogs by average stock है 7 और मेरा cogs निकालावाए है 84 lakh तो average stock क्या आएगा 84 lakh divided by 7 मतलब 12 lakh तो एको मेरा average stock आएगा 12 lakh मेरा average stock क्या होता है opening plus closing by 2 opening दिया वैना closing निजाए तो opening plus closing by 2 opening है 11.40 तो यह आएगा I think 12 lakh stock is up तो current asset में stock आएवा है 12 lakh 60 done अब ज्यादों के ratio खास बचावाए है नहीं अब debt equity ratio को use करते हैं ताकि मेरा balance sheet खतम हो जाए मेरा debt equity ratio कहाँ गया 1 is to 1.5 debt equity ratio यानि एक debt भी है और equity के अंदर में दोनों आता है debt और equity का ratio अब मेरे को ना ये value पता है ना ये value पता है पर भाई 50 to 50 में से अगर इन दोनों को हटा दे 9 प्लस 6 15 lakh हटा दे तो बाकि बस्ता है 37,50 जिसमें debt भी है equity भी है और ratio क्या है 1 और 1.5 यह 1 है यह 1.5 है तो इस 50 to 50 में से इन दोनों को हटाओ 15 lakh ये बस्ता है 37,50 जिसमें बाट रहा है 1 और 1.5 के ratio में तो divide कर दो 2.5 से I think debt आजएगा 15 lakh रुपिया ना और equity आएगा 22,50 इसमें 18 हटाओ बाकि आएगा 4,50 that's it अब एक काम करते हैं calculate करते हैं मेरा पहला अच्छे कोई और ratio बचा वे क्या point number 3 return on total asset 15% मेरा return on total asset क्या था net profit by total asset 15% total asset पता है तो मेरा net profit ये ये आएगा इसका 15% तो 52,50,000 का 15% क्या होता है 787,500 अब AAT में माइनस क्या करते हैं income statement को याद करें preference dividend तुले सब क्यों निकाल रहे हैं EPS के लिए अब AAT में माइनस करते हैं preference dividend कितना है 6,00,000 ता 9% of 34,000 याने मेरा आफिश कितना आजाएगा 733,500 अज 4 पार्ट निकालना है पढ़ा पढ़ा निकालते है पहला पार्ट है quick ratio formula क्या quick asset by current liability quick asset मतब CA minus stock by CL तो 22,50,000 minus 12,60,000 990 divided by 9,00,000 कितना आजाएगा 1.1 मेरा अगला है fix asset turnover ratio दुनिया में कोई भी turnover ratio है formula turnover वह है turnover का मतलब sale divided by fix asset sale value पता है एक तरोड 5,00,000 divided by fix asset 30,00,000 I think कि आजाएगा 3.5 मेरा अगला है proprietary ratio proprietary ratio का formula प्रोप्राइटर फंड by total asset proprietary के अंदर में कौन आता है equity preference दोनो तो equity वालो का ये 2 रूपया preference वालो का ये तो तीनों को जोडेंगे अटारा लाइगा Mouse पर चेस्ट पचाहएगा यहाएगा 54.29% लास्ट पे कैल्कुलेट करना APS जो आएगा आफेश by number of shares यह रहा आफेश divided by number of equity shares कितना दियावा है 150,000 जो आएगा 4.075 per share Done करते हैं हमारे श्रक्र का आफेश लो पेशन question number यह है रिलिटमीजी question number फेस्ट question 6 को लाष्मी करते हैं पहले कर्ड़ते question 7 from the following ratios and information given below prepare करना trading account, real account and balance sheet of ABC limited मीर अफिक सेट दियावाय है closing stock दिया है stock turnover ratio 10 यहाँ जीए आवरे जोगा अवरेश by average stock बिराज GP ratio 25% है मनाज POGS 75% है बिराज net profit ratio scale कर रहेगा net profit 2 capital 1 by 5 capital 2 total liability 1 by 2 fixed asset 2 capital 5 by 4 fixed asset by total credit 5 by 7 यही है फ़र बैलेंशीट बनाते हैं जो जो value दिया value put करते हैं बाकी अपने आप मिलेगा पहले बैलेंशीट यह ट्रेडिंग यहीं बना लेका है मेरा fixed asset DI 40,00,00 3 रहे लिक्ते हैं fixed asset 40,00 मेरा closing stock DI 4,00,00 current asset के नीचे 3 रहे लिक्ते हैं closing stock 4,00 मेरा stock turnover दिया है 10 formula COGS by average stock अब opening के बारे में कुछ बोला नहीं है तो opening closing average के मन लेगे तो COGS by stock है 10 stock दिया है 4,00,00 तो COGS हैगा 4,00,00 into 10 40,00,00 मेरा COGS का value आयवा है 40,00,00 हम चाहे तो सीदा लिखते हैं COGS यहाँ पे 40,00 यह use हो गया और मेरा GP ratio अगर 25% है वनलब COGS 75% है COGS का value पता है जो 75% के बराबर हुआ तो 100 का value भर को मिल जाएगा तो एक काम करें अगर हम दों calculate करें मेरा sale value आने वाला है बहुत ही गंदा नमबर आएगा 533,33,33 ऐसे कुछ आया मेरा GP ratio अगर 25% है तो मेरा COGS 75% है और COGS का value मेरा इतना आया तो मेरे को GP तक तो मिल गया 1,33,33,33,33,33,33 तो by GP आया है 1,33,33,33 मेरा net profit ratio तो मेरे तो मेरा net profit ratio है 20% है मिलेगा सेल से मिलेगा स्यॉजियस पता यानि याँ पर उपसें क्लोजिंग से नहीं है यहाँ पर अलग रहेगा ओ वाव क्या question है मेरा fixed asset to capital है 5 by 4 मेरा fixed asset by capital है 5 by 4 मेरा fixed asset का value है 40,00,00 तो जैसी value पुट करेंगे मेरे को capital मिलेगा capital calculate करना 40,00,00 into 4 divided by 5Y का 32,00,00 तो मेरा capital आयवा है 32,00,00 अब अगला fixed asset by total current asset है 5 by 7 तो fixed asset पता है by current asset है 5 by 7 fixed asset अगर लिखते हैं 40,00,00 तो मेरा current asset आने वाला है 56,00,00 तो जैसी एक side खतम हो total कर तो 96,00,00 तो जैसी एक side खतम हो total कर तो 96,00,00 तो जैसी आयवा है 96,00,00 जैसे नाइस प्रेशन नाइस प्रेशन अब अगला मेरा net profit to capital है 1 by 5 net profit by capital है 1 by 5 capital पता है 32,00,00 तो net profit आएगा 32,00,00 by 5 6,00,40 तो मेरा PL के अंदर में net profit आएवा है 6,00,40 अब अगला मेरा net profit ratio दिया वा है 20% net profit ratio होता है net profit by sale into 100 तो इससे मेरे को sale value मेलेगा net profit अगर 20% के बराबर है तो 100 का value मतब sale value मेरे को मिल जाएगा calculate करना ये कितना आने वाला है 32,00,00 अब मेरा sale आया 32,00,00 GP 25% है तो लिखते हैं 2GP इसका 25% कितना आने वाला है 8,00,00 sale आया 32,00, GP आया 8,00, यानि COGS है 24,00,00 और अगर COGS 24,00,00 है अब लगाएंगे COGS by average stock का formula बजब question मेरा COGS है वाला है 24,00,00, value put करो तो average stock कितना मिल जाएगा 24,00,00 divided by 10 और मेरा average stock क्या होता है opening plus closing by 2 2,40 closing stock मेरे question में दियावाए है 4,00,00,00 तो जैसी value put करेंगे मेरे को opening stock मिलेगा 80,000 यानि मेरा opening stock है 80,000 मेरा closing stock है 4,00 बाकी balance आजाएगा purchase अगर हम दो calculate करें यह आएगा I think 27,20,000 अब यह चला जाएगा by GP 8,00,00 और यहाँ पे two other expense बोल के आजाएगा 1,60,000 तो trading field तो हो गया अब मेरा बचा क्या खाली एक मात्र रिश्यो बचा capital to total liability 1 by 2 अब capital to total liability याद करना total liability का मतब यह नहीं होता है total external liability है इसमें क्या आता है debenture and current liability मिला के अब मेरा capital है by total liability 1 by 2 capital कितना है 32,00,00 तो मेरा total liability का 32,00,00 64,00,00 यानि दुनों मिला करायव है 64,00,00 जैसी value put करेंगे मेरा balance sheet होता है खाला ठेक अगला question तो सब question का बाव है question number 6 हमारे ratio analysis का आफ़ी question इसमें छोटा सा correction है asset turnover ratio 8,00,00,00 5,00,00 from the following information you are required to prepare a summarize value sheet for rudra limited for year ending 31st mark 2000 bytes जब इतना बड़ा question देखो बस खाली एक value पोजिने का परयास करना कौन सा है वो बाली है और देखो एक मात्र value जो तुम लोगों शायद question में देखेगा वो कौन सा है cash है और cash related तो कोई ratio होता ही नहीं तो जनकर करेंगे क्या बाकि देखो इस question का खासियत ही है कि एक line में लिखा जाएगा कितना है favorite chapter हो इस question का एक line में लिखा जाएगा debt equity ratio, debt by equity current ratio, CA by CL asset test, CMI, QA by CL fix asset turn on निकाला है based on sales, sale by fix asset stock turn on निकाला है, sale by average stock stock to debtor, sale to network capital reserves, GPs, COGS to creator पर भाई, number तो बता जो cash के साथ कोई ratio हो कौन सा ratio यूज़ करें जिसमें मेरा cash का माईगा भ्यंकर वाला case question एक काम करते हैं, balance sheet का format बनाते हैं और देखते हैं यह कैसे होगा अधिवभभ लोग जो questions कर रहे हैं न ratio का, exam में जरूरी नहीं इस तरह का question आएं पर इस level को question करने के बाद बाकी जो तुम लोग करेगा वो तब easy लगेगा तुम लोग जो best questions हो चुनके हम लोग ले लिए तुलो ज़रा देखे क्या लिखे भई क्या लिखे बैली शीट बनातों लिए लिखे क्या हम खाली एक मातर नंबर लिखने के लिए वह है cash जो current asset के अंदर में लिखते है cash पांच लाग लाग और आगे कुछ नहीं पाता चुनके अब एक काम करें ज़रा देखे क्या कैसे किया जाए line by line पढ़ते है question में क्या है बिरा debt equity ratio दिया है 1 to 1 तो कुछ equity रहा होगा जिसमें equity share capital reserve and surplus होता है और कुछ debt है कितना है वो नहीं पता पर कुछ है पस ratio के equity और debt का 1 to 1 यानि जितना ये है उतना ये है मेरा current ratio दिया 3 to 1 CA है तो पका कुछ CL भी रहा होगा कितना है भगवान जाने asset test ratio में CA minus stock by CL है पर कुछ नहीं पता भी मेरा fix asset turnover ratio यानि fix asset पका रहेगा stock turnover है मतब stock पका रहेगा कुछ debtor भी होगा stock to debtor sale to network capital to reserve GP 20% है COJS 80% है पर भी कुछ भी नहीं पता COJS 2 creator और interest दिया है long term loan पढ़ा है question खता क्या करें G1 में खतरना को अलाटके है जा G1 में खतरना को अलाटके एक क्यू पाए है आंग बन करो X को याद करो पर तुम बोले हैं यहां पर X लेक इसको यहां तो सभी balancing figure चल रहा है तो एक काम करते हैं यहां पर हम बार बार बूलते है ratio में सबसे काम का number होता है sale sale को एक flow सब आ जाएगा देखते हैं sale related ratio क्या क्या है fix asset turnover ratio 4 formula sale by fix asset 4 sale क्या माना वाए है X तो मेरा fix asset इधर जाएगा यह इधर आएगा fix इधर क्या बन जाएगा x by 4 ठीक है चलो यह वाला ratio यूस की है मेरा अगला है stock turnover ratio on the basis of sale 6 formula क्या है cogs by stock की जगा sale by stock sale माना वाए x stock क्या आएगा x by 6 ठीक है मेरा stock to debtor है 1 to 1 यानि जितना stock है उतना ही debtor है तो वाई अगर stock है x by 6 debtor भी है x by 6 चलो ठीक है asset site खतम तो हुआ पर x की डाउस भी हुआ है अब अगला sale to net worth है 4 sale by net worth है 4 sale माना वाए x तो net worth क्या आएगा x by 4 net worth वे क्या आता है ये दोनों मिलाकर x by 4 पर ध्यान देना debt equity ratio तेन था यानि debt भी है आएगा x by 4 अब अगला capital to reserve वो सब बांटने काम बाद में करेंगे और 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 current ratio 3 to 1 current ratio क्या होता है ca by cl ca पता है ना 3 जोड के divided by cl और divided by 3 आएगा cl तो cl के आएगा 5 lakh plus x by 6 plus x by 6 जयानि 2 x by 6 यानि x by 3 ने सकते है divided by 3 तो c a by cl 3 है question खादा liability का total जीगोड वसटा control solve करना एक्टे वाली इन बलेगा ये था मेरा सब्टे फेज़े इस question अब इसे ब एक्जाम में आए ना सूचना बड़ा भरी हो जाएगा चलो फड़ाफट करें solve liability का total x by 4 plus x by 4 यहाँ पर है 5 lakh plus x by 3 by 2 asset का total x by 4 plus 5 lakh plus x by 6 plus x by 6 मतब 2 x by 6 तो रेको x by 4 तो एक कटता नजर में आया अब आगे solve करें क्या होगा यह विचित्तर नंबर को यहीं रहने दिते हैं 5 lakh plus x by 3 by 3 बाक्यू धर ले जाते हैं यह क्या है 5 lakh plus x by 3 minus x by 4 यहाँ पर 4, 3, 12 यह बनेगा 60 lakh plus 4 x minus 3 x यह कटके होता है 4 तो यह बनेगा 5 lakh plus x by 3 यह बनेगा 60 lakh plus x divided by 4 अभी equation solve हो जाएगा 5 lakh plus x by 3 इसको अलग करो 15 lakh plus x by 4 तो x by 3 minus x by 4 is equal to 10 lakh x का वल्यू आएगा 1 तरूर 20 lakh अब जैसी x का वल्यू तरूर 20 lakh आए बनेशित खतम हो जाएगा दन तो इसके साथ हमारा यह वाला question और हमारा यह वाला chapter होता है खतार आएगा साथ हमारा यह वालागा